Hello everyone, welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, मैं लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए Google Search Console का कंप्लीट ट्यूटोरियल केवल एक ही वीडियो के अंदर। यस गाइस, एक ही वीडियो के अंदर from A to Z everything about Google Search Console you will get into this video. So let's begin this tutorial. Search Console का बेसिक जो है ना वो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग ये समझने वाले हैं कि आखिर हमें Search Console की जरूरत क्यों पड़ती है। एज SEO पर्सन क्यों हम Search Console के अंदर अपनी Website को सबमिट करते हैं, ऐसी कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जिनको Google Search Console का टूल जो है वो सॉल्व करता है। इन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। गाइस, ऐसा भी हो सकता था कि मैं डायरेक्टली शुरू करूं कि किस तरीके से हमें हमारी Website को सबमिट करना है Google Search Console के टूल के अंदर, बट वो स्टेप टू हो जाता। अगर हमें अच्छे तरीके से Google Search Console को समझना है तो हमें यह भी समझना पड़ेगा कि आखिर Google Search Console की जरूरत क्यों पड़ी और किस तरीके से ये SEO पर्सन्स की हेल्प करता है। चलिए शुरू करते हैं और इन सब चीजों को बड़ी डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम लोग इस चीज को समझते हैं कि why we submit website to Search Console, क्यों हमें हमारी Website को Search Console के अंदर सबमिट करना है। तो गाइस, मैं मान के चलता हूं, देखो यहां पर हमारे पास हमारी Website है और Website को और आसान भाषा में यहां पर समझने की कोशिश करें तो हमारे पास हमारी Website के अंदर डिफरेंट डिफरेंट वेब पेजेस हैं। ये एक वेब पेज वन है, ये टू है, ये एक वेब पेज थ्री है और यहाँ पर अगर आप देखो तो ये वेब पेज फोर है। एक्चुअली हम चाहते क्या है कि ये जो गूगल का सर्च इंजन रिजल्ट पेज है ना, यहाँ पर हमारे वेब पेजेस से रिलेटेड अगर कोई क्वेरीज होती हैं तो फिर यहाँ पर हमारे वो वेब पेजेस जो है वो शो करें। यही हम चाहते हैं कि गूगल के फर्स्ट पेज में शो करे और धीरे धीरे जो है ना टॉप में शो करने लगे। This is what we want as SEO person या एज Website ओनर। अब इसके लिए जो बेसिक प्रोसेस है वो होती क्या है कि जब गूगल का जो क्रॉलर है वो हमारी Website के ऊपर आता है, हमारी Website के ऊपर आने के बाद हमारी Website को स्कैन करता है, that is actually हमारी Website को क्रॉल करता है, और क्रॉल करने के बाद हमारी Website की जो इन्फॉर्मेशन है उससे उसको समझ में आ जाता है कि ये Website के जो डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं वो किस टाइप के कंटेंट के ऊपर बेस्ड हैं। जैसे ये वाला हमारा पेज जो है लेट से वो स्पोर्ट्स कंटेंट के ऊपर है, ये वाला जो हमारा पेज है लेट से वो न्यूज़ कंटेंट के ऊपर है। तो ये सारे कंटेंट को रीड करने के बाद, स्कैन करने के बाद, क्रॉल करने के बाद क्रॉलर को समझ में आ जाता है कि ये पेज वेब पेज किस बारे में। तो जब उसे क्लैरिटी हो जाती है तो वो इस वेब पेज का एक इंडेक्स बना देता है अपने सर्वर के अंदर और इस वेब पेज को वो स्टोर कर लेता है, और आसान भाषा में समझो तो स्टोर कर लेता है इस तरीके से कि भाई ये वाला जो वेब पेज है ना ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। अब कोई अगर स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई क्वेरी करता है तो there are high chances कि हमारा जो वेब पेज है वो रैंक हो। यही प्रोसेस है। बट गाइज, ये जो क्रॉलर का और Website का इंटरेक्शन है ना ये और स्मूथ हो सके, हमें पता चल सके कि क्रॉलर ठीक तरीके से हमारी Website को क्रॉल कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। अरे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये वाले वेब पेज को स्कैन करने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये वाले वेब पेज के ऊपर कोई एरर तो नहीं है, इस वाले वेब पेज के ऊपर और कोई डिफरेंट प्रॉब्लम्स तो नहीं आ रही है। हो सकता है ये वेब पेज जो है ना वो क्रॉल हो गया लेकिन इंडेक्स नहीं हो पाया। तो ऐसी बहुत सारी चीजें अगर हम एज यूजर जानना चाहें, रिपोर्ट्स लेना चाहें तो हम कहां जाएंगे, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं।
इसलिए गूगल ने जो हमें टूल दिया हुआ है उसका नाम है Google Search Console. तो गूगल बोलता है देखो भाई, सबसे पहला काम तो आप ये करो कि अगर आपके पास कोई Website है तो सबसे पहले उसको Google Search Console में आप सबमिट कर दो। जैसे ही आप Google Search Console के अंदर अपनी Website को सबमिट करोगे, इसका मतलब ये है कि आप गूगल के बॉट्स के साथ या क्रॉलर्स के साथ डायरेक्ट टच में आ गए, क्योंकि Google Search Console तो गूगल का ही प्रोडक्ट है। अब ये गूगल का प्रोडक्ट है, अब इसके अंदर आपने अपनी Website सबमिट कर दी। Website सबमिट करने का सीधा सा मतलब आपने अपने यूआरएल सबमिट कर दिए। अब आपका एक कोई यूआरएल है एबीसी स्लैश ए, ये आपका कोई यूआरएल है। अब Google Search Console के अंदर ये सबमिट है, तो अब अगर क्रॉलर वहां से आएगा और आपके यूआरएल को क्रॉल करेगा, that is actually आपके पेज को क्रॉल करेगा, और क्रॉल करने के बाद जो भी उसको इंफॉर्मेशन मिलेगी उसकी वो एक रिपोर्ट तो बनाएगा ना कि देखो भाई तुम्हारे पेज में ये प्रॉब्लम है, ये अच्छी चीज है, ये गड़बड़ चीज है, इसको ठीक करना पड़ेगा। तो वो जो रिपोर्ट्स हैं वो रिपोर्ट्स आपको दिखाएगा। तो कैसे दिखाएगा? वो रिपोर्ट्स आपको दिखाएगा थ्रू Google Search Console. तो अभी आपको बात समझ में आ गई कि ये जो Google Search Console है ये कर क्या रहा है। ये एक्चुअली क्रॉलर्स के और हमारी Website के बीच में एक ब्रिज की तरीके से एक्ट कर रहा है। ये हमें ये बताने की कोशिश कर रहा है एज अ टूल कि क्रॉलर हमारी Website के साथ किस तरीके से इंटरेक्ट करे, क्या उनको प्रॉब्लम हो रही है, या हमारी Website में क्या प्रॉब्लम है, या गूगल क्या रिकमेंडेशन दे रहा है। ये सारी चीजें जो बताने का काम है ये करता है हमारा Google Search Console. इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम अपनी Website को Google Search Console के ऊपर सबमिट कर देंगे तो Google Search Console के अंदर भी बहुत सारे छोटे बड़े टूल्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट चीजों को मॉनिटर करते हैं और उसके बेसिस पे हमें रिपोर्ट्स बनाकर देते हैं। तो इसका मतलब Google Search Console दो चीजों से मिलकर बना हुआ है, that is reports and उसके अंदर भी जो छोटे छोटे टूल्स हैं वो। तो अब ये टूल्स और रिपोर्ट्स किस तरीके की हमें इंफॉर्मेशन देते हैं ये भी हम लोग समझ लेते हैं। फाइन। तो गाइस यहां पर अगर मैं देखूं और समझाने की आपको कोशिश करूं कि आखिर Google Search Console का क्या काम है, अगर एक लाइन में हम उसको समझने की कोशिश करें तो यहां पर आप देखो सबसे पहला स्टेप लिखा हुआ है it monitors, maintains and troubleshoots your site presence in Google search result. जो हमारा अल्टीमेट गोल है, हम चाहते हैं कि कुछ स्पेसिफिक क्वेरीज के ऊपर हमारी Website गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में दिखाई दे। तो दिखाई देने के लिए हमें कुछ प्रोसेसेस करनी पड़ेंगी। तो उन प्रोसेसेस में जो हम एफर्ट्स करते हैं उनको मॉनिटर करना, उनको मेंटेन करना कि हमारा जो वेब पेज है वो प्रॉपरली क्रॉल हुआ या नहीं हुआ है, और अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसका नोटिफिकेशंस हमें देना और उसके फिक्सेस हमें बताना कि किस टाइप से हम उसको ट्रबल शूट कर सकते हैं। इन सारी चीजों में जो Google Search Console का टूल है हमारी हेल्प करता है। Fine. It gives you report so that you can make your presence in search engine. अब ये किस टाइप की रिपोर्ट्स हमें देता है? सबसे पहली और जो सबसे इंपॉर्टेंट रिपोर्ट होती है जिसके लिए हम लोग प्राइमरी बेसिस पर Google Search Console को यूज करते हैं, मतलब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज है Google Search Console का कि हम मेक श्योर करना चाहते हैं कि हमारे भाई ये Website के ऊपर डेढ़ सौ पेजेस थे, अब मेरे को बताओ मेरे कितने पेजेस क्रॉल हुए, मेरे को बताओ कितने पेजेस मेरे इंडेक्स हुए। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है कि हमारी Website की जो क्रॉलेबिलिटी का स्टेटस है वो क्या है, इंडेक्सेबिलिटी का जो स्टेटस है वो क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होती है जो हमें Google Search Console देता है। उसके बाद री इंडेक्सिंग, मुझे लगा कि भाई मेरे ये एक पर्टिकुलर पेज था, इसके ऊपर मैंने कुछ कॉन्टेंट में चेंजेस किए या इसमें मैंने कुछ अपडेशन किए। तो गूगल क्या करता है, जब पहला जो आपका पुराना पेज था उसके ऊपर गूगल आया था, उस पेज को स्कैन किया था, स्कैन करने के बाद उस पेज को इंडेक्स कर लिया था कुछ इंफॉर्मेशन के साथ। बट अब आपने क्या किया, पेजेस में कुछ चेंजेस कर दिए, तो आप फिर नहीं चाहोगे कि गूगल का क्रॉलर फिर से मेरे पेज को इंडेक्स करे। तो जब कभी हमें री इंडेक्सिंग वगैरह कराना पड़ता है तो उसके लिए भी जो Google Search Console का टूल है वो यूज होता है। परफॉर्मेंस की बहुत सारी रिपोर्ट जो है वो Google Search Console हमें देता है। किस टाइप की परफॉर्मेंस, देखो Google Search Console का जो काम है ना वो ये है। यहां पर अगर आप देखो कि Google Search Console का वर्क क्या है, यहां पर जो Google search engine result pages में आपके रिजल्ट्स को डिस्प्ले कराना है उसमें क्या समस्या आ रही है ना, ये मेन चीजें जो है ना वो Google Search Console के अंदर हम लोग इनका सोल्यूशन देखते हैं या इनसे रिलेटेड हम लोग रिपोर्ट देखते हैं। तो Google search engine result page में कोई बंदा क्या क्वेरी कर रहा है, क्वेरी करने के बाद आपका कौन सा पेज दिखा, पेज दिखने के बाद उसके इंप्रेशंस कितने हुए, उसके बाद उसके ऊपर क्लिक्स कितने आए, कहां से क्लिक्स आ रहे हैं, ये सारी जो इंफॉर्मेशन है it comes under the performance tab of Google Search Console. तो ये आपकी Website की परफॉर्मेंस बताता है कहां पर, Google search engine result pages में। ऐसा मत समझना कि हमारी Website की जो परफॉर्मेंस है वो यूजर्स हमारी Website पे कैसा परफॉर्म कर रहे हैं ये बताता है Google Search Console, ये बिल्कुल नहीं बताता है। यूजर का इंटरैक्शन आपकी Website के ऊपर कैसा है ये Google Search Console नहीं बताता है कि यूजर किस लोकेशन से आया, ठीक है, यूजर ने आपकी Website पे क्या किया, ये सारी रिपोर्ट्स आपको Google Search Console नहीं देता है, सारी रिपोर्ट्स आपको गूगल एनालिटिक्स देता है। Google Search Console का काम उतना ही है कि भाई साहब आपकी Website या आपका वेब पेज, Website भी नहीं, अगर मैं वेब पेज शब्द यूज करूं तो वो ज्यादा सही रहेगा कि हमारा web page in Google search engine result page में कैसा परफॉर्म कर रहा है। कोई वेब पेज दस बार दिखा, अच्छा पांच बार क्लिक्स आए, ओके, तो दस इंप्रेशंस हुए, पांच क्लिक्स हुए, ये रिपोर्ट आपको मिलेगी। This is actually called as the performance report of your website in the Google search engine result page, right? Clear हो गया। तो ये वाली चीज भी हमें यहां पर मिलती है, ये वाली इंफॉर्मेशन भी हमें मिलती है। अगर कुछ स्पैमिंग हो रही है, ठीक है, कोई आपका जो पेज है उसके ऊपर अगर कोई मालवेयर वगैरह आ गया है, ठीक है, आपकी Website के ऊपर मालवेयर वगैरह आ गया है, कुछ करप्ट हो गए अगर आपके पेजेस, तो ये सारी जो इंफॉर्मेशन है ये आपको मिलती है, ठीक है। लिटिल इंफॉर्मेशन अबाउट बैकलिंक्स, बहुत डिटेल्ड इंफॉर्मेशन तो नहीं मिलती है बैकलिंक्स की आपको Google Search Console के अंदर, बट थोड़ी बहुत आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती। बट फिर बैकलिंक्स की इंफॉर्मेशन के लिए हम लोग दूसरे जो पेड टूल्स वगैरह है उनको यूज कर लेते हैं। बहुत सारे फ्री टूल्स भी हैं जो कुछ ट्रायल वर्जन वगैरह के लिए यूज होते हैं, तो उनको हम लोग यूज कर लेते हैं और उनके थ्रू हम लोग बैकलिंक्स की जो रिपोर्ट है वो निकाल लेते हैं। एक्चुअली पेड टूल्स की तरफ हमें तभी जाना चाहिए जब हमारे पास कुछ ठीक ठाक प्रोजेक्ट्स हो या हमारे कुछ रिटर्न आ रहा हो उस Website से। इनिशियली आपको पेड टूल की तरफ जाने की जरूरत नहीं है अनटिल अनलेस आपकी Website बहुत बड़ी ना हो। अगर आपकी Website बहुत बड़ी है, बहुत सारी सर्विसेज वगैरह आप ऑफर कर रहे हैं, उस पर्टिकुलर केस में तो आपको पेड टूल की तरफ जाना ही पड़ेगा, क्योंकि फिर वो सारी चीजें ना आपकी जो आपके नॉर्मल टूल्स होते हैं ना उनसे नहीं हो पाएंगी। उसके बाद ये साइट मैप्स को इंडेक्स वगैरह कराने में भी आपकी हेल्प करता है, सिक्योरिटी वगैरह से रिलेटेड बहुत सारी आपको अपडेट्स देता रहता है। तो I believe अभी आपको समझ में आ गया होगा कि ये Search Console का पर्पस क्या था, क्यों Search Console जैसा टूल जो है वो एग्जिस्ट करता है। और गाइस मैं बात कर रहा हूँ actually Google Search Console tool के बारे में। ऐसा नहीं कि केवल गूगल के पास ही अपना Search Console टूल है, जो भी दूसरे सर्च इंजन हैं, जैसे अगर मैं बात करूं बिंग, तो बिंग का भी अपना जो है वेब मास्टर्स टूल है। इसका पहले नाम जो है Google Search Console का गूगल वेब मास्टर टूल ही था। तो बिंग के पास भी अपना बिंग कंसोल है, या बिंग Search Console कह लो या बिंग वेब मास्टर टूल कह लो आप, तो वो भी है। तो अगर हम बिंग के ऊपर अपनी Website को रैंक कराना चाहते हैं तो फिर हमें हमारी Website को बिंग के जो Search Console है उसके अंदर सबमिट करना पड़ेगा। फाइन, तो I believe अभी आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी कि ये Search Console का फंडा क्या है और इसके फंडामेंटल्स क्या है। जब कभी हम लोग Google Search Console के ऊपर अपनी Website को सबमिट करने जाते हैं, या हम लोग इसको ये कहें कि हम अपनी प्रॉपर्टी को सबमिट करने जाते हैं, Website को यहाँ पर प्रॉपर्टी शब्द से भी बोला जाता है, जब कभी हम सबमिट करने जाते हैं तो हमें दो ऑप्शंस मिलते हैं Google Search Console के अंदर। सबसे पहला ऑप्शन होता है कि हमें उस प्रॉपर्टी को एज डोमेन जो है वो सेटअप करना है, या फिर हमें उस प्रॉपर्टी को एज URL Prefix जो है वो सेटअप करना है। तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग इसी चीज को समझने वाले हैं कि आखिर इन दोनों में डिफरेंस जो है वो क्या है और कौन सा तरीका हमें कब अपनाना चाहिए। इन सारी चीजों को हम लोग डिटेल में समझेंगे। कुछ कंफ्यूजन्स भी बहुत सारे लोगों को रहते हैं, उनको भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। गाइस यहाँ पर मैं सीधे आ जाता हूँ Google Search Console के ऊपर। जब कभी भी आप Google Search Console के ऊपर आएंगे और आपने लॉगिन नहीं किया होगा तो आपको सबसे पहला इंटरफेस कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखता है। ये बिगिनर्स के लिए आपको सिंपली स्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप स्टार्ट नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, क्योंकि इस पर्टिकुलर आईडी से मैंने पहले कोई भी जो प्रॉपर्टी है वो नहीं बनाई हुई है यहाँ पर, या कोई भी मैंने अकाउंट नहीं बनाया हुआ है यहाँ पर, इसलिए आप देख रहे हो आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई दे रहा है। वरना अगर आपने ऑलरेडी यहाँ पर कोई प्रॉपर्टी या Website सबमिट कर रखी होती तो फिर यहाँ पर जो आपको दिख रहा होता वो बेसिकली उस प्रॉपर्टी की इंफॉर्मेशन दिख रही होती या उस प्रॉपर्टी की जो डेटा है वो यहाँ पर आपको दिख रही होती। फर्दर अगर आपको फिर प्रॉपर्टी ऐड करना होता तो फिर यहाँ पर जाकर आप ऐड प्रॉपर्टी करते हैं। फाइन, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपने ऑलरेडी कभी पहले जो है Google Search Console में कोई Website सबमिट की होगी तो फिर जब आप इसमें लॉगिन करोगे तो वो आपको उस पर्टिकुलर Website का या वो जो आपकी प्रॉपर्टी होगी उसकी इनसाइट्स यहाँ पर दिखाई देंगी। और फर्दर अगर आप और भी इसमें प्रॉपर्टीज को ऐड करना चाहते हो, you can go ahead and add a property over here. यहाँ पर एक चीज मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ कि आपके पास ऑप्शन होता है कि आप एक हज़ार प्रॉपर्टीज को यहाँ पर ऐड कर सकते हो। फाइन, बट उतनी प्रॉपर्टीज ऐड नहीं करते, but the option is अप टू 1000 प्रॉपर्टीज आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद गाइस मैं इस चीज़ की बात कर रहा था, जब कभी आप लोग यहाँ पर आएंगे तो आपको ये दो ऑप्शन देगा। एक तो ये कि आप एज डोमेन या डोमेन लेवल पर जाकर आप अपनी प्रॉपर्टी को यहाँ पर सबमिट कर दें, या आप URL Prefix के लेवल पर अपनी प्रॉपर्टी को सबमिट कर दें। अब दोनों में डिफरेंस क्या है इसको काफी डिटेल में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। देखो यहां पर अगर आप देखो तो इस इमेज से ही आपको क्लियरिटी हो रहा होगा। जैसे अगर मैं बात करूं अपनी Website की, लेट्स से मेरी Website है H T T P S slash slash W W W dot A B C dot com, मान लेते हैं ये मेरी Website है, फाइन। और हो सकता है कि मेरी Website का जो है वो कोई सब डोमेन हो, ये भी हो सकता है, या मेरी Website का एक दूसरा वर्जन है, मान लेते हैं ये मेरी Website का एक दूसरा वर्जन है, ठीक है, this is the another version. ये मैं जो सब डोमेन की बात कर रहा था, मैं मान लेता हूँ यहाँ पर M dot A B C dot com करके यहाँ पर एक मोबाइल वर्जन है, ठीक है, academy dot A B C dot com करके यहाँ पर एक मेरा जो है सब डोमेन है। तो इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट जो है हमारे वर्जन्स आप इसको समझ लो। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये दोनों तो वर्जन्स ही हो गए, यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये मोबाइल वर्जन हो गया, और यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो ये एक सब डोमेन हो गया। तो गाइस अगर इस टाइप से हमारी Website है या इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट वेब पेजेस हैं हमारे डोमेन के ऊपर, सब डोमेन, मोबाइल वर्जन, ये सारी चीज़ें हैं, तो इस पर्टिकुलर केस में अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ डोमेन के ऊपर और अपनी Website को या प्रॉपर्टी को डोमेन लेवल पर ऐड करता हूँ, तो यहाँ पर मुझे सिंपली डोमेन ही मेंशन करने का ऑप्शन मिलेगा। जैसे अगर आप यहाँ पर देखो तो आपके पास केवल ऑप्शन है आप यहाँ पर डोमेन मेंशन करो। जैसे मैं यहाँ पर अगर मेंशन करूंगा तो Umar Tazkeer dot in mention करूंगा, मैं ना तो एच टी टी पी लिखूंगा, ना एच टी टी पी एस लिखूंगा, ना एम लिखूंगा, ना academy dot Umar Tazkeer dot com लिखूंगा, मैं कुछ भी नहीं लिखूंगा। मैं सिंपली क्या करूंगा, Umar Tazkeer डॉट इन यहाँ पर मेंशन कर दूंगा। जो भी मेरा डोमेन होगा उसको मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा, डॉट कॉम होगा तो डॉट कॉम, डॉट इन होगा तो डॉट इन। अब इस डोमेन के ऊपर जितने भी मोबाइल वर्जन्स होंगे, अगर मैंने मोबाइल सब डोमेन कुछ बना रखा है या मैंने कोई अदर सब डोमेन्स बना रखे हैं या मैंने कुछ और जो है वर्जन्स क्रिएट कर सके, कुछ non H T T P S versions है, तो अगर हम अपनी Website को इस पर्टिकुलर डोमेन वाले सेक्शन के अंदर जाकर अपनी प्रॉपर्टी को ऐड करते हैं तो वहां पर इस डोमेन से रिलेटेड जितने भी यू आर एल्स होंगे, ठीक है, जितने भी सब डोमेन्स होंगे, वो सभी सब डोमेन्स आप समझ लो, उन सभी सब डोमेन्स को सबको आप जो है यहाँ पर ऐड कर रहे हो। और जब आप इसकी इनसाइट्स देखोगे, रिपोर्ट्स देखोगे जाकर, तो उन सब की कलेक्टिव रिपोर्ट आपको मिलेगी। तो अच्छा तरीका है, ये भी अच्छा तरीका है। बट जब आप इस पर कंटिन्यू करोगे और यहाँ पर जब आप इसको कनेक्ट करने की कोशिश करोगे, यानी Website को सबमिट करने की कोशिश करोगे, तो जब हम Website को सबमिट करने की कोशिश करते हैं तो ये कुछ वेरिफिकेशन हमसे मांगता है। URL Prefix में हमारे पास मल्टीपल वेरिफिकेशंस होते हैं। वहीं पर अगर मैं Domain Prefix की बात करूं तो Domain Prefix में हमारे पास मल्टीपल वेरिफिकेशन नहीं होते, हमें DNS Verification करना पड़ता है, जिसके लिए हमें अपनी होस्टिंग में जाकर फिर DNS Verification करना पड़ेगा। तो ये बड़ी बात नहीं, अगर आपकी Website है तो आपके पास होस्टिंग होगी होगी, आप बड़ी आसानी से इसको वेरीफाई कर लोगे। दूसरा जो ऑप्शन है that is actually URL Prefix. URL Prefix का जो मतलब है वो सीधा सा आप देखो यहाँ पर इमेज में भी आपको दिख रहा है। जैसे ये मान के चलता हूं मेरी Website है A B C dot com, ठीक है, ये मेरी Website है और इसके अंदर मैंने कुछ इस टाइप से जो है सब फोल्डर्स बना रखे हैं, जैसे एक ये ए है और ये मैंने एक दूसरा बना रखा है बी है, ठीक है। तो अगर मैं URL Prefix में जाकर इस वाले URL को मेंशन करता हूं तो ये वाले URL की ही मुझे इनसाइट्स मिलेंगी और इसके बाद जो होंगे URL जैसे बी स्लैश ए बी सी है तो इसकी मुझे इनसाइट्स मिलेंगी। ऐसा नहीं होने वाला है कि यहाँ पर A B C dot com की मुझे इनसाइट्स मिलेंगी। फाइन, तो अगर मैं स्लैश ए को एज URL Prefix इसके अंदर ऐड करता हूं तो मुझे इसी की इनसाइट मिलेगी और इसके बाद जो यूआरएल्स मेरे बन रहे हैं उनकी इनसाइट्स मिलेगी। तो I believe अभी आपको डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। अब यहां पर जो एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है ना, लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि सर हम कौन सा मेथड यूज करें, ये वाला मेथड अच्छा है या ये वाला मेथड अच्छा है। तो देखो, सबसे पहले समझने की बात यह है कि इस वाले मेथड का अपना पर्पज अलग है, ठीक है, और इस वाले मेथड का अपना पर्पज अलग है। बट एक चीज जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आप दोनों ही मेथड्स यूज कर सकते हो। अगर आप चाहो तो आप दोनों ही मेथड्स यूज कर सकते हो। मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बता दूं, जैसे आपने क्या किया, आपने ये जो आपका डोमेन है ये सबमिट कर दिया, ठीक है। अब इस डोमेन के ऊपर बहुत सारे वर्जन्स हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि यहां पर मान लेते हैं एक है academy dot A B C dot com, ठीक है, और एक है A B C dot com slash services. अब आपको ये लग रहा है कि यहां पर जो आप रिपोर्ट देखोगे, जब आपने डोमेन में जाकर उसको प्रॉपर्टी को अपनी ऐड किया हुआ यहाँ पर डोमेन सेटिंग्स के थ्रू, तब तो आपको ये पूरा एबीसी का दिखाएगा आपको कि ये एबीसी के जितने भी यूआरएल्स बन रहे हैं, चाहे वो सब डोमेन पे बन रहे हो, चाहे वो यहाँ पर आगे बन रहे हैं, ठीक है, इसमें सब डायरेक्टरीज वगैरह में बन रहे हैं, कितने भी यूआरएल्स बन रहे होंगे वो उनकी कंबाइंड रिपोर्ट आपको दिखाएगा कि भाई इतने इंप्रेशंस आए, इतने क्लिक्स आए, इतनी क्वेरीज के ऊपर इतने इंप्रेशंस आए, वो सारी आपको एक कंबाइंड रिपोर्ट के फॉर्म में दिखाएगा। बट वहीं पर जब हम URL Prefix में जाएंगे तो हम चाहे तो इसको हम URL Prefix में भी ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने क्या किया, यहाँ पर फिर से मैंने यहाँ पर A B C dot com जो है डोमेन लेवल पर जाकर मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद मैं चाहता हूं A B C dot com slash academy, अगर ये है तो मैं यहां पर जाकर URL Prefix में भी इसको ऐड कर सकता हूं। तो अब मैं URL Prefix के थ्रू जब मैं यहां पर जाऊंगा तो अब मुझे दोनों प्रॉपर्टीज दिखाई देंगी। मुझे यहां पर दिखाई देगा कि मेरी Domain Property कौन सी है, एज वेल एज मुझे दिखाई देगी कि मेरी जो URL Prefix Property है वो कौन सी है। तो जब मैं URL Prefix Property के ऊपर जाऊंगा तो मुझे इसकी इनसाइट्स और इसके बाद वाले जो यूआरएल्स हैं, मतलब यहां से जो फर्दर यूआरएल्स बनेंगे उनकी जो इनसाइट्स है वो मुझे दिखाई देंगी, उनकी जो रिपोर्ट्स है वो मुझे दिखाई देंगी। तो आपको ये नहीं सोचना है कि मुझे डोमेन यूज करना चाहिए या मुझे URL Prefix यूज करना चाहिए, दोनों का पर्पस अलग है। आप किस तरीके से डेटा को देखना चाहते हैं, आप किस तरीके से डेटा को समझना चाहते हैं, ये आपके ऊपर है। अब आपने मान के चलते हैं आपने A B C dot com domain वाले मेथड के थ्रू आपने यहाँ पर वेरिफिकेशन करा लिया और इस तरीके से आपने अपनी प्रॉपर्टी को ऐड कर दिया। अब आप चाहते हो आप इसको स्टडी करना, ठीक है, तो भाई ये इंफॉर्मेशन तो आपको मिलेगी क्योंकि डोमेन तो सब कुछ जो है वो पिक कर लेता है और सबकी जो आपको रिपोर्ट्स हैं या इनसाइट्स है वो आपको दे सकता है। बट इसके लिए फिर फर्दर आपको यहाँ पर फिल्टर्स जो है वो लगाने पड़ेंगे। तो आप फिल्टर्स लगाओगे फिर आप यहाँ पर इसको स्टडी कर पाओगे या इसकी जो इनसाइट्स है रिपोर्ट जो है वो देख पाओगे। अभी आपको क्लियरिटी हो रही है कि डोमेन में डेटा तो बहुत सारी आपको देखने को मिल जाएगी, बट आपको फिर फिल्टर्स लगाने पड़ेंगे, आपको वहां से डेटा एक्सट्रैक्ट करनी पड़ेगी क्योंकि सब कुछ है यहाँ पर। अगर आप सिंप्लीफाइड वर्जन में चीज़ों को समझना चाहते हो या आपकी रिक्वायरमेंट केवल उस यूआरएल की है या उस यूआरएल के बियॉन्ड केवल आपकी रिक्वायरमेंट है, तो उस पर्टिकुलर केस में आप इसको कर सकते हो। जैसे एक और मैं एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे आपकी एक Website है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये, आपकी Website है A B C dot com, ठीक है। इसको आपने क्या किया, इसको आपने डोमेन मेथड से जो है आपने वेरिफिकेशन कर लिया। अब आप रेगुलर बेसिस पे ना अपने ब्लॉग पे बहुत काम कर रहे हो, तो ब्लॉग क्योंकि इसी का पार्ट है, इसी Website का पार्ट है स्लैश ब्लॉग, तो उसकी भी इंफॉर्मेशन यहाँ पर है। बट आपने कहा मैं तो बहुत रेगुलर ना ब्लॉग के ऊपर काम कर रहा हूँ, रोज हमारे ब्लॉग्स जा रहे हैं, बहुत सारा ट्रैफिक भी ब्लॉग के ऊपर आ रहा है, तो मैं जब Search Console में देखना चाहता हूँ तो मैं चाहता हूँ इसको मैं एज अ सेपरेट जो है प्रॉपर्टी बिल्कुल देखूं ताकि मैं उसको बेहतर तरीके से जो है वो स्टडी कर सकूं। तो आपने क्या किया, आपने यहाँ A B C dot com slash blog को इन URL Prefix के अंदर जाकर आपने ऐड कर दिया, ठीक है। तो अगर आप यहां पर जाकर ऐड कर दोगे तो अब ये ब्लॉग वाला जो आप समझ सकते हो कि ब्लॉग का एक सेपरेट ना Google Search Console की प्रॉपर्टी आपकी बन गई है और इससे आप इसकी पूरी जो रिसर्च है, एनालिसिस जो है, रिपोर्ट जो है वो आप देख सकते हो। तो अभी आपको पर्पस समझ में आया कि कब हमें किस चीज की जरूरत होती है। तो आप ये भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि इसमें आपको कुछ डेटा मिस हो जाएगी और इसमें कुछ डेटा एक्स्ट्रा आ जाएगी, ये यहाँ पर कुछ डेटा मिक्स हो जाएगी, यहाँ पर कुछ डेटा एक्स्ट्रा आ जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। डेटा वही रहती है। जैसे मैं मान के चलता हूं कि अगर मैंने यहाँ पर A B C dot com को रखा हुआ है, स्लैश ब्लॉग की जो भी इंफॉर्मेशन जो हमें यहां दिखेगी वही मुझे यहां भी दिखेगी, बट केवल रिप्रेजेंटेशन का डिफरेंस है। I believe अभी आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। और जब आप पहली बार URL Prefix में या डोमेन में मेथड में जाकर आप Website सबमिट करने की कोशिश करते हो तो जो वेरिफिकेशन के मेथड्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। बट ये एक वन टाइम प्रोसेस जिसको मैं प्रैक्टिकली अभी आपको बहुत से अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग टाइप ऑफ वेबसाइट्स हैं, उनके लिए कैसे करेंगे, सारी चीजें मैं आपको एक एक करके बता दूंगा ताकि किसी भी टाइप की Website के ऊपर अगर आप काम करोगे जाकर भविष्य में तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया उसी को मैंने ये जो गूगल का सपोर्ट डॉक्यूमेंट्स होते हैं वहीं से लिया गया ये इनसाइट्स है थोड़ी सी या पॉइंट्स हैं जो आप देख सकते हो। इसमें मैंने ये पॉइंट भी मेंशन किया था, you can add up to 1000 properties in Google Search Console, it includes URL with specified prefix including the protocol, ये देख रहे हो आप, ठीक है। If you want your property to match any protocol और सबडोमेन, इस तरीके से consider adding a domain property. अगर आप चाहते हो कि A B C dot com की रिपोर्ट आपको A B C dot com, M dot A B C dot com, academy dot A B C dot com की रिपोर्ट आपको मिले तो फिर आपको Domain Property की तरीके से उसको ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पर वही लिखा हुआ है, a domain property that includes all subdomains and multiple protocols, right.
इसमें बहुत सारे तरीके हैं वेरिफिकेशन के, इसमें केवल डीएनएस रिकॉर्ड होता है। यहाँ पर एग्जांपल भी लिया हुआ है कि अगर ये प्रॉपर्टी हमने ली हुई है, ठीक है, this is the property, fine, तो ये URL Prefix में ये इसको तो जो है वो रीड करेगी, ठीक है, इसको जो रीड करेगी और इसकी जो आपको इनसाइट्स है वो देगी। बट यहाँ पर जैसे HTTP हमने ऐड किया तो HTTPS की आपको इंफॉर्मेशन नहीं देगी, ठीक है। तो मान के चलते आपने पहले जब आपने Website अपनी बनाई थी, जिस वक्त आप अपनी Website क्रिएट कर रहे थे उस वक्त आपने एसएसएल सर्टिफिकेट नहीं लिया था और HTTP पे आपने Website बनाई थी। आपने दो महीने HTTP पे अपनी Website चलाई और दो महीने चलाने के बाद आपको लगा कि अब मुझे HTTPS लेना चाहिए, आपने HTTPS लिया, तो अब आपकी जो Website है वो HTTPS पे अगर आपकी हो जाएगी तो आपको फिर से, क्योंकि ये URL अलग हो गया ना, जैसे अगर आपकी Website है एक H T T P slash slash A B C dot com और आपकी एक Website का जो URL है वो H T T P S slash A B C dot com है, तो गूगल की नज़र में ये दो डिफरेंट URLs हैं, ये एक URL नहीं है, गूगल की नज़र में ये दो डिफरेंट URLs हैं। तो जब आप इसको सबमिट करते हो एज URL Prefix तो इसकी डेटा आपको नहीं दिखाई देगी। तो जब कभी बाद में अगर आपने HTTPS किया तो आपको फिर से सबमिट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जब आपने HTTPS कर दिया तो फिर इसकी जो इंफॉर्मेशन है वो अलग हो गई, अब इसकी जो इंफॉर्मेशन है वो अलग हो गई। तो I believe अभी चीजें आपको समझ में आ रही होंगी कि ये दो अलग-अलग चीजें हैं। फाइन, ये होता है हमारा जब हम URL Prefix property में रखते हैं। Domain Property में आपको सारी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई देती है। उसी तरीके से अगर आप देखोगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर ट्रिपल डब्ल्यू डॉट भी दिख रहा है, ठीक है। तो ये एक एडिशनल चीज आ गई, हमने ऐड ये किया था प्रॉपर्टी, तो इसलिए ये भी ना मैच नहीं करेगा। देख रहे हो आप, ये भी मैच नहीं करेगा और इसकी जो इनसाइट्स हैं वो आपको नहीं दिखाई देंगी। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से रिपोर्ट जो है उनको देखना चाहते हो, उसके बेसिस पर आप यहाँ पर URL Prefix property या Domain Property जो है वो आप सेट करोगे। अगर आप एक बार Domain Property सेट कर देते हो तो एक चीज से आप फ्री हो जाते हो कि ऐसा तो नहीं है कि कोई डेटा हमारी मिस हो रही है, सारी की सारी जो हमारी डेटा है वो अब Google Search Console के अंदर है, हम फिल्टर्स लगा लगा के ढूंढ लेंगे, ठीक है। URL Prefix की अगर आपने प्रॉपर्टी सबमिट करी तो फिर आपके जो सब डोमेन्स वगैरह बनेंगे उनकी इंफॉर्मेशन आपकी नहीं जाएगी, तो फिर उसके लिए आपको फर्दर जो है ना URL Prefix पे दूसरी प्रॉपर्टीज या तो ऐड करनी पड़ेंगी या फिर आपको Domain Property की तरीके से ऐड करना पड़ेगा। वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से हम लोग हमारी Website को URL Prefix वाले मेथड को यूज करके Google Search Console के अंदर सबमिट कर सकते हैं। तो गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हो, आप मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर हमारा जो Google Search Console का डैशबोर्ड है वो ओपन है और जैसे ही आप इसके ऊपर जाएंगे और न्यू प्रॉपर्टी को ऐड करने के लिए जाएंगे आपको ये दो ऑप्शंस दिखाई देते हैं। तो ये जो हमारा डोमेन वाला मेथड है इसको हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम लोग देख लेते हैं URL Prefix के बेसिस पर किस तरीके से हम लोग अपनी Website को सबमिट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख रहे हो, आपको सबसे पहले यहाँ पर आपका URL जो है वो मेंशन करना है। तो हम लोग हमारी Website जो है वो ओपन कर लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हो this is our demo website, ये हमारी डेमो Website है।
तो हम इस Website को ओपन कर लेते हैं और इस Website का यूआरएल हम लोग पिक कर लेंगे, फाइन, और इसको हम लोग यहाँ पर मेंशन कर देंगे। अब बहुत ध्यान से आप समझने की कोशिश करो, यहाँ पर देखो ये लिखा हुआ है H T T P colon double slash Umar Tazkeer dot X Y Z. अब अगर मेरा ब्लॉग होता है इस पर्टिकुलर Website के ऊपर और मैं चाहता कि ब्लॉग और ब्लॉग के बाद जो यूआरएल्स हमारे बन रहे हैं, मतलब ब्लॉग के अंदर जो हमारे यूआरएल्स बन रहे हैं, हम केवल उनको चाहते हैं कि हम वहां से केवल अपनी प्रॉपर्टी को ऐड करें Google Search Console के अंदर, तो हमें इस टाइप से ऐड करना था। उस पर्टिकुलर केस में अगर हम इस टाइप से ऐड करते हैं तो फिर यहाँ पर इस पर्टिकुलर यूआरएल के ऊपर जो केवल डॉट एक्स वाई जी तक का है, या हम गए होम पेज वाला जो हमारा यूआरएल, इसके ऊपर अगर कोई इंटरेक्शंस हो रहे हैं, इसकी जो रिपोर्ट्स है, जो सर्च इंजन रिजल्ट पेज की रिपोर्ट्स है कि कितने इंप्रेशंस आए, कितने क्लिक्स आए, ये सारी हमें नहीं दिखाई देती क्योंकि हम लोगों ने इसको URL Prefix में रखा हुआ है। तो फॉर now हम ये चाहते हैं कि यहाँ पर इसका जो एचटीटीपी वर्जन है हमारी Website का, वो यहाँ पर हम लोग सबमिट कर दें। तो हमें इसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, इस तरीके से यहाँ पर मेंशन कर देना है। उसके बाद मैं कंटिन्यू करता हूँ। अब कंटिन्यू करने के बाद सबमिट करने के लिए जो वेरिफिकेशन होता है, ये इसके डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स हमको बताता है। यहाँ पर बहुत सारे मेथड्स हैं, जिनमें से ये जो डोमेन नेम प्रोवाइडर वाला मेथड है, ये क्योंकि हम लोग जो हमारा डीएनएस वाला मेथड होता है, जब हम डोमेन को कंप्लीटली डोमेन को सबमिट करने चाहेंगे तब हम इसको देख लेंगे। बाकी मेथड्स को अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। देखो जो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला मेथड है वो हमारा ये एचटीएमएल टैग वाला मेथड है। उसके अलावा यहाँ पर गूगल एनालिटिक्स को भी यूज करके आप वेरीफाई कर सकते हैं अपनी ओनरशिप, फाइन। और उसके बाद अगर आप चाहें तो गूगल टैग मैनेजर को भी यूज करके आप अपनी ओनरशिप वेरीफाई कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ जीटीएम वाला मेथड, गूगल टैग मैनेजर वाला। तो गाइस सीधी सी बात है कि हमारी Website के ऊपर जीटीएम के जो कोड होता है, अगर वो हमारी Website के ऊपर ऑलरेडी लगा हुआ है, मतलब अगर आपने जीटीएम का अकाउंट क्रिएट किया होगा और जीटीएम का कोड अपनी Website के ऊपर लगाया होगा और अगर वो लगा हुआ है तो आपको सिंपली यहाँ पर वेरीफाई करना है, बस that's it, और आपको एडिशनली कुछ करने की जरूरत नहीं है। बट हाँ ये जरूर है कि वो वाला जो जीटीएम जिस जीमेल आईडी पर है उसी जीमेल आईडी पर आपका Search Console भी होना चाहिए, तो वो आपस में सिंक करके वेरीफाई कर लेगा, आपको एडिशनली कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है ये जीटीएम वाली। इसी तरीके से गूगल एनालिटिक्स की भी प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। मान लेते हैं आपकी Website के ऊपर ऑलरेडी एक जीमेल आईडी से गूगल एनालिटिक्स का कोड लगा हुआ है और यहाँ पर इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है, देखो your home page must contain either your analytics dot J S और G tag dot J S snippet. Snippet मतलब यहाँ पर कोड है। तो अगर ये हमारी Website के ऊपर ऑलरेडी लगा हुआ है और जिस गूगल आईडी से हम लोगों ने गूगल एनालिटिक्स बनाया हुआ था, अगर उसी गूगल आईडी से हम लोगों ने Google Search Console बनाया तो हमें एडिशनली कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस सिंपली हमें यहाँ पर वेरीफाई पर क्लिक करना है और हमारा जो ये वेरिफिकेशन है, Website ओनर वेरिफिकेशन, वो हमारा यहाँ पर हो जाएगा। उसके बाद हमारा ये एचटीएमएल टैग का ऑप्शन हमें मिलता है। इसमें गाइस हमें क्या करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपको एक कोड दिख रहा है। इस कोड को जैसे कि यहाँ पर आपको इंस्ट्रक्शन दिख रहा है, copy the meta tag below and paste into the site's home page, it should go in the head section before the first body section. तो आपको इसको कॉपी करना है। देखो अगर आपकी Website कस्टम कोड है, सिंपली इस कोड को आप अपने डेवलपर को दे दो, वो आपकी Website में ये कोड जो है वो पेस्ट कर देगा। कई बार ऐसा भी होता है डेवलपर बैकएंड में आपको इस टाइप से इंटरफेस बनाकर दे देते हैं एडमिन सेक्शन आपको दे देते हैं, लॉगिन सेक्शन दे देते हैं, जहां से आप जाकर आराम से इस कोड को वहां पर पेस्ट कर सकते हो। तो अगर आपकी कस्टम कोडेड Website है तो ये सब चीज़ें आपको सोचने की जरूरत है। अगर आपकी वर्डप्रेस की Website जैसे कि ये, तो बहुत ही सिंपल है, आपको अपीयरेंस में जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर थीम फाइल एडिटर में जाना है और यहाँ से जाने के बाद आपको header dot P H P search करना है। राइट साइड में मैं आ जाता हूँ, यहाँ पर आपको देखो यहाँ पर header dot P H P दिख रहा होगा। हेडर डॉट पी एच पी में आपको हेड सेक्शन देखना है, जैसे कि आप देख रहे हो हेड सेक्शन आपको दिख रहा है। हेड सेक्शन में ही जैसे ये ओपनिंग है हेड सेक्शन की और यहाँ पर अगर आप देखो तो क्लोजिंग है, तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और अगर मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ तो हेड सेक्शन के अंदर हमें इसको पेस्ट कर देना, then we'll go ahead and update this file. हमारी जो Website है वो Google Search Console में सबमिट हो जाएगी और हमारी Website का जो वेरिफिकेशन है वो भी हो जाएगा। तो इस तरीके से गाइज हम लोग ये कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर वापस आ जाएं, जो फोर्थ मेथड आप देख रहे हो यहाँ पर वो है हमारा एच टी एम एल फाइल का। बट यहाँ पर जब आप इसको पेस्ट कर दोगे इस मेटा टैग को, तो पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आकर वेरीफाई के ऊपर भी क्लिक करना है और विद इन मिनट्स जो है ना ये हो जाता है। कोई बहुत ही ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस नहीं है, आप कोई भी मेथड इसमें यूज़ कर सकते हो। ये बोलते हैं कि जो रिकमेंडेड वेरिफिकेशन मेथड है वो एच टी एम एल फाइल वाला मेथड है। अब एच टी एम एल फाइल में क्या होता है, यहाँ पर आपको एक पूरी फाइल दिख रही होगी, ठीक है, ये एच टी एम एल फाइल है एक। जब आप इस फाइल को डाउनलोड कर लोगे, इसके बाद इस फाइल को आपको अपनी Website की रूट डायरेक्टरी में अपलोड करना पड़ता है। तो जब मैं बोल रहा हूँ कि रूट डायरेक्टरी में अपलोड करना पड़ेगा तो इसके लिए आपको अपनी Website के होस्टिंग में जाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और यहाँ से मैं आ जाता हूँ पब्लिक एच टी एम एल में और यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली वो फाइल जो है ना वो यहाँ पर अपलोड कर देनी है, दैट्स इट. उसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। तो इस तरीके से आपके पास डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स होते हैं जिसकी हेल्प से आप अपनी Website को वेरीफाई कर सकते हैं। फाइन। तो गाइस क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पर कोड ऑलरेडी लगा दिया है, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो कोड है वो लगा हुआ है और मैं अगर इसको अपडेट कर देता हूँ, यहाँ पर अपडेट करने के बाद मैं यहाँ पर इसको वेरीफाई करता हूँ, तो गाइज अब आप यहाँ पर देख रहे हो जो हमारा वेरिफिकेशन मेथड है वो सक्सेसफुल हो गया है। सो गाइज वेरिफिकेशन के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा और ये वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं जिनके थ्रू आप URL Prefix वाले मेथड के थ्रू अगर आप वेरिफिकेशन करना चाहते हैं, Website को सबमिट करना चाहते हैं Google Search Console में, तो वो आप कर सकते हैं। वाले किस तरीके से हम लोग हमारी Website को Google Search Console के अंदर सबमिट कर सकते हैं with the help of DNS verification method. तो इसको हम लोग देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने ये समझने की कोशिश करी थी किस तरीके से हम लोग URL Prefix वाले मेथड को यूज करके हमारी Website को सबमिट कर सकते हैं Google Search Console के अंदर। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर मुझे यहाँ पर प्रॉपर्टी टाइप सेलेक्ट करना है, जो कि बेसिकली मैंने यहाँ पर डोमेन सेलेक्ट कर रखा है। और यहाँ से फिर मैं अपनी जो Website है उसको मैं एक बार के लिए पिक कर लेता हूँ, जो हमारी डेमो Website है। और इसका जो डोमेन है वो हमें यहाँ पर मेंशन करना है। ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर आपको H T T P, H T T P S ये सारी चीज़ें आपको नहीं मेंशन करनी, सिंपली बस आपको आपका जो डोमेन है वो आपको मेंशन कर देना है। आपको कोई स्लैश वगैरह भी नहीं लगाना है, बस आपको डोमेन यहाँ पर मेंशन कर देना है। डोमेन मेंशन करने के बाद जब आप कंटिन्यू करेंगे यहाँ पर, तो आप देख सकते हो यहाँ पर वेरीफाइंग प्रॉपर्टी आपको दिख रहा है और यहाँ पर लिख के आया है verify domain ownership via DNS record, जो कि हम लोगों को करना है। फाइन। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दे रखे हैं आपको अकॉर्डिंग टू द डीएनएस प्रोवाइडर, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर जो एनी डीएनएस प्रोवाइडर उसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। और गाइस यहाँ पर आपको दिख रहा होगा एक टीएक्सटी रिकॉर्ड है जिसे हमें डीएनएस कॉन्फ़िगरेशन में ऐड करना है। फाइन, इसको कॉपी करके हमें वहां पर ऐड करना है। तो इसके लिए गाइस यहाँ पर आप देखते हो मैं आ चुका हूँ अपने होस्टिंग अकाउंट में और यहाँ पर मैं अपना डोमेन एक बार सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पर आप देखो ये सेलेक्टेड है Umar Tazkeer dot X Y Z और इसके बाद हम लोग को नीचे आना है यहाँ पर और हमें सर्च करना है यहाँ पर डीएनएस जोन एडिटर। तो आप यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा डीएनएस जोन एडिटर। तो मैंने यहाँ पर डीएनएस जोन एडिटर को ओपन कर लेना है और उसके बाद एक और मैं आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट बता दूं। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है DNS updates might get up to 24 hours to propagate. तो ये अगर आपने यहाँ पर सबमिट कर दिया जो भी आपका टीएक्सटी रिकॉर्ड होगा, उसके बाद भी हो सकता है ये बोल रहे हैं कि 24 घंटे लगे। इतना मैंने तो प्रैक्टिकली नहीं देखा है कि इतना टाइम लगता है, जल्दी हो जाता है, बट तुरंत तीस सेकेंड या एक मिनट में कभी-कभी नहीं भी होता है, कभी-कभी 15-20 मिनट, कभी-कभी आधा घंटा भी मैंने देखा हुआ है अपने एक्सपीरियंस से कि लग जाता है हमारा जो प्रॉपर्टी है उसको वेरीफाई होने में। तो गाइस यहाँ पर हम लोग वापस आ जाते हैं एक बार के लिए और यहाँ से ये जो हमारा टीएक्सटी रिकॉर्ड है इसे हमें कॉपी करना है। फाइन, कॉपी करने के बाद मैं वापस यहाँ पर आ जाता हूँ और अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए कि आपको किस टाइप से जो डीएनएस रिकॉर्ड है वो यहाँ पर मेंशन करना है। अब देखो मैं यहाँ पर अपने होस्टिंगर को यूज़ कर रहा हूँ इसलिए इस टाइप से मुझे इंटरफेस दिख रहा है। हो सकता है आपके केस में जो इंटरफेस है वो थोड़ा बहुत अलग हो, अलग अलग टाइप ऑफ सर्विस प्रोवाइडर्स में अलग अलग हो सकता है, हो सकता है वो अलग हो, बट ये जो आपको डीएनएस रिकॉर्ड मैनेज करने की फील्ड्स मिलेंगी ये आपको सब में एक ही जैसे मिलेंगी। फाइन, तो वही हमें जाना है यहाँ पर टाइप में और टाइप में आप देख लो यहाँ पर तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है टीएक्सटी रिकॉर्ड, तो सीधे आपको यहाँ पर आना है और टीएक्सटी सर्च कर लेना है, टीएक्सटी रिकॉर्ड, ठीक है। और नेम में जो भी आपका डोमेन है वो आपको मेंशन करना है। तो मेरा डोमेन जो है Umar Tazkeer dot X Y Z है, वो मैं मेंशन कर देता हूँ। टेक्स्ट वैल्यू में जो हम लोग यहाँ से कॉपी करेंगे ना उसी को मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और जो टीटीएल है इसको आपको बाय डिफॉल्ट यही रखना है, कुछ भी बाकी इसमें नहीं करना है, बस सिंपली आपको यहाँ से ऐड रिकॉर्ड कर देना और अभी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा कि डीएनएस रिकॉर्ड जो है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। उसके बाद गाइस आप यहाँ पर वापस आ जाओ और आप इसको वेरीफाई कर दो। तो कई बार ये तुरंत नहीं करता है, लेट्स सी कि यहाँ पर अभी ये तुरंत कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। देखो अभी तो इसने तुरंत कर दिया, यहाँ पर देख रहे हो आप domain name provider verification method में आप देख रहे हो यहाँ पर, बट कई बार ऐसा होता है कि ये थोड़ा सा टाइम लगा देता है, बट आपको कंफ्यूज नहीं होना है उससे, ना कि परेशान होना है। हो सकता है कि मैंने पहले भी यहाँ पर जो है URL Prefix को यूज़ कर रखा है, इसलिए हो सकता है कि इसने तुरंत कर दिया, बट कई बार मैं नई Website को जब करता हूँ देखता हूँ थोड़ा सा टाइम लग जाता है, पाँच दस मिनट भी कभी कभी लग जाते हैं। उसके बाद गाइस मैं यहाँ पर डन पर क्लिक करता हूँ और डन पर क्लिक करने के बाद अगर मैं यहाँ पर वापस आ जाऊँ तो अब आप देखोगे जो हम लोगों ने दो प्रॉपर्टीज ऐड करी हुई हैं, एक हम लोगों ने URL Prefix वाले मेथड से करी थी जो कि आपको यहाँ पर दिख रही है URL Prefix वाली, और डोमेन वाली आप देखो तो यहाँ पर दिख रही है। फाइन, तो ये दोनों सेपरेट है। अब डोमेन वाले में अगर मेरा कोई सब डोमेन वगैरह होगा तो उसकी भी इंसाइट्स मुझे यहाँ पर दिखाई देंगे। मैं यहाँ पर आ जाता हूँ अगर, ठीक है, क्योंकि हमने ने नया ये ऐड किया हुआ है तो यहाँ पर अभी जो रिपोर्ट्स हैं वो पॉपुलेट नहीं हुई, थोड़ा सा टाइम लगेगा। बट अब हमें यहाँ पर इसके सब डोमेन की, ठीक है, सब डायरेक्टरीज की सारी रिपोर्ट्स हमें दिखाई देंगी, जो कि यहाँ पर हमें नहीं दिखाई देंगी। फाइन। तो गाइज I believe अभी आपको ये क्लियर हो गया होगा कि दोनों में डिफरेंस क्या है और किस तरीके से हम लोग इसको कॉन्फ़िगर करते हैं। आप चाहो तो दोनों कॉन्फ़िगर कर सकते हो, इसका भी मैंने डिस्कशन पहले किया हुआ। तरीके से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट यूजर्स को एक्सेस दे सकते हैं अपनी Google Search Console property का। गाइस जब कभी हम लोग यूजर्स को एक्सेस देने की बात करते हैं ना, आप किसी भी टूल को उठा लो, चाहे वो Google Ads हो, गूगल एनालिटिक्स हो, Facebook Ads हो, हर किसी टूल में, हर किसी प्लेटफॉर्म में इस चीज़ का ऑप्शन होता है कि आप दूसरे लोगों को अपनी प्रॉपर्टी का या Website का या अपने एड अकाउंट का जो एक्सेस है वो आप दे सकते हैं। बट इसके पीछे पर्पस क्या है और Google Search Console के अंदर जब हम लोग किसी दूसरी आईडी को एक्सेस देना चाहते हैं तो किस तरीके से हमें देना चाहिए, क्या रोल्स हमें उन्हें असाइन करने चाहिए, इन सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। वैसे अगर बात करी जाए इस फीचर की तो टेक्निकली ये फीचर बड़ा ही बेसिक सा फीचर है, बहुत ही सिंपल सा ऑप्शन है कि आप अपनी प्रॉपर्टी का जो एक्सेस है वो किसी दूसरे आईडी के ऊपर दे रहे हैं, बस इतनी चीज़ होती है। बट क्यों दे रहे हैं, कब हमें देना चाहिए, ये सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे तो थोड़े और क्लियरिटी हमें हो जाएगी। गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर मेरे पास एक ये जीमेल आईडी है या आप जिसको बोलो गूगल आईडी है, और इसके ऊपर मेरा Google Search Console है और इसके अंदर मैंने दो प्रॉपर्टीज को ऐड कर रखा है। अब गाइस इस बात को समझते हैं, देखो हो सकता है मेरे पांच बिजनेसेस हों, हो सकता है मेरे पास चार वेबसाइट्स हों, हो सकता है ये वाली जो आईडी है मेरी एजेंसी की आईडी हो, तो ये भी हो सकता है कि इसके ऊपर यहाँ पर बहुत सारी जो प्रॉपर्टीज हैं उनका एक्सेस हो। बट गाइस जब आप किसी दूसरे को किसी एक प्रॉपर्टी का एक्सेस देना चाहेंगे तो आप ये नहीं चाहेंगे कि आप उसको ये ईमेल आईडी दे दें, यूजर नेम दे दें और पासवर्ड दे दें। अगर आपने ऐसा कर दिया तो क्या होगा, देखो उसको Google Search Console के साथ साथ हो सकता है इसके ऊपर जो जीमेल आपका है, ठीक है, उनका भी एक्सेस मिल जाए, हो क्या सकता है मिल ही जाएगा, तो वो आपके ईमेल्स को भी पढ़ सकता है, आपके Google Ads अकाउंट को भी देख सकता है, जो कुछ भी, जो कुछ भी इस पर्टिकुलर गूगल आईडी के ऊपर होगा उन सब का एक्सेस उसके पास चला जाएगा अगर आपने उसको इसका यूजर नेम और पासवर्ड दे दिया। तो प्राइवेसी का इशू है। तो हर प्लेटफॉर्म ने इस टाइप का फीचर दे रखा है ताकि आपको यूजर नेम और पासवर्ड ना देना पड़े, आप बस उनको अपनी प्रॉपर्टी का एक्सेस दे दें, वो भी लिमिटेड कंट्रोल के साथ। अब लिमिटेड कंट्रोल मैं क्यों कह रहा हूं, देखो मैं आपको एक बहुत ही प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूं। बहुत सारे बिजनेस ओनर्स जिनके लिए हम वर्क करते हैं, जिनकी हम Digital Marketing स्ट्रैटेजीज डिवाइस करते हैं और जिनके हम Digital Marketing प्रोजेक्ट्स करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि जब हमें कोई रिपोर्ट प्रिपेयर करके देनी होती है या प्रपोजल्स बनाने होते हैं अपने जो प्रॉस्पेक्ट्स हैं उनके लिए, उस वक्त हमें Google Search Console की कुछ इनसाइट्स की ज़रूरत होती है। भाई हमें कुछ इंफॉर्मेशन Google Search Console से भी चाहिए होती है, जैसे कि किस पर्टिकुलर क्वेरीज के ऊपर अभी आप रैंक हो रहे हैं या किस पर्टिकुलर क्वेरीज से कितने क्लिक्स आपको सर्च इंजन रिजल्ट पेज में मिल रहे हैं। ऐसी कुछ बेसिक सी रिपोर्ट्स हमें चाहिए होती है ताकि उसके बेसिस पर हम कुछ कॉन्क्रीट और सॉलिड प्रपोजल दे पाएं या सॉलिड नंबर्स उनको बता पाएं या हम कुछ एक एस्टिमेट जो है वो उनको दे पाएं, मैथमेटिकली जस्टिफाइड एस्टिमेट जो है वो उनको दे पाएं। इसके लिए ज़रूरी होता है कि वो अपने Google Search Console का एक्सेस हमें दे। अब ये ज़रूरी नहीं है कि ये हर एक क्लाइंट के ऊपर लागू हो, बट जो बड़े क्लाइंट होते हैं जहां पर नंबर्स बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं कि हमें जो भी चीज़ उनको बोलनी है या जो भी इंफॉर्मेशन हमें उनको देनी वो कॉन्क्रीट और सॉलिड इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, हवा में कुछ भी नहीं दे सकते। तो ऐसे पर्टिकुलर केस में हमें थोड़ा बहुत जो है एक्सेस चाहिए होता है। तो ऐसे केस में वो Website ओनर या वो बिजनेसमैन क्या करेगा, वो हमें एक एक्सेस दे देगा हमारी आईडी के ऊपर, ताकि हमें यहाँ से कुछ इंफॉर्मेशन मिल जाए और उसके बेसिस पर हम प्रपोजल बना दें। अब वो हमें ना तो ओनर का एक्सेस देगा, इसके अंदर अगर आप अभी देखेंगे तो तीन तरीके के एक्सेसेस देने का हमें ऑप्शन मिलता है। एक तो हमें फुल एक्सेस देने का ऑप्शन मिलता है, सेकंड हमें ओनर का, और थर्ड हमें रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस मिलता है। तो वो इस पर्टिकुलर केस में हमें केवल रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस ही देगा, ठीक है। अगर उसे मेरी बातचीत समझ में आती है और उसे लगता है कि रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस देना भी सेफ है, जो कि कहीं कुछ हद तक सेफ होता है, क्योंकि उसमें मैं उनकी प्रॉपर्टी के अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं कर सकता, बस रिपोर्ट्स को व्यू कर सकता हूं। तो अगर बिजनेस ओनर को ये लगता है कि ठीक है एजेंसी रिपोर्ट ही तो देख रही है, कोई बड़ी प्रॉब्लम की बात नहीं, तो वो हमें एक्सेस दे सकते हैं, रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस। तो ऐसे सिनेरियोज बहुत सारे बनते हैं जहां पर ये जो एक्सेस का ऑप्शन है ना काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद मान लेते हैं कि मेरा प्रपोजल जो है वो क्लाइंट को समझ में आ गया या हमारी बातचीत जो है वो आगे बढ़ गई, तो उस पर्टिकुलर केस में वो फिर हमें फुल एक्सेस दे देंगे, ठीक है। ओनर एक्सेस तब भी नहीं देंगे, क्यों नहीं देंगे अभी मैं आपको बताऊंगा। तब वो हमें फुल एक्सेस दे देंगे ताकि हमें अगर कुछ साइट मैप्स वगैरह ऐड करने या कुछ पेजेस को डी इंडेक्स वगैरह करना है तो उसमें हमें कोई प्रॉब्लम ना आए। तो अभी आपको बात समझ में आ रही है कि ये ऑप्शंस क्यों दिए गए हैं। अब अगर हमें इन्हें यूज करना है तो किस तरीके से हम कर सकते हैं ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। देखो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ अपनी एक प्रॉपर्टी के ऊपर, तो मैं यहाँ से एक अपनी URL Prefix वाली प्रॉपर्टी जो है ना उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब कोई भी प्रॉपर्टी आप सेलेक्ट कर लें, ठीक है, जो भी आपकी प्रॉपर्टी है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है आपको सेटिंग्स में। लेट से मैं बिजनेस ओनर हूँ और मुझे किसी को एक्सेस देना है तो, तो यहाँ पर अगर आप यूजर्स एंड परमिशंस के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखो ऐड यूजर का ऑप्शन मिल रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं मेरे पास एक और मेरी आईडी है उसके ऊपर मैं एक्सेस दे देता हूँ। तो जैसे ही मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूंगा, आप देखो अब ये तीन ऑप्शन दे रहा है। देखो ओनर तो मैं कभी नहीं सजेस्ट करूंगा, क्योंकि ओनर में प्रॉब्लम क्या होती है, देखो अगर आपने किसी को ओनर का एक्सेस दे दिया ना तो वो आपको भी रिमूव कर सकता है वहां से। मतलब ओनर के पास ये अथॉरिटी होती है या ये कंट्रोल होता है कि वो दूसरे जो यूजर्स हैं उनको रिमूव कर सकता है। तो ये तो मैं कभी नहीं सजेस्ट करूंगा आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर फुल का एक्सेस होता है। फुल के एक्सेस में जब एजेंसीज फाइनल कर लेती हैं किसी प्रोजेक्ट को तो उनको फुल का एक्सेस दे दिया जाता है ताकि वो चीज़ों को केवल व्यू ना कर सके बल्कि एडिट भी कर सके, कुछ चेंजेस अगर करने हो तो वो भी कर सके। रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस बड़ा ही लिमिटेड एक्सेस होता है, इसमें केवल रिपोर्ट्स को व्यू किया जा सकता है। तो मैं एक बार रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस के साथ यहां पर एक्सेस देता हूं ताकि आप चीजों को समझ पाए, ठीक है, और मैं ऐड कर देता हूं इसमें, फाइन। तो यहां पर मैंने अपनी प्रॉपर्टी का रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस दे दिया और यहां पर देखो आपको रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस का यहां पर यूजर के नीचे आपको पता भी चल रहा है। अब अगर हम लोग इस पर्टिकुलर अपनी आईडी के ऊपर जाएं जिसके ऊपर हमने एक्सेस दिया है, और मैं एक बार रिफ्रेश करता हूं और यहां आता हूं तो मैं देखो आप प्रॉपर्टी को सेलेक्ट कर सकता हूं, ठीक है। प्रॉपर्टी को सेलेक्ट करने के बाद क्योंकि यहां पर रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस है तो क्या मैं साइट मैप्स को ऐड कर सकता हूं? चलो देखते हैं। तो मैं साइट मैप्स में जाता हूं यहां पर, और अगर आप देखो तो मुझे कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है यहां पर सबमिट करने का साइट मैप। वहीं अगर आप यहां पर देखो जहां पर मेरे पास फुल एक्सेस है, मेरे पास ऑप्शन है साइट मैप सबमिट करने का। वहीं अगर मैं रिमूवल्स में चला जाऊं तो यहां पर मैं रिमूवल्स के लिए रिक्वेस्ट रेज कर सकता हूं, बट यहां पर मैं रिमूवल्स के लिए रिक्वेस्ट नहीं रेज कर पाऊंगा। देखो आपको यहां ये ऑप्शन ही नहीं दिख रहा है, ग्रेड है, यहां मैं कुछ नहीं कर सकता, फाइन। तो ये डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज होते हैं जहां पर हमें इन एक्सेसेस को देना है, ठीक है। उसके बाद मुझे लगता है कि मेरी बातचीत नहीं बनी एजेंसी के साथ या मेरा काम नहीं होना एजेंसी के साथ, सिंपली हम क्या करेंगे, या हम एजेंसी से डिसोसिएट हो गए तो सिंपली जो हम यूजर का एक्सेस है वो हम रिमूव कर देंगे। बहुत सारे लोग जिनको इस चीज़ की नॉलेज नहीं है, बहुत सारे बिजनेस ओनर्स, वो क्या करते हैं, वो यूजर नेम पासवर्ड दे देते हैं। मैं नहीं रिकमेंड करूंगा आपको कि यूजर नेम और पासवर्ड आप दें, वो एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है आपकी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। कितना भी आप एजेंसी को क्यों ना ट्रस्ट करते हो, आप कभी भी यूजर नेम और पासवर्ड ना दें, राइट। गाइस जब कभी भी हम Google Search Console के अंदर अपनी Website को सबमिट करते हैं और अगर हम ये मान लें कि हम अपनी Website को पहली बार सबमिट कर रहे हैं, तो थोड़े टाइम के बाद देखते हैं कि Google Search Console के अंदर बहुत सारी रिपोर्ट्स जो है वो जनरेट हो जाती है। अब एक बिगिनर के लिए बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है कि उसे किस रिपोर्ट के ऊपर सबसे ज्यादा ध्यान देना है या उसे शुरुआत कहां से करनी है, किन रिपोर्ट्स को उसको देखना है और कौन सी रिपोर्ट्स कौन सी इंफॉर्मेशन दे रही हैं और अगर कोई एरर वगैरह आ रहे हैं तो किस तरीके से उसे सॉल्व करना है। तो अगर कोई बिगिनर इस वीडियो को देख रहा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि सबसे पहले तो आपको जो कवरेज रिपोर्ट है ना उसी को कवर करना है, उसी को समझना है और उसमें जो इश्यूज है सबसे पहले आपको उन्हीं इश्यूज को सॉल्व करना है और उसके बाद आपको दूसरी जो रिपोर्ट्स हैं जैसे परफॉर्मेंस की रिपोर्ट्स हैं और भी बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं उनके ऊपर आपको जाना है। देखो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि कवरेज जो रिपोर्ट है इंडेक्स वाले सेक्शन के अंदर हमें देखने को मिलती है। जैसे आप यहाँ पर भी देख सकते हो आ, मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर मेरा जो यूआरएल है वो ओपन है, ठीक है। और Google Search Console में यहाँ पर इंडेक्स वाले सेक्शन के अंदर हमें कवरेज रिपोर्ट दिख रही है और इसके अंदर ये सारी इंफॉर्मेशन जिसको भी मैं डिस्कस करूंगा आपसे। बट आखिर क्यों हमें सबसे पहले कवरेज रिपोर्ट को ही समझना चाहिए? देखो रीजन सीधा सा है कि Google Search Console को हम क्यों यूज कर रहे हैं, ताकि जो क्रॉलर्स हैं वो हमारी Website को और बेहतर तरीके से समझ सकें और अगर कुछ इश्यूज आ रहे हैं with regards to crawling as well as with regards to indexing तो हमें पता कैसे चलेंगे, राइट। तो बीच में गूगल ने हमें एक टूल दे दिया Google Search Console के नाम से कि देखो भाई अगर आपकी Website के अंदर कुछ क्रॉलिंग से रिलेटेड इश्यूज आ रहे हैं, अगर आपकी Website के अंदर कुछ इंडेक्सिंग से रिलेटेड इश्यूज आ रहे हैं, तो हम आपको थ्रू दिस प्लेटफॉर्म हम आपको नोटिफाई कर देंगे अलॉन्ग विद द सजेशंस कि आप ये चीजें कर लो तो आपके ये जो इश्यूज है वो सॉल्व हो जाएंगे। अब हमने अगर Website बनाई और हमने ये सोचा कि हमें हमारी Website का SEO करना है, तो ये बात तो बाद में आएगी कि किन कीवर्ड्स के ऊपर हमारी Website रैंक हो रही है, किन कीवर्ड्स के ऊपर हमारी Website नहीं रैंक हो रही, कहां रैंक हो रही, कहां नहीं रैंक हो रही है, किस पोजीशन पर रैंक हो रही है, ये सारी बात की चीजें हैं। जब तक हमारी Website के पेजेस इंडेक्स नहीं होंगे, यानी वो कवरेज में नहीं आएंगे, जब तक गूगल उनको डिस्कवर नहीं कर पाएगा कि इनकी Website के ऊपर ये एक पेज है, स्लैश सर्विसेज का एक पेज है, स्लैश कॉन्टेक्ट अस का एक पेज है। अगर गूगल को यही नहीं पता चलेगा तो आगे की सारी कहानी जो है ना वो तो काम करेगी ही नहीं, है ना। तो सबसे पहले अगर हमारे पास Website होती है और हम उसको Google Search Console के अंदर सबमिट करते हैं तो हमें ये चेक करना होगा कि हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट पेजेस हैं ना वो कवरेज में हैं भी या नहीं है, मतलब वो प्रॉपरली इंडेक्स हुए भी हैं या नहीं हुए। ऐसा तो नहीं है कि हमारे इंपॉर्टेंट पेजेस किसी भी रीजन की वजह से हो सकता है ना इंडेक्स हुए हों, ऐसा तो नहीं है। तो इन सारी चीज़ों की जो हमें रिपोर्ट है वो हमें मिलती है कवरेज के अंदर। तो अब आप खुद ही समझने की कोशिश करिए कि परफॉर्मेंस से पहले हमें यह समझने की जरूरत है कि हमारी Website का कवरेज जो है वो प्रॉपरली हुआ है या नहीं हुआ है, या जो हमारी Website की इंडेक्सिंग है जिन भी इंपॉर्टेंट पेजेस को हम रैंक करना चाहते हैं उनकी प्रॉपर हुई है या नहीं हुई है। बहुत सारे जो हैं केसेस अगर अभी आप देखेंगे भी, एग्जांपल जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे केसेस में जो है हमारी Website की जो बहुत सारे पेजेस हैं उनकी इंडेक्सिंग नहीं होती है और हम उस चीज़ को इग्नोर भी कर देते हैं, क्योंकि हमें रीजंस पता चल जाते हैं कि हमारा ये वाला पेज क्यों नहीं इंडेक्स हुआ है, ये वाला पेज क्यों हमारा एक्सक्लूड कर दिया गया है, ठीक है। तो वहां पर हम देखते हैं कि अगर ये सही रीजन की वजह से जो है वो एक्सक्लूड किया गया तो हम उसको इग्नोर कर देते हैं, फाइन। तो गाइस हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि कवरेज रिपोर्ट में हमें क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैंने दो प्रॉपर्टीज ओपन कर रखी, मतलब दो कंसोल ओपन कर रखे ताकि मैं आपको डिफरेंस भी बता सकूं। दोनों ही डमी वेबसाइट्स हैं, बहुत ज्यादा डेटा इसके अंदर नहीं है, डेमो टाइप की या डमी टाइप की आप इनको Website समझ सकते हो, बट पॉइंट्स आपको ध्यान से समझने हैं। देखो जब मैं यहां पर आता हूं कवरेज के अंदर तो मैं मेरे को यहां पर सबसे पहले दिख रहा है ऑल नोन पेजेस, और मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो मुझे कुछ नहीं दिख रहा है। कहने का मतलब कि जितने भी पेजेस फाइंड करे हैं Google Search Console ने, वो किसके थ्रू फाइंड किए, क्योंकि आपके पेजेस तक पहुंचने के डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस हो सकते हैं। जैसे एक तरीका ये हो सकता है कि बैकलिंक कहीं पर मेंशन है उसके थ्रू जो पेजेस हैं वो डिस्कवर किए गए हों। ऐसा भी हो सकता है कि साइट लिंक के थ्रू जो पेजेस हैं वो डिस्कवर किए गए हों। तो जो अलग-अलग तरीके हैं वो हो सकते हैं, फाइन। तो यहां पर आप देख रहे हो जितने भी पेजेस हैं जो हमारी Website के ऊपर डिस्कवर्ड है वो सभी पेजेस यहां पर हैं कि इतने सारे जो पेजेस हैं वो आपकी Website में डिस्कवर किए गए हैं कवरेज वाले सेक्शन के अंदर, वो आपको दिखाई देंगे। बट यहीं पर अगर मैं दूसरी Website के ऊपर जाता हूं तो यहां पर आप देख रहे थे आपको जो ड्रॉप डाउन है वो नहीं दिख रहा है, बट यहां पर जो आप देखोगे तो आप देखोगे यहां पर all known pages, all submitted pages कितने हैं, और उसके बाद अगर आप देखोगे तो साइट मैप जो होता है हमारा उसके थ्रू कितने पेजेस इस सेक्शन के अंदर आए हुए हैं वो भी आप देख सकते हो, क्योंकि साइट मैप के अंदर भी तो कुछ पेजेस होते हैं, तो वो जो पेजेस हैं वो ऑल सबमिटेड पेजेस में आ जाएंगे। अदरवाइज ऑल नोन पेजेस, कोई भी सोर्स हो, कहीं से भी डिस्कवर किया हो, बट गूगल ने उन पेजेस को डिस्कवर कर लिया। तो इसलिए मैंने दो चीजें ओपन कर रखी ताकि आपको जो डिफरेंस है ना वो भी प्रॉपरली समझ में आ जाए। अब बोलोगे सर यहां पर क्यों नहीं दिखा रहा है साइट मैप्स, यहां पर भी तो दिखाना चाहिए। अगर यहां पर आप साइट मैप हमें दिखा रहे हो तो यहां पर भी साइट मैप दिखाना चाहिए। अब यहां पर साइट मैप इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि हमने यहां पर साइट मैप सबमिट ही नहीं किया है। तो अगर हम साइट मैप यहां पर सबमिट ही नहीं करेंगे तो कवरेज में साइट मैप से जो यूआरएल डिस्कवर हुए वो दिखाएगा ही नहीं। इसका मतलब एक और क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया कि ये जरूरी नहीं है कि site maps are the source of indexing. इस बात को आप समझो, बहुत सारे लोग समझते हैं कि साइट मैप्स अगर नहीं लगाएंगे हम तो हमारी वेबसाइट इंडेक्स ही नहीं होगी या पेजेस हमारे इंडेक्स ही नहीं होंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो बात यहां से जस्टिफाई भी होती क्योंकि यहां पर तो साइट मैप नहीं है ना, साइट मैप नहीं है फिर भी आप देखो इतने पेजेस जो है वो वैलिड दिखा रहा है। यहां पर अगर आप देखोगे तो साइट मैप है और साइट मैप यहां पर सबमिट भी है, और यहां पर अगर आप आओ वापस तो आप देखोगे कि साइट मैप में कितने पेजेस हैं वो भी आपको यहां पर दिख रहा है। फाइन, तो एक चीज तो आपको ये क्लियर हो गई। उसके बाद आप यहां पर आओगे तो जैसे जो भी आपके पेजेस, आप मेक श्योर कर लो कि आपके पेजेस यहां पर ज्यादा दिख रहे हैं या कम दिख रहे हैं, आपकी वेबसाइट में कितने पेजेस, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि वेबसाइट में बहुत सारे यूआरएल्स बन जाते हैं, स्पेशली ई कॉमर्स वेबसाइट में, या अगर आपकी वेबसाइट गड़बड़ हो गई, थोड़े से जो है मालवेयर्स वगैरह अगर आपकी वेबसाइट के अंदर आ गए हैं जिसको आप वायरस वगैरह बोल सकते हो, अगर वो कुछ गड़बड़ी है तब भी आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारे आपको गड़बड़ गड़बड़ से यूआरएल जो है वो दिखने लगेंगे। स्पेशली ऐसा तब होता है जब आपकी वर्डप्रेस की वेबसाइट होती है। तो मैं ये चीज़ भी आपको यहीं पर क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको भविष्य में कोई प्रॉब्लम ना हो। फाइन, तो यहां पर अगर आप देखोगे, मैं इस पर्टिकुलर वेबसाइट को लेकर चल रहा हूं क्योंकि यहां पर पेजेस कम है, आपको चीजें ज्यादा आसानी से समझ में आ जाएंगी। अगर मैं ऑल नोन पेजेस के ऊपर जाता हूं तो आप सबसे पहले यहां पर देखोगे आपको एरर्स वाला सेक्शन दिखेगा, और नीचे आओगे तो यहां पर आपको रिपोर्ट भी दिखेगी कि एरर्स अगर आए हुए हैं तो क्या एरर है वो और किस यूआरएल में वो एरर आया हुआ है। क्योंकि जितना भी SEO होता है ना, आप मान के चलो ये बात आप बिल्कुल समझ लो कि जितना भी SEO होता है वो पेज वाइज होता है। तो कुछ भी आप स्टडी करते हो, कोई भी रिपोर्ट बनाते हो, कोई भी बैकलिंक्स बनाते हो, कोई भी ऑन पेज करते हो, सब कुछ आप पेज वाइज ही करते हो। तो अगर आप एक चीज हमेशा ध्यान रखोगे ना कि SEO पेज वाइज होता है तो आपको कभी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यहां पर जो आपको एरर्स भी दिखेंगे ना, तो यहां पर तो हमें बता रहा है अभी कोई भी इश्यू नहीं है, और आपको मेक श्योर करना है कि ये चीज हमेशा जीरो रहे, ठीक है, एरर्स नहीं आने चाहिए। तो अगर कोई एरर्स आता है तो यहां पर आपको पता चलेगा कौन सा एरर है, उसका टाइप क्या है। जब उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप ये भी देखेंगे कि वो जो एरर आ रहा है वो किन किन पेजेस में आ रहा है, और उसके साथ साथ आपको सजेशंस भी मिल जाएंगे किस तरीके से आप उसको रिमूव कर सकते हो। फाइन, तो आपको मेक श्योर करना है कि यहाँ एरर्स ना आए। उसके बाद यहाँ पर वैलिड विद वार्निंग्स हमें दिखता है। सीधा सा मतलब यह है कि हमारा जो पेज है, जो भी यहाँ पर दिखेगा, ठीक है, कि हमारा जो पेज है वो वैलिड तो है बट कुछ स्पेसिफिक वार्निंग्स के साथ है, तो आप उन वार्निंग्स के ऊपर काम कर लेंगे तो फिर आपको यहाँ पर जो है वो पेज फिर वैलिड वाले सेक्शन में आ जाएगा अगर आप उन वार्निंग्स को रिमूव कर देंगे तो, ठीक है। बहुत ही बेसिक सी चीज़ है। उसके बाद वैलिड में अगर मैं आता हूं तो आप देख सकते हो यहाँ पर 11 पेजेस जो है वो वैलिड में दिखा रहा है। These pages are submitted and indexed, ठीक है। 10 पेजेस ऐसे हैं जो सबमिटेड हैं और इंडेक्स्ड हैं, और एक पेज ऐसा है जो इंडेक्स्ड तो है बट साइट मैप में नहीं सबमिटेड है, इसलिए सबमिटेड में नहीं दिखा रहा है। देखो सबमिटेड का मतलब होता है हम अपनी तरफ से जब यूआरएल Google Search Console के अंदर देते हैं तो that comes under the submitted thing कि मैंने खुद दिया। अब वो देने का तरीका क्या हो सकता है, साइट मैप के थ्रू हो सकता है। तो अगर मैं साइट मैप अपलोड करता हूं इसका मतलब हमने सबमिट किया यूआरएल, ठीक है, गूगल कहीं से ढूंढ लेता है, गूगल क्रॉल करके ढूंढ लेता है मेरे यूआरएल को। उसका मतलब ये हुआ कि अगर वो क्रॉल करता है फिर इंडेक्स कर लेता है तो वो इंडेक्स्ड है, but that is actually not submitted in the site map. तो यहां पर जो स्टेटस हमें दिख रहा है वो वैलिड दिख रहा है ग्यारह यूआरएल्स का, क्योंकि सबमिट तो हो गए ना यूआरएल्स। अब वो चाहे हमारे साइट मैप्स के थ्रू सबमिट हुए हो, चाहे वो हमारे डायरेक्टली क्रॉलर ने ढूंढ लिए हो, वो मुद्दा नहीं है, बट अगर हमारे वेबसाइट प्रॉपरली सबमिट हो चुके हैं विच मींस that कि सारी चीजें वैलिड है। अब इंपॉर्टेंट चीज जो यहां पर आप देखोगे, एक्सक्लूडेड। एक्सक्लूडेड का मतलब इन यूआरएल्स को इग्नोर कर दिया है गूगल ने। अब ये इंपॉर्टेंट चीज है, क्यों भाई, क्यों इग्नोर कर दिया? अब इस बात को समझोगे तो आपको सारी चीजें क्लियर समझ में आ जाएंगी। देखो मैं एक्सक्लूडेड पे जाता हूं, अब ये बता रहा है अगर मैं इनको ऑफ कर दूं, क्योंकि केवल मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूं एक्सक्लूडेड वाली डेटा, हम लोग नीचे आ जाते हैं तो ये बोल रहा है कि एक्सक्लूडेड है क्योंकि एक अल्टरनेट पेज मिला हुआ है विद प्रॉपर कैनोनिकल टैग। मतलब दो पेजेस थे और दोनों पेजेस के ऊपर सेम कंटेंट था, ठीक है, जिसमें से गूगल कहता है दोनों के ऊपर सेम कंटेंट था, हम दो पेजेस को क्यों इंडेक्स करें, हम तो किसी एक पेज को इंडेक्स करेंगे क्योंकि वही ओरिजिनल और मास्टर पेज है। इसके बारे में मैंने कैनोनिकल वाला जो लेक्चर है हमारा उसमें बहुत डिटेल में बात करी थी, इसलिए मैं कह रहा हूं कि चीजें अगर डिटेल में समझनी है ना तो फिर वीडियोस को प्रॉपरली थोड़ा सा फॉलो करते रहना, तो और अच्छे तरीके से चीजें समझ में आ जाएंगी। तो दो पेजेस हैं, सेम कंटेंट के ऊपर है, तो अब कंफ्यूजन ये हो गया कि इसमें से ओरिजिनल कौन है। तो जो भी ओरिजिनल पेज होगा वही तो इंडेक्स होगा, जो दूसरा पेज होगा जो ओरिजिनल नहीं है, ठीक है, वो वाला पेज इग्नोर हो जाएगा, यहां की लैंग्वेज में वो वाला पेज एक्सक्लूड हो जाएगा। तो अगर मैं यहां पर जाता हूं अल्टरनेट पेज विद प्रॉपर, तो मैं इसके ऊपर जाता हूं। अब देखो यहां पर तुम्हें खुद ही समझ में आएगा। इस पेज को मैं ओपन करता हूं, यहां पर यूआरएल बहुत ध्यान से देखना, क्या दिख रहा है तुम्हें, about dot H T M L. तुम्हें एक यूआरएल यहां पर दिख रहा है about dot H T M L, ठीक है, एक ये यूआरएल हो गया। अगर मैं केवल अबाउट ओपन करता हूं तो आप देखो ये भी तो सेम ही है, कंटेंट तो सेम ही, मतलब दो अलग अलग यूआरएल्स पे सेम कंटेंट आ रहा है। यहां पर मैं about dot H T M L open कर लेता हूं, आप देख लो ये भी यूआरएल है, ये भी यूआरएल, दो अलग अलग यूआरएल्स के ऊपर सेम कंटेंट आ रहा है। अब आप बोलोगे सर एक ही चीज तो है, ये भी तो स्लैश अबाउट है, ये भी तो स्लैश अबाउट है, बट मैंने आपको बताया था कि अगर कुछ भी चेंज हो जैसे डॉट एच टी एम एल है, ये गूगल इसको एक डिफरेंट यूआरएल कंसीडर करता है, इसको गूगल एक डिफरेंट यूआरएल कंसीडर करता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे ट्रिपल डब्ल्यू वाले वर्जन को और नॉन ट्रिपल डब्ल्यू वाले वर्जन को, दोनों को गूगल डिफरेंट यूआरएल्स कहो या पेजेस कहो तो ज्यादा आपको समझ में आएगा, दो डिफरेंट पेजेस जो है वो कंसीडर करता है। तो अब आप बताओ मेरे को, यहां पर एक पेज है या दो पेज है, दोनों पेज के ऊपर कंटेंट क्या है, कंटेंट सिमिलर है। अगर दोनों पेजेस के ऊपर कंटेंट सिमिलर है तो यहां पर तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई ना, तो एक ही पेज तो इंडेक्स होगा। तो इसलिए यहां पर आप देख रहे हो कि इन्होंने बोला कि बहुत सारे ऐसे पेजेस थे जिनमें ये इशू था, ठीक है, चौदह ऐसे पेजेस थे जिनमें ये इशू था, ठीक है, तो वो वाले पेजेस को इग्नोर कर दिया गया है। उसी तरीके से अगर आप यहां पर आते हो नॉट फाउंड, बहुत सारे ऐसे पेजेस हैं जो नॉट फाउंड हुए, जो एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो हमें इनको सॉल्व करना पड़ेगा प्रॉपर तरीके से। Duplicate with without user selected canonical, अब ये पेजेस डुप्लीकेट तो हैं बट इनका कोई कैनोनिकल नहीं, इनका कोई मास्टर पेज नहीं बताया गया है, ठीक है। तो ये भी एक एरर है। तो अगर हम इनको प्रॉपरली कैनोनिकलाइजेशन इनका कर दें या ये जो इशू है इसको हम सॉल्व कर दें तो ये पेजेस भी सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप कुछ इसमें सॉल्यूशन कर लेते हैं तो उसके बाद थोड़ा सा टाइम लगता है और फिर ये कवरेज वाली रिपोर्ट के अंदर आपको जो भी आपने चेंजेस किए हुए हैं अगर वो ठीक तरीके से आपने किए तो वो आपको यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाते हैं। तो जैसे आप यहाँ पर देखोगे लास्ट अपडेटेड जो है वो तीन आठ को है, मतलब आठ मार्च को ये लास्ट जो अपडेटेड रिपोर्ट है। थोड़ा टाइम लगता है, आज की जो डेट है वो इलेवेंथ मार्च है, तो तीन दिन पहले का है ये, है ना। तो अगर आज आप कोई चेंज करते हो तो उसको यहाँ पर इफेक्ट लेने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो वैसे अभी आपको समझ में आया कि कवरेज रिपोर्ट के अंदर हमको क्या पता चल रहा है कि हमारे पेजेस कौन से इंडेक्स हो रहे हैं और नहीं हो रहे हैं, तो क्या प्रॉब्लम है, कुछ पेजेस में एरर आ रहा है तो क्या प्रॉब्लम है, कोई इंपॉर्टेंट पेज ऐसा तो नहीं जो इंडेक्स ही नहीं हो पा रहा है और क्या रीजन उसके पीछे आ रहा है। तो ये सारी चीजें जो हमें कवरेज वाले सेक्शन के अंदर पता चलती है। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूं कि सबसे पहले ना पूरी कवरेज की जो रिपोर्ट है ना उसको प्रॉपरली स्कैन कर लो और यहां से आप इस रिपोर्ट को अगर एक्सपोर्ट करना चाहो तो that you can also do. Guys, Google Search Console में अभी तक का जो हम लोगों ने डिस्कशन किया है उसमें हम लोगों ने इस चीज़ को समझने की कोशिश करी है कि हमारी Website को क्रॉल कैसे किया जाता है, हमारी Website को इंडेक्स कैसे किया जाता है और उससे रिलेटेड जो रिपोर्ट्स हैं वो Google Search Console के अंदर हमें कहां पर दिखाई देती हैं। जो कवरेज वाला सेक्शन भी हम लोगों ने डिस्कस किया था वो भी इसी चीज़ से रिलेटेड है कि आपके जो वेब पेजेस हैं वो कौन-कौन से वेब पेजेस जो हैं वो इंडेक्स हुए हैं, उनमें क्या प्रॉब्लम्स है, कहां पर वार्निंग्स आ रही है, कौन सी वैलिड है और कौन से वैलिड नहीं है पेजेस और किस टाइप के एरर्स उसके अंदर हैं, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने कवरेज वाले रिपोर्ट के अंदर देखी थी। गाइज, अभी तक भी मैं परफॉर्मेंस वाली रिपोर्ट पे नहीं पहुंचा हूं। कहने का मतलब कि हमारे वेब पेजेस किस तरीके से सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस के अंदर परफॉर्म कर रहे हैं इसके ऊपर अभी तक हम नहीं पहुंचे, क्योंकि सबसे पहले हमें यही मेक श्योर करना है कि हमारे जो वेब पेजेस हैं वो प्रॉपरली क्रॉल हुए भी हैं या नहीं, कोई एरर तो नहीं है, और अगर क्रॉल हो गए प्रॉपरली तो वो इंडेक्स हुए हैं या नहीं हुए हैं, और इंडेक्सिंग में भी कोई उनको एरर तो नहीं आ रहा है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना, ये सारी चीज़ें हम लोग पहले इंश्योर करेंगे, उसके बाद हम लोग परफॉर्मेंस और बाकी चीज़ों के ऊपर जाते हैं Google Search Console के अंदर। तो अगर मैं बात करूं कि यूआरएल इंस्पेक्शन टूल करके क्या हमें देगा, तो इसको मैंने चार पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहला जो वर्क यूआरएल इंस्पेक्शन टूल करता है वो करंट इंडेक्सिंग स्टेटस, यानी कि हमारा जो वेब पेज है वो अभी इंडेक्स हुआ है या नहीं हुआ है, तो मतलब इसका इंडेक्सिंग से रिलेटेड जो स्टेटस है वो हमें पता चलता है। Second is testing a live URL, जो अभी हमारी Website के ऊपर लाइव यूआरएल है, हम उसको अगर टेस्ट करना चाहिए कि अभी जो हमारा यूआरएल है वो किस तरीके से दिख रहा है, का भी ऑप्शन हमें यूआरएल इंस्पेक्शन टूल में मिलता है। और इसे नाम से ही आपको पता चल रहा है, यूआरएल इंस्पेक्शन का मतलब होता है कि हमारा जो वेब पेज है उसको पूरी तरीके से इंस्पेक्ट करना है, राइट। थर्ड जो है वो आप देख सकते हो requesting Google to crawl a page. Let's say आपकी Website के ऊपर एक पेज था, वो पहले से इंडेक्स था, अब आपने उस पेज के अंदर बहुत सारे चेंजेस कर दिए, तो अब आप चाहते हो कि तुरंत आप एक और जो इंडेक्सिंग है वो रिक्वेस्ट करें, तो वो चीज़ अगर आपको करनी है तो आपको यूआरएल इंस्पेक्शन टूल की हेल्प लेनी पड़ेगी। फोर्थ जो पॉइंट है that is actually information about page loaded resources. देखो जब एक पेज लोड होता है ना तो उसके साथ उसकी जावा स्क्रिप्ट, उसका एचटीएमएल, ये सारी चीज़ें भी लोड होती हैं, तो उससे रिलेटेड कोई एरर तो नहीं है, उससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये सारी चीज़ें भी हमें यूआरएल इंस्पेक्शन टूल के थ्रू पता चलती है। इवन अगर हमारे पेज के ऊपर कोई स्कीमा डेटा है तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, उसमें तो कोई एरर नहीं है, वो सारी चीज़ें, हमारा जो पेज है वो मोबाइल फ्रेंडली है या नहीं, ये सारी चीज़ें हमें थ्रू यूआरएल इंस्पेक्शन टूल जो है वो पता चल जाती हैं। तो परफॉर्मेंस की रिपोर्ट से पहले हमें ये सारी चीज़ें भी समझने की जरूरत है। मैं आ चुका हूं एक डेमो Website के ऊपर। तो गाइस यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो इंस्पेक्ट एनी यूआरएल लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करता हूँ और मैं अपने एक यूआरएल को यहाँ पर जो है वो एंटर करता हूँ ताकि ये गूगल के इंडेक्स से कुछ डेटा जो है वो उठा सके। अब यूआरएल को इंस्पेक्ट करने के अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, आप यहाँ से कर सकते हो, देखो यूआरएल इंस्पेक्शन यहाँ पर भी आप जाओगे तब भी आप कर सकते हो। और अगर आप कोई रिपोर्ट देख रहे हो, जैसे मैं यहाँ पर कवरेज रिपोर्ट ओपन कर देता हूँ, अगर आप कोई रिपोर्ट देख रहे हो और कहीं पर भी अगर आपको यूआरएल दिख रहे हैं जैसे ये, तो यहाँ पर भी आपको ये छोटा सा सर्च का आइकॉन दिख रहा है, यहाँ पर भी आप क्लिक करके यूआरएल इंस्पेक्शन पे जा सकते हो। अब आप यहाँ पर देखो यूआरएल इज ऑन गूगल, मतलब इंडेक्स हो चुका है, फाइन। अगर आपको दोबारा इंडेक्सिंग रिक्वेस्ट करनी तो आप यहाँ से कर सकते हो। जो आपका क्रॉल्ड पेज है अगर आपको वो देखना है तो आप यहाँ से देख सकते हो। अगर आपको लाइव टेस्टिंग करनी है तो वो आप यहाँ पर कर सकते हो। अभी मैं करूंगा अभी इस चीज़ को। कवरेज के अंदर अगर हम लोग आएंगे, तीन सेक्शंस में एक्चुअली डिवाइड होता है। जब आप कवरेज के अंदर आओगे तो आप देखोगे आपका यूआरएल किस तरीके से डिस्कवर हुआ था। तो यहाँ पर साइट मैप्स की हेल्प से ये यूआरएल डिस्कवर हुआ था। कोई रेफरिंग पेज है क्या? रेफरिंग पेज मतलब क्या ये यूआरएल किन्हीं दूसरी यूआरएल्स के ऊपर एज अ लिंक मेंशन है, तो वो नहीं है, कोई भी डिटेक्टेड नहीं हुआ। लास्ट क्रॉल कब ये हुआ था और क्रॉल जब हुआ था तो किस डिवाइस ने इसको क्रॉल किया था, तो गूगल का जो गूगल बॉट है, स्मार्टफोन वाला गूगल बॉट, उसने इसको क्रॉल किया था। क्रॉलिंग अलाउड है, यस। पेज फेच हो रहा है प्रॉपरली, यस। सक्सेसफुल है। इंडेक्सिंग अलाउड है, यस। यूजर डिक्लेयर्ड कैनोनिकल जो है इसका वो क्या है, मतलब ये सेल्फ कैनोनिकलाइजेशन पर है। तो कैनोनिकलाइजेशन वाला वीडियो अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यूजर डिक्लेयर्ड कैनोनिकल में यहाँ पर जो है हमारा, यही हमारा होम पेज भी है और इसका जो कैनोनिकल यूआरएल है वो भी यही है, ठीक है। गूगल सेलेक्टेड यूआर कैनोनिकल जो है वो इंस्पेक्टेड यूआरएल है, राइट। और उसके बाद इन्हांसमेंट्स में आपको जो स्कीमा डेटा वगैरह है उससे रिलेटेड आपको रिपोर्ट्स मिल जाती है। मेजरली अगर आप देखोगे तो यहाँ पर स्कीमा डेटा की एक रिपोर्ट लोगोज के फॉर्म में आपको यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो मोबाइल यूजेबिलिटी में पेज इज मोबाइल फ्रेंडली हमें दिख रहा है, फाइन। तो यहाँ पर तो आपको कोई एरर नहीं दिख रहा है। मैंने पैरेलली ना यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी जो है वो ओपन कर रखी है जहां पर कुछ एरर था। जैसे आप देखो यहाँ पर URL is on Google but it has issues. तो इश्यूज क्या है, अगर मैं कवरेज सेक्शन में जाता हूं तो आप देखोगे ये यूआरएल जो है ना वो इंडेक्स तो है बट ये सबमिटेड नहीं है साइट मैप में, ठीक है, ओके फाइन। तो यहां पर अगर आप देखोगे साइट मैप में भी एनए दिखेगा आपको, नॉट एप्लीकेबल क्योंकि सबमिट ही नहीं है।
रेफरिंग पेज भी नहीं डिटेक्ट हुआ है, लास्ट क्रॉलिंग इसकी कब हुई थी और बाकी सारी आपको जो रिपोर्ट्स हैं वो दिख रही हैं। मोबाइल यूजेबिलिटी, और क्योंकि ये वर्डप्रेस के वू कॉमर्स पे बनी हुई एक Website है तो प्रोडक्ट रिलेटेड इसमें कुछ इश्यूज हैं, ठीक है। कोई आप देख सकते हो यहाँ पर कोई ऐसा प्रोडक्ट या आइटम है जिसमें स्कीयू, रिव्यूज, एग्रीगेटेड रेटिंग्स, बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो मिसिंग है। तो ये सारे एरर्स जो भी हैं वो आपको यहाँ पर पता चलते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट होते हैं एक यूआरएल से रिलेटेड, उसकी क्रॉलिंग और इंडेक्सिंग से रिलेटेड, वो भी आपको यहाँ पर पता चलते हैं, राइट। तो दोनों चीज़ें आपने देख ली कि अगर हमारा यूआरएल परफेक्ट है, ठीक है, तो वो किस टाइप से दिखाई देगा, और अगर वो परफेक्ट नहीं है तो उसमें अगर एरर्स वगैरह है तो किस तरीके से दिखाई देगा। जैसे मैंने बताया कि अगर आपको दोबारा इंडेक्सिंग रिक्वेस्ट करनी है आप यहाँ से कर सकते हो। आपका जो क्रॉल्ड पेज है अगर आपको वो देखना है तो आप यहाँ से देख सकते हो। जैसे मैंने बताया था कि पेज की जो दूसरी रिसोर्सेज हैं वो जो लोड होती हैं वो हमें यहाँ पर दिख रही है, एचटीएमएल वगैरह। और अगर हमें टेस्ट करना है लाइव यूआरएल तो आप जब टेस्ट लाइव यूआरएल के ऊपर करोगे तो ये कुछ टाइम लेगा, डिपेंडिंग ऑन कि कितना बड़ा आपका पेज है, कितनी रिसोर्सेज हैं उस पेज के ऊपर, उसके बेसिस पर ये टेस्टिंग कर रहा है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लेगा एंड उसके बाद ये आपको यहाँ पर रिजल्ट शो कर देगा। तो गाइज अभी आप देख सकते हो जब हमने लाइव टेस्ट किया, मतलब कि अभी Google Search Console किस टाइप से हमारे यूआरएल की रिपोर्ट जो है वो जनरेट करता है, वो यहाँ है। गूगल इंडेक्स आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, ये तो गूगल का इंडेक्स है, मतलब गूगल के सर्वर में जो इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से बता रहा है। बट अगर मैं अभी क्विक लाइव टेस्ट करता हूँ तो फिर क्या रिपोर्ट निकल के आती है वो आपको यहाँ पर दिख रही है। तो I believe अभी आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि यूआरएल इंस्पेक्शन का वर्क क्या होता है। अगर आप जो है कोई स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको पता चल जाए कि यूआरएल इंस्पेक्शन का वर्क क्या होता है। बहुत ही डिटेल में हम लोग समझने वाले हैं कि परफॉर्मेंस रिपोर्ट के अंदर हमें क्या-क्या इंसाइट्स और क्या-क्या डेटा, क्या-क्या इन्फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। तो वही सबसे पहले हम लोग ये समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर परफॉर्मेंस का यहाँ पर मतलब क्या है। देखो, अगर हमारे पास कोई हमारी Website है और उसके अंदर बहुत सारे वेब पेजेस हैं, पेजेस हैं, राइट, तो वो पेजेस हमारे किस तरीके से सर्च इंजन रिजल्ट पेज के ऊपर परफॉर्म कर रहे हैं उसकी इंफॉर्मेशन हमें परफॉर्मेंस रिपोर्ट के अंदर मिलती है। कहने का मतलब सीधा सा ये है कि मान लेते हैं अगर मैं यहाँ से आ जाता हूँ गूगल के ऊपर और गूगल के ऊपर लेट से मैं टाइप करता हूँ यहाँ पर इंडिया, राइट, मैं यहाँ पर इंडिया टाइप करता हूँ और आप देख रहे हो यहाँ पर बहुत सारी हमें जो वेबसाइट्स हैं, वेब पेजेस हैं वो हमें दिखाई दे रहे हैं। लेट से हमें ये एक वेब पेज यहाँ पर दिख रहा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के Google Search Console के अंदर हम लोग जाकर परफॉर्मेंस में चेक करने की कोशिश करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारा ये वाला जो पेज है R B I dot O R G dot in, ये वाला हमारा पेज इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर इंडिया में जो है वो रैंक कर रहा है और उसको इतने क्लिक्स और इतने इंप्रेशंस मिले, राइट। तो हमारा अगर कोई वेब पेज है वो किस तरीके से सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में परफॉर्म कर रहा है, अगर इसको हमें समझना है तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास ये परफॉर्मेंस की रिपोर्ट होती है। अब एक और चीज़ यहाँ पर बहुत डिटेल में हम लोग समझेंगे कि जब कभी हम लोग बात करते हैं ना किसी रिपोर्ट की, तो आप समझो इसका पर्पस क्या है। मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग क्या करते हैं, यहाँ पर आए, उनको पता सारी चीज़ें हैं कि यहाँ पर जो है वो क्लिक्स मेंशन है, इंप्रेशन मेंशन है, सी टी आर मेंशन है, एवरेज पोजीशन मेंशन है। वो यहाँ पर आते हैं, ये सारी चीज़ें देखते हैं, देखने के बाद बस देख लेते हैं कि हाँ मेरा सी टी आर बढ़ रहा है या सी टी आर घट रहा है या एवरेज पोजीशन मेरी बढ़ रही है या घट रही है, क्या हो रहा है, और उसके बाद वो उससे कोई कॉन्क्लूजन नहीं निकालते हैं। देखो जब हम बात करते हैं रिपोर्ट्स की, रिपोर्ट्स का सीधा सा मतलब ये होता है कि आपको किसी डेटा के बेसिस पर एक रिपोर्ट मिली है, उसकी आपने एनालिसिस क्या करी और एनालिसिस करने के बाद उस एनालिसिस के बेसिस पर जो आपको डिसीजंस लेने हैं, जो आपको चेंजेस लेने हैं, वो आप क्या कर रहे हैं। ठीक है, हो सकता है कि कोई चेंजेस लेने की ज़रूरत ना हो, बट आपको एग्री होना पड़ेगा कि हाँ हमारी रिपोर्ट इस तरीके की है कि सब कुछ ठीक चल रहा है, अभी कोई चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर चेंजेस करने की ज़रूरत है तो क्या आप ये चीज़ जस्टिफाई कर पाते हैं या डेटा से समझ पाते हैं कि हमें किस टाइप के चेंजेस जो हैं वो करने की ज़रूरत है। तो इन सारी चीज़ों के भी अराउंड थोड़ा सा हम लोग डिस्कशन करेंगे। रिपोर्ट में एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, that is actually the date, कि जो हम रिपोर्ट देख रहे हैं वो किस टाइम पीरियड की रिपोर्ट हम लोग देख रहे हैं। फाइन, तो गाइस अगर हम लोग यहाँ पर इस रिपोर्ट के ऊपर आएँ और इसके जो एलिमेंट्स हैं इस रिपोर्ट के अंदर उनको एक्सप्लोर करने की कोशिश करें, देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हमें Google Search Console के परफॉर्मेंस वाले सेक्शन के अंदर मिलती हैं। तो गाइस यहाँ पर सबसे पहले आप देखो सर्च टाइप हमें यहाँ पर दिख रहा है वेब, मतलब जब कोई यूज़र गूगल के ऊपर जाता है, यहाँ पर जैसे मैंने यहाँ पर टाइप किया इंडिया, राइट, तो अगर कोई भी यूज़र इस टाइप से टाइप करे उसे बहुत सारे रिजल्ट दिखेंगे। जैसे मैंने एग्जांपल लिया, मान लेते हैं ये हमारी Website थी, फाइन, तो यहाँ पर अगर हमारी Website शो करती है तो that is actually called as web. जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो ना कि हम सर्च इंजन रिजल्ट पेज के इस ऑल वाले सेक्शन में, वेब वाले सेक्शन में क्या परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, राइट। हम इमेजेस वाले सेक्शन में क्या परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जैसे अगर हम यहाँ पर बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैप्स ऑफ इंडिया, तो मैप्स ऑफ इंडिया Website जो है, ये वाला जो वेब पेज है, ये जो गूगल का सर्च इंजन रिजल्ट पेज है उसके इमेजेस वाले सेक्शन में परफॉर्म कर रहा है। तो अगर हमें ये समझना है कि जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ परफॉर्मेंस के ऊपर, कि हमें जो एनालिसिस लेनी है वो कौन से सर्च टाइप पे हमें एनालिसिस लेनी है, वो सर्च टाइप वेब है, वो सर्च टाइप इमेजेस हैं, वो सर्च टाइप वीडियोस हैं या न्यूज़ है। मतलब हम ये समझना चाहते हैं कि हम वेब में कैसा परफॉर्म कर रहे हैं सर्च इंजन रिजल्ट पेज के ऊपर, हम न्यूज़ में, इमेजेस में, वीडियोस में किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। तो वो अगर हमें समझना है तो फिर हम यहाँ से फर्दर जाकर जो है फिल्टर्स लगा सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं इमेजेस के ऊपर चला जाता हूं तो इसका मतलब यह है कि अब इमेजेस वाले सेक्शन में हमारे जो वेब पेजेस हैं या Website है वो किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। फाइन, तो यहाँ पर मैं वापस आ जाता हूँ परफॉर्मेंस के ऊपर। तो अगर आप इमेजेस वाले सेक्शन के ऊपर जाओगे तो इमेजेस वाले सेक्शन में लास्ट थ्री मंथ्स में हमारी ये जो डेमो Website है इसको लगभग लगभग एक हज़ार दो सौ के अराउंड जो है वो यहाँ पर इंप्रेशंस जो हैं वो मिले हुए हैं, हमें यहाँ पर कोई क्लिक्स नहीं मिले। हो सकता है कुछ क्वेरीज के ऊपर जो हमारी इमेजेस के इंप्रेशंस हो रहे हैं वो काफ़ी नीचे हो रहे हों, तो इंप्रेशंस तो हो जाएंगे। जैसे मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो अगर कोई बंदा कुछ सर्च कर रहा है तो अगर वो स्क्रॉल करता है तो यहाँ पर जैसे ये वाला जो इमेज है वो लोड होती है तो हम मान के चलेंगे कि यहाँ पर उसका इंप्रेशन हो गया। तो इसी तरीका से हो सकता है कि यहाँ पर हमें जो इंप्रेशंस हैं वो बहुत सारे इंप्रेशंस मिले, बट हो सकता है हमारी इमेज की जो पोजीशन है, वो रैंकिंग है, वो इतनी अच्छी नहीं थी, या हमारी वो इमेज ही उतनी अच्छी नहीं थी कि उसने बहुत ज़्यादा क्लिक्स जो है ना वो नहीं अचीव किए, उसे पर यहाँ पर इंप्रेशंस तो मिल गए बट क्लिक्स नहीं मिले। Fine, then there is average CTR. भाई CTR is click through rate. अब अगर क्लिक्स ही नहीं आए तो क्लिक थ्रू रेट कैसे होगा? और जो मैं एवरेज पोजीशन की बात कर रहा था, अब यहाँ पर आप देख सकते हो एवरेज पोजीशन कितनी है, 60, तो काफ़ी नीचे एवरेज पोजीशन आ रही है। तो एवरेज पोजीशन अगर 60 के तो चांसेस कम है कि हमें बहुत अच्छा वहाँ पर सीटीआर मिलेगा या बहुत अच्छे रिलेवेंट हमें क्लिक्स मिलेंगे वहाँ पर, right. Coming back to the important part जो कि हमारा वेब वाला ही पार्ट होता है, अगर मैं वापस वेब वाले पार्ट के ऊपर आ जाऊं तो आप देख सकते हो इसमें हमें जो टोटल क्लिक्स मिले हैं वो 46 टोटल क्लिक्स मिले हैं लास्ट थ्री मंथ्स में। अगर मैं सिक्स मंथ्स देखना चाहूँ, ट्वेल्व मंथ्स देखना चाहूँ, that is totally up to us कि हम कितना टाइम फ्रेम लेना चाहते हैं। रिपोर्ट्स की अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा सा अगर आप ज़्यादा टाइम फ्रेम ले रहे हो तो ही अच्छा होता है। मान लेते हैं कि आपकी Website के ऊपर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा आता है, आपको जो सर्च इंजन रिजल्ट पेज में विजिबिलिटी बहुत मिलती है, आपको इंप्रेशंस बहुत मिलते हैं, वहाँ पर आप छोटा टाइम पीरियड भी ले सकते हो। पता चला आपको हज़ारों इंप्रेशंस रोज़ मिल रहा है, पाँच हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार इंप्रेशंस रोज़ मिल रहे हैं। तो ऐसे में अगर आप एक सप्ताह की, एक वीक की भी डेटा अगर आप देखेंगे तो वो भी मोर देन इनफ डेटा होगी, क्योंकि ऑलरेडी अगर आपको सात आठ हज़ार इंप्रेशंस रोज मिल रहे हैं तो सात दिन में अच्छे खासे इंप्रेशंस मिल रहे हैं, अच्छे खासे क्लिक्स भी आपको मिल रहे होंगे। तो फिर वहां पर आप सात दिन, दस दिन या पंद्रह दिन या एक महीने की जो रिपोर्ट है वो देख सकते हैं। बट ज़्यादातर केसेस में लोग थोड़े से लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम की जो रिपोर्ट है वो देखना प्रेफर करते हैं अगर उतनी ज़्यादा डेटा नहीं आ रही है तो, ठीक है। बट अगेन मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप चीज़ों को टेस्ट कर करके देखें, सेवन डेज़ की भी रिपोर्ट देखें जाकर, ट्वेंटी एट डेज़ की भी रिपोर्ट जाकर देखें और उससे कुछ कॉन्क्लूजन्स निकालने की कोशिश करें। उसके बाद एक और फीचर जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, that is actually the compare feature, right. तो हम लोग यहाँ पर compare last three months to the previous period, जैसे अभी के तीन महीने और उससे पहले के तीन महीने के बीच में अगर मैं कंपैरिजन करना चाहूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मैंने पिछले तीन महीने में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए हैं, तो क्या उन एफर्ट्स का कुछ रिजल्ट मुझे देखने को मिला कि हम रैंकिंग इंप्रूव करने की कोशिश कर रहे थे तो क्या हमारे वेब पेजेस की रैंकिंग इंप्रूव हुई, क्या हमें ज़्यादा इंप्रेशंस देखने को मिले। तो इन सारी चीज़ों को कंपेयर करने के लिए अगर हम चाहते हैं टाइम के बेसिस पे कंपेयर करना, तो यहाँ पर आप देख सकते हो उसे compare last three months to previous period दिया हुआ है, इसको सेलेक्ट करके हम लोग यहाँ पर सिंपली अप्लाई कर देंगे। तो अब देख सकते हो आपको दो चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं, फाइन। तो अगर आप यहाँ पर देखो तो टोटल क्लिक्स कितने हैं, 46 लास्ट थ्री मंथ्स में, और उससे पहले 55 क्लिक्स आए थे, राइट। तो क्योंकि जैसे मैंने बताया ये डमी Website हम बहुत ज़्यादा काम नहीं कर रहे हैं उसके ऊपर, बस ये एजुकेशन पर्पस से है यहाँ पर, राइट। तो 55 से यहाँ पर 46 अगर आप देखो तो 46 थोड़ा सा डाउन हुए यहाँ पर नंबर ऑफ क्लिक्स। इंप्रेशंस देखो इंक्रीज हुए हैं बट नंबर ऑफ क्लिक्स हमारे डाउन हुए हैं, जिससे कि हमारा जो सीटीआर है वो भी डाउन हुआ और जो हमारी एवरेज पोजीशन है वो भी डाउन हुई। मतलब हम पहले अगर हमारी एवरेज पोजीशन 17 थी तो अब हमारी जो एवरेज पोजीशन है वो हो गई है 21। अब एवरेज पोजीशन का यहाँ पर मतलब समझो, बहुत सारे लोग जो है ना वो एवरेज पोजीशन में कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर एवरेज पोजीशन का मतलब क्या है। देखो एवरेज पोजीशन का मतलब ये होता है कि मान लिया एक क्वेरी के ऊपर, ठीक है, इसको इस तरीके से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, मैं यहाँ पर आपको समझाता हूँ, आपको ज़्यादा क्लियर होगा। मान लेते हैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट क्वेरीज हो रही हैं, राइट, और एक क्वेरी के ऊपर हमारा ये वाला एक पेज जो है पेज वन, फाइन, ये फिफ्थ पोजीशन पे रैंक करता है। दूसरी क्वेरी के ऊपर जो हमारा पेज टू है ये सिक्स्थ पोजीशन पे रैंक करता है। तीसरी क्वेरी के ऊपर हमारा जो पेज थ्री है वो रैंक करता है हमारा, लेट से यहाँ पर मैं मान लेता हूँ छः पाँच ग्यारह हो गया, तो यहाँ पर चार और फोर्थ पोजीशन मान लेते हैं, राइट। तो अगर मैं बात करूं ये वाला पेज हमारा फिफ्थ पोजीशन पे रैंक कर रहा है, ये वाला पेज हमारा सिक्स्थ पोजीशन पे, ये वाला पेज हमारा फोर्थ पोजीशन पे रैंक कर रहा है। तो अगर मैं पूछूं ऑन एन एवरेज मेरी रैंकिंग कितनी थी, तो एवरेज का जो बेसिक सा मैथमेटिक्स फॉर्मूला होता है वो आप लगा लोगे छः चार दस पाँच पंद्रह divided by three is equal to five. तो मैं बोलूँगा एवरेज पोजीशन जो है हमारी Website की, क्योंकि ये वाला जो हमारा पेज है वो फिफ्थ पोजीशन पे रैंक कर रहा है, ये वाला जो हमारा पेज है ये सिक्स्थ पोजीशन पे रैंक कर रहा है, ये जो पेज है फोर्थ पोजीशन पे रैंक कर रहा है। तो हमने एक तरीके से इनका एवरेज निकाली और हम बोलेंगे हमारी Website की जो एवरेज पोजीशन है ना वो है हमारी फाइव, राइट, एवरेज पोजीशन फाइव है। वैसे यहाँ पर अगर हम मान लेते कि ये फाइव होता जैसे, तो ये पॉइंट में चली जाती फाइव फाइव टेन और सिक्सटीन डिवाइडेड बाई यहाँ थ्री हो जाता, तो ये लगभग फाइव पॉइंट थ्री के अराउंड जो है हमारी एवरेज पोजीशन यहाँ पर आती, फाइन। तो इसीलिए आप देख रहे हो कि यहाँ पर आपको कुछ एवरेज पोजीशन इस तरीके से दिख रही कि हमारी जो एवरेज पोजीशन थी पिछले से पिछले वाले तीन महीने में वो 17.8 एवरेज पोजीशन थी और अब जो हमारी एवरेज पोजीशन है वो 21.1 है। लास्ट थ्री मंथ्स की अगर हम एवरेज पोजीशन निकालने की कोशिश करें तो हमारी एवरेज पोजीशन 21.1 है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पर आपको क्लियर करूंगा। देखो एवरेज पोजीशन मुझे बहुत ही ज़्यादा रिलेवेंट नहीं लगती है मैट्रिक, क्योंकि अगर मैं इसको बताऊं आपको तो आपको समझ में आएगा कि एवरेज पोजीशन उतनी ज़्यादा ना एक्यूरेट नहीं है। जैसे मैं मान के चलता हूं कि मेरा ब्रांड नेम है Umar Tazkeer. अब आप इस बात को समझिएगा, मेरा ब्रांड नेम है Umar Tazkeer और इसी नाम से मेरी Website है। अब अगर कोई गूगल पे जाता है और Umar Tazkeer टाइप करता है तो देयर आर हाई चांसेस कि मेरी Website पहली पोजीशन पे रैंक हो जाए, अग्री। बट वहीं पर अगर कोई ये टाइप करता है Digital Marketing ट्रेनर मान लिया या Digital Marketing एजेंसी, वहां पर मैं रैंक कर रहा हूं टेंथ पोजीशन पर। अब अगर मैं दोनों का एवरेज निकालूं तो कितना आएगा, 11 डिवाइडेड बाई 2 यानी 5.5। तो Google Search Console हमें बताएगा कि आपकी जो Website की अभी की रैंकिंग है वो है 5.5।
तो आपको लगेगा अरे मैं फिफ्थ पोजीशन पे रैंक कर रहा हूँ, बट ना तो आप फिफ्थ पोजीशन पे रैंक कर रहे हो। देखोगे अगर आप जाकर तो आप कुछ क्वेरीज के ऊपर पहली पोजीशन पे रैंक कर रहे हो, कुछ क्वेरीज के ऊपर टेंथ पोजीशन के ऊपर रैंक कर रहे हो। तो बात क्या समझ में आई हमें कि एवरेज वाली जो रिपोर्ट है ना वो उतनी एक्यूरेट नहीं होती है। ठीक है, एक और एग्जांपल से मैं आपको बताऊं, एक्यूरेट मतलब यहां पर एक्यूरेट तो है वो, अगर देखा जाए तो कैलकुलेशन तो एक्यूरेट है, बट हमारे काम की उतनी नहीं होती है। इसको ऐसे समझते हैं हम लोग। एक और मैं एग्जांपल देता हूं आप लोगों को, बड़ा ही इंटरेस्टिंग एग्जांपल है। लेट से एक स्टूडेंट के एग्जाम में नंबर आते हैं सिक्सटी परसेंट मार्क्स। आप बोलोगे हाँ ठीक है, इसके फर्स्ट डिवीजन मार्क्स आ गए, इसको सिक्सटी परसेंट मार्क्स मिले, ठीक है, ओके फाइन, सिक्सटी परसेंट मार्क्स ठीक है। बट जब हम उससे और ज़्यादा पूछते हैं और ज़्यादा डिस्कशन करते हैं, हम पूछते हैं उससे मैथ्स में कितने नंबर आए, वो बोलता है जस्ट पास हो गए हम, थर्टी फाइव नंबर आए मैथ्स में। हम उससे पूछते हैं हिंदी में कितने नंबर आए, वो बोलता है एटी नंबर आ गए मेरे हिंदी में, एटी मार्क्स आ गए। हम उससे पूछते हैं फिजिक्स में कितने नंबर आए, बोलता है फोर्टी नंबर आए। तो आप बात क्या समझ रहे हो कि आपको एक जो परसेंटेज पता चली वो तो पता चल गई आपको कि सिक्सटी परसेंट मार्क्स इसके आए, पर जब आप देखना शुरू करते हो सब्जेक्ट वाइज तो आप देखते हो कि उसके मार्क्स डिफरेंट डिफरेंट हैं। वही चीज़ मैं आपको यहाँ पर भी समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब आप यहाँ पर जाओगे परफॉर्मेंस वाले सेक्शन में और आप देखोगे एवरेज पोजीशन, आप कहोगे सेवनटीन्थ पोजीशन पे मैं रैंक कर रहा हूँ, इसका मतलब पेज नंबर टू पे मैं रैंक कर रहा हूँ, बट इसके अंदर बहुत सारी क्वेरीज के ऊपर आप पेज वन पे रैंक कर रहे होगे, अच्छी पोजीशन पे रैंक कर रहे होगे, और बहुत सारी क्वेरीज के ऊपर आप फोर्थ फिफ्थ पोजीशन के ऊपर भी रैंक कर रहे होगे। तो ये उसका एवरेज निकाल के देता है। तो अगर आपको बहुत ही डीप एनालिसिस करनी है तो आपको क्या एवरेज के ऊपर काम करना है? नहीं। अगर आपको बहुत ही डीप एनालिसिस करनी है तो आपको थोड़ा स्पेसिफिक होना पड़ेगा। स्पेसिफिक कैसे? कि किस क्वेरी पर कौन सा पेज हमारे कितनी एवरेज पोजीशन बना रहा है, किस क्वेरी पर कौन सा पेज कितनी एवरेज पोजीशन बना रहा है। ठीक है, बात समझ में आई? जैसे हो सकता है कि एक ही पेज एक स्पेसिफिक क्वेरी के ऊपर कुछ टाइम तक वो सेकंड पोजीशन पे रहा, फिर कुछ टाइम तक कुछ लोगों के लिए डिफरेंट लोकेशंस में वो थर्ड पोजीशन पे रहा, राइट। तो अगर मैं एवरेज निकालूंगा तो कितना हो जाएगा, three plus two divided by two, यानी कि टू पॉइंट फाइव एवरेज पोजीशन उसकी आ गई। तो यहां पर तो ठीक है एवरेज पोजीशन, क्योंकि मैं यहां पर और स्पेसिफिक हो गया कि किस पर्टिकुलर क्वेरी पर कौन से पेज की कितनी पोजीशन है या कितनी एवरेज पोजीशन है। तो ये तो एक बार के लिए जो डिस्कशन है या ये जो एनालिसिस वो तो ठीक है, बट यहीं पर मैं पूरी Website की एवरेज पोजीशन की बात कर रहा हूं तो वहां पर मतलब ये इतनी ज्यादा क्लियर डेटा नहीं है, तो आपको थोड़ा सा यहां पर कंफ्यूजन होगा समझने में, राइट। तो मैं यहां पर बात कर रहा था आपसे कंपेयर की, कि कंपेयर को भी यूज करके हम लोग यहां पर इस टाइप से डेटा की जो एनालिसिस वो कर सकते हैं। और आपको देखोगे अगर आप यहां पर तो आपको दो तरीके की लाइंस दिख रही हैं, एक डॉटेड लाइन आपको दिख रही है और एक आपको जो है वो कंप्लीट लाइन दिख रही है। तो यहाँ पर जो डॉटेड लाइन है, जैसे यहाँ पर देखो मेंशन भी है, जो डॉटेड लाइन है वो बेसिकली प्रीवियस थ्री मंथ्स की है और ये वाली जो है वो लास्ट के अभी के पिछले जो तीन महीने हैं उनकी है, राइट। तो I believe ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। मैं एक बार के लिए यहाँ पर कंपेयर को भी ना एक बार के लिए मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ और अपना सिंपल सा लास्ट ट्वेंटी एट डेज या लास्ट थ्री मंथ्स का मैं यहाँ पर फिल्टर जो है वो लगा देता हूँ। फाइन, अब नीचे आते हैं हम लोग। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये बता रहा है हमें कि पेजेस, कौन से पेजेस पे आपको कितनी क्लिक्स मिली हैं, उस पर कितने इंप्रेशंस आए थे, उस पेज का सीटीआर कितना था और उसकी एवरेज पोजीशन कितनी थी, राइट। तो अब यहाँ पर भी बोलोगे आप कि सर ये भी तो एवरेज पोजीशन यहाँ पर भी बता रहा है, तो ये पेज वाइज एवरेज पोजीशन का क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि एक क्वेरी के ऊपर, क्वेरी वन के ऊपर हमारा ये वाला पेज थर्ड पोजीशन पे रैंक कर रहा है, राइट। इसी क्वेरी के ऊपर ये वाला पेज हमारा फिफ्थ पोजीशन पे भी रैंक कर सकता है। क्वेरी टू के ऊपर कोई दूसरी क्वेरी, जैसे Digital Marketing कोर्स के ऊपर मेरी Website अगर थर्ड पोजीशन पे रैंक कर रही है तो ये हो सकता है Digital Marketing ट्रेनिंग के ऊपर मेरी Website फिफ्थ पोजीशन पे रैंक कर रही हो। तो five plus three eight divided by two, ये हो गया हमारा फोर एवरेज पोजीशन। इसी तरीके से अगर थ्री पे रैंक कर रहा था और टू पे भी रैंक कर रहा था, एक क्वेरी के ऊपर थ्री पे हमारा पेज रैंक कर रहा था, एक क्वेरी के ऊपर टू पे रैंक कर रहा था, तो अगर देखोगे तो five divided by two, two point five हमारी जो एवरेज पोजीशन है वो यहाँ पर हमारी एवरेज पोजीशन 2.5 जो है वो आ जाएगी, राइट। तो I believe अभी आपको समझ में आ रहा होगा कि ये एवरेज पोजीशन का फंडा क्या है। तो आप जितने स्पेसिफिक डेटा को स्टडी करोगे उतना आपके लिए बेहतर है। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो आपको अब डिफरेंस समझ में आएगा कि ये वाला जो हमारा पेज है ना, इसके देखो इतने सारे इंप्रेशंस हुए, 131 इंप्रेशंस हुए, बट इसके कोई क्लिक्स नहीं आए। क्लिक्स ना आने के पीछे जो रीज़न था वो आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है मैं बता देता हूँ आपको, 41.6 यहाँ पर इसकी एवरेज पोजीशन है। उसी तरीके से अगर यहाँ पर देखो तो कोई क्लिक्स नहीं आए, 701 इंप्रेशंस के बाद भी कोई क्लिक्स नहीं आए हैं। क्यों नहीं आए? पोजीशन फोर्टीथ है, फोर्टीथ पोजीशन, ऑलमोस्ट चालीसवें पोजीशन पे आप रैंक कर रहे हो इस पेज के साथ डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स के ऊपर, राइट। तो अभी आपको बात समझ में आ रही होगी कि ये एवरेज पोजीशन का जो फंडा है वो क्या है। फाइन, तो यहाँ पर हमें जो डेटा दिख रही है वो क्लिक्स हमें पता चल रहा है कि इस पेज के कितने क्लिक्स आए, इस पेज के कितने इंप्रेशंस हुए, तो उसका सीटीआर कितना था, ये सारी चीज़ें, राइट। पेजेस के बारे में हमें पता चल जाता है किन कंट्रीज से हमें कितने क्लिक्स, इंप्रेशन, सीटीआर और हमारी क्या पोजीशन रही। तो इंडिया से अगर हम बात करें तो ऑन एन एवरेज जो हमारी पोजीशन इंडिया की बनती है सभी को मिलाकर, ठीक है, सभी पेजेस को, सभी क्वेरीज को मिलाकर जो हमारी on an average position India में बनती है वो 13.2 बनती है। फाइन, यहाँ पर डिवाइस वाइज सेम डेटा है कि डिवाइस वाइज हमारे जो परफॉर्मेंस है वो कैसी है। और उसके बाद अगर डेट वाइज मैं देखना चाहूँ, जैसे स्पेसिफिक डेट वाइज कि नाइनटीन्थ को जो है हमारी एवरेज पोजीशन कितनी थी, ट्वेंटीथ को हमारी कितनी थी, इस टाइप से हम लोग देख सकते हैं डेट वाइज भी, राइट। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है यहाँ पर which is called as queries, right. तो अब अगर यहाँ पर आप देखोगे तो आपको दिख रहा है द लैंग्वेज काउंसिल। ये क्या है? ये एक्चुअली ब्रांड नेम है। तो ब्रांड नेम पर अगर आप देखोगे तो ब्रांड नेम पर जो आपकी पोजीशन है वो ऑलमोस्ट वन के बराबर है, मतलब टॉप पे आप रैंक कर रहे हो ब्रांड नेम के ऊपर। उसके बाद English speaking classes in Mumbra, ठीक है, ये एक जनरल कीवर्ड है, अगर इसके ऊपर आप रैंक करो तो अच्छी बात है। इसके ऊपर जो आपकी एवरेज पोजीशन है वो 3.8 है। लैंग्वेज काउंसिल के ऊपर जो आपकी एवरेज पोजीशन है वो 10.7 है, ठीक है। अब हम थोड़ा और स्पेसिफिक होना चाहते हैं। देखो मैंने क्या बताया आपको कि परफॉर्मेंस का मतलब ये होता है कि हम कुछ एनालिसिस स्टार्ट करने वाले हैं। तो अब मैं ये करने वाला हूं कि मुझे ये समझना है कि इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर कौन सा पेज पे हमारी एवरेज पोजीशन क्या आ रही है, ठीक है। तो अब ध्यान से देखना, जैसे ही मैं इसको क्लिक करूंगा ऊपर आप देखो एक और फिल्टर ऐड हो गया। अब जो ये डेटा है ना, ये पूरी इस क्वेरी के लिए डेटा है, फाइन। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो सर्च टाइप क्या लिखा हुआ है, वेब। वेब के ऊपर हम सर्च करें, लास्ट थ्री मंथ्स में इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर मुझे तीन क्लिक्स मिले हुए हैं, दो सौ इंप्रेशंस मिले, ये मेरा सीटीआर था और ये मेरी एवरेज पोजीशन थी, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर हमारे ये डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं जो रैंक कर रहे थे। ये वाला जो हमारा पेज है ये 4.6 के ऊपर रैंक कर रहा है, ये वाला हमारा जो पेज है वो फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है, ये वाला जो हमारा पेज है ये भी हमारा फर्स्ट पोजीशन के ऊपर रैंक करता है इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर, फाइन। उसके बाद अगर मैं कंट्रीज की बात करूं तो इस पर्टिकुलर क्वेरी के ऊपर इंडिया से हमें इतने क्लिक्स मिले हैं और इंडिया में जो ऑन एन एवरेज पोजीशन बन रही है वो इतनी बन रही है। तो I believe अभी आपको समझ में आ रहा होगा। यहाँ पर आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं पेज वाइज, ठीक है। पेज वाइज आप जो है वो एनालिसिस कर सकते हैं, फिल्टर लगा सकते हैं। कंट्री वाइज आपको ये समझना है कि किसी स्पेसिफिक कंट्री के अराउंड आप पूरी परफॉर्मेंस रिपोर्ट देखना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। मैं इसको क्लोज करता हूँ यहाँ से एंड लेट से मैं न्यू के ऊपर जाता हूँ, कंट्री यहाँ सेलेक्ट करता हूँ and I want to study around United States कि यूनाइटेड स्टेट्स में मेरी लास्ट थ्री मंथ्स में क्या परफॉर्मेंस आई, तो that we can do, right. तो यहाँ पर बहुत सारे हमें फिल्टर्स दिखते हैं जिनको हम लोग यूज़ कर सकते हैं। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ with regards to this performance section is कि जब आप अपनी वेबसाइट का ऑप्टिमाइजेशन करते हो ना, तो मान के चलते हैं जैसे आपने एक कीवर्ड सेलेक्ट किया digital marketing course in India, ये आपका मेन कीवर्ड था जिसको आपने सेलेक्ट किया और इसके ऊपर आपने काम करना शुरू किया। थोड़े टाइम के बाद आप देखोगे कि जब आप digital marketing course in India, मान लिया यही कीवर्ड था, तो अगर आप इसके ऊपर काम कर रहे हो तो आप देखोगे इससे मिलते जुलती क्वेरीज के ऊपर भी आपके जो दूसरे पेजेस हैं या वही पेज है वो रैंक करने लगता है, फाइन। और इसके पीछे रीज़न ये होता है कि जब आप किसी स्पेसिफिक क्वेरी के लिए अपने वेब पेज को आप ऑप्टिमाइज करते हैं, रैंक कराने की कोशिश करते हैं, तो उससे मिलते जुलती क्वेरीज पे भी वो ऑप्टिमाइज हो जाता है ऑटोमेटिकली, क्योंकि गूगल को समझ में आने लगता है कि digital marketing course in India query है, इसका मतलब इससे रिलेवेंट जो क्वेरी है वो digital marketing training in India है, तो उसके ऊपर भी देयर आर हाई चांसेस कि आपका जो पेज है वो रैंक होने लगे या उससे मिलती जुलती क्वेरीज के ऊपर रैंक होने लगे। तो वो जो क्वेरीज हैं जिनके ऊपर आपका पेज रैंक हो रहा है और रैंक होने के बावजूद उसके कितने इंप्रेशंस आए, कितने क्लिक्स आए, उसकी एवरेज पोजीशन कितनी बन रही है, वो आपको यहाँ क्वेरीज वाले सेक्शन में देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप देख सकते हो ना क्वेरीज वाले सेक्शन में तो ऐसे बहुत सारे कीवर्ड्स होते हैं, जैसे अगर आप यहाँ पर देखो 74 कीवर्ड्स आपको दिख रहे हैं, तो क्या हम 74 कीवर्ड्स के ऊपर काम कर रहे होते हैं? नहीं, हम हो सकता है 8 ही 10 कीवर्ड्स के ऊपर काम कर रहे होते हैं, बट उससे मिलते जुलते बहुत सारे कीवर्ड्स के ऊपर भी हमारी वेबसाइट पोजीशन या वेबसाइट ना कहें, अगर हम वेब पेजेस बोलें तो ज़्यादा ठीक रहेगा, हमारे वेब पेजेस पोजीशंस बनाने लगते हैं, जिसकी वजह से यहाँ क्वेरीज वाले सेक्शन में हमें बहुत सारे जो और क्वेरीज हैं वो हमें दिखने लगती हैं और उसके बेसिस पर हम लोग यहाँ पर फर्दर और एनालिसिस कर सकते हैं। अगर हमें लगता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेरीज हैं तो इनके बेसिस पर हम नए पेजेस अगर बनाना चाहें तो वो बना सकते हैं। इनके बेसिस पर अगर हम कुछ ब्लॉग लिखना चाहें, जैसे एक क्वेरी मुझे बहुत ही अच्छी लगी कि ये बहुत ही सॉलिड क्वेरी है और इसके ऊपर क्लिक्स भी आ रहे हैं, इंप्रेशंस भी आ रहे हैं, तो इस क्वेरी से मिलते जुलते मैं कुछ कीवर्ड रिसर्च करूँगा, फिर उससे रिलेटेड मैं कुछ ब्लॉग लिखूंगा, उसको रैंक कराने की कोशिश करूंगा, तो वहां से भी मैं पोटेंशियल ट्रैफिक लाने की कोशिश करूंगा। तो ये सारी चीज़ें तो स्ट्रैटेजी वाले पार्ट में आ गई जो मैंने आपको बताया था कि रिपोर्ट का मतलब केवल ये नहीं होता है कि आपने बस रिपोर्ट देख लिया that's it, ऐसा कभी नहीं करना है हमें। रिपोर्ट के बेसिस पर जो डेटा हम लोगों ने देखी उसके बेसिस पर कुछ हमें एनालिसिस करनी है और एनालिसिस करने के बाद कुछ ना कुछ हमें स्टेप्स भी लेने हैं, वरना रिपोर्ट का मतलब ही क्या है अगर आप उससे एनालिसिस नहीं कर रहे हैं और कोई स्टेप्स नहीं ले रहे हैं। तो I believe अभी आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि परफॉर्मेंस रिपोर्ट के अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है और ये किस तरीके से काम करती है। एवरेज पोजीशन वाला जो मैंने आप लोगों को पॉइंट बताया, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं। ये एवरेज पोजीशन, मैं कभी एवरेज पोजीशन पे फोकस नहीं करता हूँ, राइट। मैं हमेशा यहाँ पर कि ये वाली जो हमारी क्वेरी है इसको कितने इंप्रेशंस, कितने क्लिक्स, इसका सीटीआर कितना है और इसकी एवरेज पोजीशन जो है वो कितनी। तो इस टाइप से मैं ज़्यादा स्टडी करने की कोशिश करता हूँ। बहुत ही बड़ी डेटा की एवरेज पोजीशन अगर आप देखोगे तो आप भी कंफ्यूज रहोगे। गाइस कई बार ऐसा होता है कि हमारी वेबसाइट के ऊपर बहुत सारे पेजेस होते हैं, बट हम ये चाहते हैं कि उनमें से कुछ पेजेस या कुछ यूआरएल्स हमारे गूगल सर्च में ना दिखाई दें। रीजंस इसके पीछे बहुत सारे हो सकते हैं, हमारी अपनी रिक्वायरमेंट हो सकती है कि हम नहीं चाहते हैं कि कुछ हमारे स्पेसिफिक जो पेजेस हैं वो गूगल सर्च में दिखाई दें। तो अगर हम इस चीज़ को करना चाहते हो किस तरीके से हम कर सकते हैं, हमें एक गूगल सर्च के अंदर रिमूवल का टूल मिलता है जिसके थ्रू गूगल सर्च से हम उन यूआरएल्स को रिमूव कर सकते हैं। तो जब आप Google Search Console के ऊपर जाओगे तो आप इंडेक्स के अंदर देखोगे आपको एक रिमूवल का सेक्शन मिलता है और यहां से आप नई रिक्वेस्ट जो है वो सबमिट कर सकते हैं। सीधा सा कहने का मतलब यह है कि जब आप न्यू रिक्वेस्ट के ऊपर जाएंगे तो ये आपसे पूछता है कि आप किस यूआरएल को गूगल सर्च से रिमूव करना चाहते हैं, उसको आप यहां पर मेंशन कर दें। देखो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं और उनको लगता है कि यहाँ पर अगर हम रिमूवल करेंगे या न्यू रिक्वेस्ट रेस करेंगे तो इसका मतलब ये है कि वो यूआरएल हमारी वेबसाइट से रिमूव हो जाएगा। देखो वो यूआरएल वेबसाइट से नहीं रिमूव होगा, वो यूआरएल केवल और केवल रिमूव होगा गूगल सर्च से। मतलब गूगल सर्च के अंदर वो यूआरएल अपीयर नहीं होगा वो या वो पेज नहीं अपीयर होगा। अब एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज वो ये है, आप यहां पर अगर ध्यान से देखो, मैं इसको कैंसिल भी करता हूं, और अगर आप ध्यान से देखो तो यहां पर आपको दिख रहा होगा टेम्परेरी रिमूवल, मतलब ये परमानेंटली रिमूवल नहीं है। मतलब यहां पर अगर आपका वेबसाइट गूगल सर्च से एक बार रिमूव भी हो गया तो हो सकता है सिक्स मंथ्स बाद वापस जब गूगल का क्रॉलर आपकी वेबसाइट के ऊपर आएगा और उस यूआरएल को देखेगा तो वापस वो फिर से आपके यूआरएल को गूगल सर्च के अंदर शो करा सकता है। कहने का मतलब ये एक टेम्परेरी URL Removal है, जैसे कि आपको यहाँ पर नाम से भी दिख रहा है, टेम्परेरी पेज रिमूवल है, जैसे आपको यहाँ पर नाम से भी दिख रहा है। बट यहाँ पर सवाल ये भी होता है कि सर अगर हम फिर जो है वो परमानेंटली रिमूवल करना चाहें तो हम हमें क्या करना चाहिए, क्या स्टेप्स होते हैं? देखो, परमानेंटली रिमूवल के लिए आपको उस पेज को ही रिमूव करना पड़ेगा अपनी वेबसाइट से, या फिर उस पेज को आपको 404 जो है वो बनाना पड़ेगा। अगर आप उस पेज को 404 बना दो फिर वो एक तरीके से आपका परमानेंटली रिमूवल वाला जो है वो सोल्यूशन हो सकता है, या फिर उस पेज में नो इंडेक्स टैग को अगर आप यूज कर लोगे that is actually the permanent removal, right. But यहाँ पर हमें ऑप्शन मिलता है टेम्परेरी रिमूवल का। तो किस तरीके से हमें करना है, न्यू रिक्वेस्ट के ऊपर जाना है। यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन होता है, हम अपना यूआरएल एंटर करेंगे। जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए केवल आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ कि अगर मैं अपना ये यूआरएल यहाँ पर एंटर करता हूं, ठीक है, और उसके बाद अगर आप देखो तो आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, रिमूव दिस यूआरएल ओनली। अगर आप ये चाहते हो कि केवल यही स्पेसिफिक यूआरएल गूगल सर्च से रिमूव हो तो ये आप कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि इस यूआरएल के बाद जितने भी यूआरएल्स हैं इसे स्लैश करके कुछ और भी बन रहे हैं अगर डिफरेंट डिफरेंट यूआरएल्स, उनको भी अगर आप रिमूव करना चाहते हो तो फिर आपको यहाँ पर ये सेकंड वाला जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करना है। बड़े ध्यान से यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना पड़ता है कि आप कहीं कोई गलत रिमूवल ना कर दें, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जो मैंने अभी आपको एक चीज़ एक्सप्लेन करी है वो यहाँ पर भी लिखी हुई है, block URL from Google search results for about six months and clear current snippet and cache version. मतलब अगर गूगल के पास ऑलरेडी कुछ स्निपेट बन चुके हैं, स्निपेट मतलब यहाँ पर जो आप जाते हो, जैसे मैं अगर यहाँ पर आ जाऊं और यहाँ पर आने के बाद लेट से मैं Digital Marketing टाइप करता हूं यहाँ पर, तो ये जो आप स्निपेट्स देख रहे हो, जैसे यहाँ पर हम लोग आ जाते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हो ना, जैसे ये एक स्निपेट बन रहा है, राइट। तो इस स्निपेट को क्लियर कर देता है, जो कैशे वर्जन इसका जो स्टोर होता है उसको भी ये क्लियर कर देता है, क्योंकि ये जो वाला जो हमारा स्पेसिफिक पेज है इसका कुछ कैशे वर्जन भी गूगल के पास जो है वो स्टोर होगा कि ये पेज गूगल किस तरीके से देखता है, that is actually the cache version, तो उसको भी ये क्लियर कर देता है अगर हम लोग यहां पर रिमूवल करते हैं, ठीक है। तो वो चीज आप देख सकते हो, current snippet and cached version they will be regenerated after the next crawl, ठीक है। For permanent removal either block pages from indexing, जो मैंने बताया नो इंडेक्स टैग से या तो ब्लॉक कर सकते हैं, और remove them from the site, website से ही रिमूव कर दो और 404 पे आप रिडायरेक्ट कर दो। तो गाइस आई बिलीव अभी आपको ये बात समझ में आ रही होगी कि ये न्यू रिक्वेस्ट का यहां पर मतलब क्या है और टेम्परेरी रिमूवल का क्या मतलब होता है। उसके बाद गाइस हमें यहां पर आउटडेटेड कंटेंट का ऑप्शन मिलता है। अब यहां पर अगर कोई भी यूजर इंटरनेट के ऊपर ये मार्क करता है कि आपका जो वेब पेज है वो आउटडेटेड कंटेंट वाला वेब पेज है, तो फिर यहाँ पर आपको वो पेजेस के यूआरएल्स वगैरह यहाँ पर आपको दिखते हैं और उनका क्या स्टेटस है वो भी आपको दिखता है। क्योंकि हमारे वेबसाइट में नहीं है तो मैं आपको अभी यहाँ पर ये चीज़ दिखा नहीं सकता। टेम्परेरी में अगर हम कोई न्यू रिक्वेस्ट रेस करेंगे तो वो हमारी यहाँ पर दिख जाएगी यूआरएल टाइप क्या है, रिक्वेस्टेड, और उसका जो स्टेटस होगा वो भी हमें यहाँ पर दिख जाएगा। तो बस ध्यान देने वाली यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बहुत सारे लोग इसको परमानेंटली रिमूवल का ऑप्शन समझते हैं, बट वो है नहीं, it's a temporary removal option. उसके बाद गाइज यहाँ पर जो आपको ये सेफ सर्च फिल्टरिंग का ऑप्शन दिख रहा है, इसका सीधा सा मतलब ये होता है कि अगर कोई यूजर आपकी Website के ऊपर जो कंटेंट है उसको एडल्ट मार्क करता है, नॉट सेफ मार्क करता है, तो फिर वो यूआरएल्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे जिनकी भी रिक्वेस्ट रेज हुई होगी। गाइज यहाँ पर जब आप Google Search Console में आप अपने आते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपको लेगेसी टूल्स एंड रिपोर्ट्स के अंदर एक आपको टूल दिख रहा होगा जिसका नाम है यूआरएल पैरामीटर्स। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी चीज़ की बात करने वाले हैं कि आखिर ये यूआरएल पैरामीटर का ऑप्शन यहाँ पर क्यों दे रखा है और क्यों हम लोग इस वीडियो की बात कर रहे हैं। इसके पीछे जो रीजन है वो ये है जो यहाँ पर आप देख रहे हो, this report will not be available after 26 April, मतलब एक महीने के बाद लगभग लगभग अगर आप आज सही दिन पर वीडियो देख रहे हैं जिस दिन मैंने अपलोड किया हुआ है, तो एक महीने के बाद लगभग लगभग ये वाला जो टूल है वो डिसकंटिन्यू कर देगा Google Search Console, तो इसका ऑप्शन हमें नहीं दिखेगा। तो जो मेन पॉइंट है कि क्यों हम लोग इस वीडियो को यहाँ पर जो है लेकर आए आप लोगों के लिए, वो ये है कि अगर यूआरएल पैरामीटर्स वाला जो ऑप्शन है वो चला जाएगा तो जो समस्या यूआरएल पैरामीटर्स टूल हमारे लिए सॉल्व करता है उस समस्या का फिर सॉल्यूशन क्या है, ठीक है। तो इन सभी चीजों को डिस्कस करेंगे, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि यूआरएल पैरामीटर क्या होता है। तो गाइस यहां पर आ जाते हैं हम लोग हमारी वर्डप्रेस की Website के ऊपर, और ये जो डमी Website है इसको आप देख रहे हो, जैसे ही ये Website यहां पर है आप लोगों के सामने, तो अगर आप यहां पर कोई एक प्रोडक्ट को ओपन करते हैं, जैसे मैं ये वाले प्रोडक्ट को ओपन करता हूं, तो अब आप ध्यान से इसका यूआरएल देखिए, ये आपको यहां पर इसका यूआरएल दिख रहा है। बट वहीं पर अगर मैं कुछ भी सर्च करता हूं, जैसे मैं यहां पर गया और मैंने यहां पर सर्च किया न्यू, और न्यू मैं सर्च करता हूं, अब ध्यान से आप देखो यहां पर आपका जो यूआरएल है वो किस टाइप का है। तो जो ये आप देख रहे हो ना एस, ये जो आपको यहां पर दिख रहा है, this is actually the parameter. तो पॉइंट ये है कि हम लोग नहीं चाहते हैं कि जो पैरामीटर बेस्ड जो यूआरएल्स होते हैं उनको गूगल इंडेक्स करे। ये रीजन होता है कि हम पैरामीटर बेस्ड जो यूआरएल्स हैं उनको यूआरएल पैरामीटर वाले टूल की हेल्प से फिर रिमूव कर देते हैं। हम नहीं चाहते हैं कि गूगल उनको इंडेक्स करे, क्योंकि अगर आप यहां पर देखो तो ये तो हमारा पैरामीटर है, और जब हमको सर्च करते हैं ना तो जो भी नया हमारा यूआरएल बनता है उस यूआरएल के अंदर जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो ऑलरेडी जो प्रोडक्ट्स अपलोडेड हैं उन्हीं का रीअरेंजमेंट होता है। जैसे इस बात को और अच्छे तरीके से समझना चाहो तो मैं यहाँ अमेजॉन के ऊपर आ जाता हूँ, आपको अभी समझ में आ जाएगा कि पैरामीटर यूआरएल का फंडा क्या है। तो यहाँ पर अमेजॉन पे मैं एक बार के लिए सर्च करता हूँ लैपटॉप, ठीक है। जैसे ही मैंने लैपटॉप सर्च किया, अब आप देखोगे यहाँ पर बहुत सारे रिजल्ट्स आ रहे हैं, ठीक है। जो पेज का कंटेंट है वो आपको यहाँ पर दिख रहा है, बहुत सारा यहाँ पर जो है लैपटॉप या रिजल्ट्स आपको दिख रहे हैं। अगर मैं ये जो लैपटॉप की सीक्वेंसिंग है इसको ऊपर नीचे कर दूं तो जो इस पेज का कंटेंट है ना उसमें कोई चेंज नहीं आएगा, इस बात को समझो। मतलब एक नॉर्मल तो हमारा ये वाला पेज हो गया और सेकंड हम एक और पेज की बात कर रहे हैं, एक और नए यूआरएल की हम लोग बात करें जहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, इस वाले लैपटॉप को ऊपर कर दे रहे हैं, इस वाले लैपटॉप को नीचे कर दे रहे हैं। तो अब देख रहे हो आप दो पेजेस बन गए, बट क्या दोनों ही पेजेस के ऊपर कंटेंट डिफरेंट है? नहीं, दोनों ही पेजेस के ऊपर कंटेंट सेम है। तो जब दोबारा वाला जो पेज हमारा जनरेट होता है, जैसे ये वाला लैपटॉप ऊपर चला गया और ये वाला लैपटॉप नीचे आ गया, ये वाली लिस्टिंग ऊपर चली गई और ये वाली लिस्टिंग नीचे आ गई, और ऐसा जो हमारा सेकेंडरी पेज जो जनरेट होता है पैरामीटर यूआरएल के साथ, उस पर्टिकुलर पेज को हम लोग नहीं चाहते हैं कि वो वाला पेज जो है वो इंडेक्स हो, क्योंकि यहाँ पर डुप्लीकेट पेजेस का जो इशू है वो क्रिएट हो जाएगा। क्यों क्रिएट हो जाएगा? क्योंकि कंटेंट तो दोनों पे सेम है, बट जो अरेंजमेंट है ना वही तो डिफरेंट हुआ कि ये वाली लिस्टिंग ऊपर चली गई, ये नीचे आ गई, या कुछ नीचे की लिस्टिंग्स ऊपर आ गई। ये जो अरेंजमेंट है उसमें हमें डिफरेंस देखने को मिला, बट एक्चुअली जो कंटेंट ऑफ द पेज है वो नहीं डिफर हुआ। तो कंटेंट ऑफ द पेज अगर दोनों ही पेजेस के ऊपर सेम है और दोनों के यूआरएल अलग अलग हैं, तो दो डिफरेंट डिफरेंट यूआरएल्स गूगल इसको कंसिडर करेगा और डुप्लीकेट का इशू हो जाएगा। तो इसी चीज को अगर प्रैक्टिकली देखना चाहो तो जैसे ही मैं यहाँ सॉर्ट बाई पे जाता हूँ, आप देखोगे अगर मैं यहाँ पर कुछ भी सर्च करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर हाई टू लो सर्च किया, ठीक है, तो आप देखोगे यहाँ पर हाई टू लो जैसे ही मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको एक एस दिख रहा है, यहाँ पर एस, ठीक है, this is again a parameter जो आप यहाँ पर देख रहे हो। यहाँ पर जो आपको सी आर I D दिख रहा है ये भी एक पैरामीटर है। तो यहाँ पर ये क्यू I D दिख रहा है, ये भी आपको एक पैरामीटर दिख रहा है। तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स हैं। तो जब हमने यहाँ पर ये कुछ चेंजेस किए यहाँ पर, तो क्या हमारे पेज का जो कंटेंट है वो चेंज हुआ? नहीं, पेज का कंटेंट वही रहा, बट एक सॉर्टिंग हो गई हाई टू लो। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर आता हूँ और मैं यहाँ पर जाता हूँ और लो टू हाई करता हूँ, ठीक है, तो लो टू हाई में भी अगर आप देखोगे तो आपके पेज का कंटेंट नहीं चेंज हुआ है ना। चेंज क्या हुआ, शफल हो गया बस वो, कि जो प्रोडक्ट जिनका प्राइस लो था वो नीचे से ऊपर आ गए, तो ये कुछ अरेंजमेंट हो गया। तो ऐसे केस में हम नहीं चाहते हैं कि जो ये हमने जब चेंज किया, यहाँ पर जब सॉर्टिंग करी तो जो यूआरएल में चेंजेस हुए, तो हम नहीं चाहते हैं कि वो दूसरा वाला जो यूआरएल है वो इंडेक्स हो, तो हम उस पैरामीटर को ही एक्सक्लूड मार देते हैं, ठीक है, यूआरएल पैरामीटर की हेल्प से। अब ध्यान से समझना, ये काम आज के टाइम में रोबोट्स डॉट टीएक्सटी की भी हेल्प से हो जाता है। और गूगल का कहना है कि भाई जब रोबोट्स डॉट टीएक्सटी के हेल्प से भी हम डिसअलाउ कर देते हैं यूआरएल्स को, मतलब पैरामीटर्स वाले जो यूआरएल्स होते हैं उनको जब हम डिसअलाउ कर देते हैं तो यूआरएल पैरामीटर टूल की क्या जरूरत है। और आज के टाइम में गूगल के क्रॉलर बहुत स्मार्ट हो गए, वो समझ जाते हैं कि जो पैरामीटर बेस्ड यूआरएल्स बन रहे हैं, पेजेस बन रहे हैं, उनको इंडेक्स करने की जरूरत नहीं है, जो नॉर्मल वाले पेजेस हैं उनको इंडेक्स करो। इसीलिए ये 26 अप्रैल से इसको डिसकंटिन्यू कर रहे हैं। तो रीजन समझ में आ गया कि डिसकंटिन्यू क्यों कर रहे हैं, इसका भी आंसर मिल गया कि अगर फिर ऐसी समस्या आती है तो फिर उस पर्टिकुलर केस में हम रोबोट डॉट टीएक्सटी को यूज कर सकते हैं, या गूगल अपने आप इतना समझदार है, जो गूगल का सिस्टम है वो, कि वो जो क्रॉलर्स हैं गूगल के वो समझ जाते हैं कि पैरामीटर्स वाले यूआरएल्स को एक्सक्लूड मारना है। बट अगर हमें पहले करना होता था तो किस तरीके से हम लोग करते थे वो भी देख लीजिए आप लोग। तो यहाँ पर जैसे मैं आता हूँ और ये वाला हमारा जो पैरामीटर, देखो ये पैरामीटर होता है जो आप s is equal to देख रहे हो और जो न्यू आप देख रहे हो ये पैरामीटर की वैल्यू होती है जो हम यहाँ पर डालते हैं। तो हमें जो एक्सक्लूड करना है वो ये करना है। तो मैं इसको कॉपी मारता हूँ यहाँ से, यहाँ पर वापस आते हैं हम लोग और यहाँ पर हम लोग ऐड पैरामीटर पे जाते हैं और पैरामीटर का नाम क्या है वो मैं यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, does this parameter change page content seen by the user. हाँ भाई, पेज का कंटेंट को ये चेंज कर रहा है लेकिन पेज के कंटेंट को इफेक्ट नहीं कर रहा है। क्या कर रहा है, चेंजेस कर रहा है या रीऑर्डर्स कर रहा है या नैरो कर दे। नैरो मतलब कि आपने कोई फिल्टर लगा दिया, ठीक है। बहुत सारी वेबसाइट पे आप देखते हो फिल्टर लग जाता है, तो फिल्टर जब लग जाएगा तो क्या कर रहा है, वो नैरो कर रहा है पेज को। तो यहां पर मैं लिखूंगा यस चेंजेस रीऑर्डर्स कर रहा है या नैरो कर रहा है, तो नैरो को सेलेक्ट कर लूंगा। How does this parameter affect the page content, कैसे अफेक्ट कर रहा है, क्या नैरो कर रहा है? यस, अगर मैं नैरो करवा रहा हूं तो नैरो लिख दूंगा, सॉर्ट्स कर रहा है तो मैं सॉर्ट लिखवा दूंगा, ठीक है। और उसके बाद करना क्या है, which URL with this parameter should Google bot crawl, तो मैं कहूंगा नो यूआरएल। इस पैरामीटर के साथ जितने भी यूआरएल जनरेट हो रहे हैं सबको ना जो क्रॉलिंग है ना वो लिमिट कर दो, क्रॉलिंग नहीं करवानी उनकी। तो इस तरीके से आप करके इसको सेव कर सकते हैं। आपको यूआरएल्स की ठीक ठाक समझ होनी चाहिए, आपको पैरामीटर्स की ठीक ठाक समझ होनी चाहिए, तभी आप ये जो यूआरएल पैरामीटर वाला टूल है उसको यूज कर पाएंगे। बट अब तो करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि ये टूल 26 तारीख से चला जाएगा। जरूरी था कि जो टूल जाने वाले उसके बारे में थोड़ी सी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो कि ये क्या चीज़ थी और अगर ऐसी अब समस्या आती तो वो कैसे सॉल्व होंगी। सॉल्व होने का तरीका मैंने क्या बताया, robots dot T X T, robots dot T X T से ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है। तो रोबोट्स डॉट टी एक्स टी में आप का जो सिंटेक्स है वो हो जाता है। मैं अभी आपको दिखा भी देता हूँ किस टाइप का फिर वो सिंटेक्स होगा। तो यहाँ पर मैंने मिंत्रा का जो रोबोट्स डॉट टी एक्स टी है वो ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे और मैं सर्च को यहाँ पर उठाता हूँ, जैसे आप देख रहे हो ना कि सर्च के साथ अगर कोई यूआरएल बनता है तो वो यहाँ पर आप देख रहे हो इन्होंने डिसअलाउ कर दिया। तो इसी तरीके से यूआरएल्स को डिसअलाउ किया जा सकता है यहाँ पर जो हमें रोबोट्स डॉट टीएक्सटी फाइल मिलती है उसके थ्रू। उसी तरीके से मैंने क्विकली ना अमेजॉन का भी रोबोट्स डॉट टीएक्सटी फाइल जो है यहाँ पर उठा ली। अब आप देखो यहाँ पर, यहाँ पर आपको और अच्छे समझ में आएगा। यहाँ पर अगर आप देखो तो डिसअलाउ में आप क्या देख रहे हो, सर्च के बाद यहाँ पर आप देख रहे हो ना कि इस टाइप से अगर चीजें आ रही हैं तो वो सारी डिसअलाउ हैं और इसी टाइप से यहाँ पर जनरेट हो रही है। यहाँ देखो S question mark K is equal to this and S is equal to this. तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना, अगर पैरामीटर्स बेस्ड ये चीज़ें किसी यूआरएल में आती हैं तो इस you rule की वजह से वो डिसअलाउ हो जाएंगी। तो यूआरएल पैरामीटर वाला ये वाला जो ऑप्शन है वो अब हमारा इस पर्टिकुलर चीज़ से भी सॉल्व हो जाएगा जो रोबोट्स डॉट टीएक्सटी।
तो गाइज अगर हम लोग देखें कि हमें इन्हांसमेंट रिपोर्ट्स कहाँ पर दिखाई देती हैं, तो आप देख सकते हो Google Search Console में यहाँ पर आपको ये इन्हांसमेंट रिपोर्ट्स दिखाई दे रही हैं। बट एक चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी अगर आप इस Website की बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हो इन्हांसमेंट के अंदर आपको केवल एक ही चीज़ दिख रही है, दैट इज लोगोज. बट कई बार ऐसा होता है कि अगर आप किसी दूसरी Website के ऊपर जाएंगे और आप इन्हांसमेंट रिपोर्ट्स देखेंगे तो वहां पर आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें दिखाई देंगी। मैं आपको दिखा भी देता हूं दूसरी Website के ऊपर स्विच करके। तो अब अगर मैं दूसरी Website के ऊपर आ चुका हूं और अगर आप यहां पर देखें तो आप देख सकते हैं इन्हांसमेंट के अंदर आपको ब्रेड क्रम्स दिख रहा है, लोगोज दिख रहा है, रिव्यू स्निपेट्स भी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, साइट लिंक सर्च बॉक्स दिख रहा है और अनपार्सेबल स्ट्रक्चर डेटा यहाँ पर दिख रही है। तो ऐसा क्या है कि एक Website में Google Search Console के इन्हांसमेंट वाले सेक्शन के अंदर हमें केवल एक ही चीज़ दिख रही है और यहाँ पर हमें मल्टीपल चीज़ दिख रही है। देखो, इसको समझने के लिए हमें यह समझना पड़ेगा कि ये जो हमारी इन्हांसमेंट की रिपोर्ट्स हैं ये किस तरीके से जनरेट होती है। देखो, इन्हांसमेंट की रिपोर्ट आपको ये बताती है कि आपकी Website के ऊपर जो स्ट्रक्चर डेटा है, और आसान शब्दों में अगर आप समझना चाहें तो जो आप स्कीमा मार्कअप अपनी Website के ऊपर लगाते हैं, जैसे अगर आपने रिव्यू वाला स्कीमा मार्कअप लगाया तो आपको इन्हांसमेंट वाले सेक्शन के अंदर रिव्यू स्निपेट का भी रिपोर्टिंग दिख जाएगी। अगर आपने वहां पर जो है लेट से लोगोज से रिलेटेड कोई स्कीमा लगाया, अब लोगोज से रिलेटेड कोई स्कीमा तो होता नहीं है, जो आप Website स्कीमा लगाते हैं उसी के अंदर आप लोगों का यूआरएल डालते हैं, जो आपके लोगो इमेज होती है उसी का आप यूआरएल वहां पर डालते हैं। तो अगर आपने Website स्कीमा अपनी Website के ऊपर लगाया है और उसके अंदर लोगो जो है मेंशन किया आपने, लोगो यूआरएल वहां पर मेंशन किया हुआ है उस स्कीमा के अंदर, तो Google Search Console के इन्हांसमेंट वाली रिपोर्ट के अंदर आपको लोगोस का ऑप्शन दिख जाएगा। उसी तरीके से यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो साइट लिंक सर्च बॉक्स, तो अगर आपने साइट लिंक सर्च बॉक्स वाला स्कीमा आपने अपनी Website के ऊपर लगाया है तो यहाँ इन्हांसमेंट वाले सेक्शन के अंदर वो चीज़ ऑटोमेटिकली यहाँ पर जनरेट हो जाएगी और आपको इस टाइप की जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर दिखाई देगी। तो बहुत सारे लोग जो बिगिनर्स हैं स्पेशली, जब ये पूछते हैं कि सर मेरी इन्हांसमेंट वाली रिपोर्ट के अंदर तो बहुत ही कम रिपोर्ट दिख रही हैं, आपके इन्हांसमेंट वाली रिपोर्ट्स के अंदर तो बहुत ज़्यादा रिपोर्ट दिख रही है, तो इसका सीधा सा मतलब यही है कि जो भी स्ट्रक्चर डेटा हमारी Website के ऊपर डिटेक्ट होगी उसी की आप देखोगे यहाँ पर इन्हांसमेंट रिपोर्ट में आपको यहाँ पर वो चीज़ दिखाई देगी। अब दूसरा सवाल ये आता है कि ये जो रिपोर्ट है ये हमें क्या बताती है। तो देखो, जब हम अपनी Website के ऊपर स्ट्रक्चर डेटा को इंप्लीमेंट करते हैं तो हो सकता है वो स्ट्रक्चर डेटा ठीक तरीके से इंप्लीमेंट ना हो पाए, उसमें कोई एरर हो या वो ठीक तरीके से नहीं इंप्लीमेंट हुआ है तो उससे रिलेटेड कोई गूगल हमें वार्निंग देना चाहता है। अगर ठीक तरीके से इंप्लीमेंट हो चुका है तो वो बोल देगा कि ये सारी चीज़ें जो हैं वो वैलिड हैं। तो कहने का मतलब स्कीमा डेटा जो हमारी Website के ऊपर इंप्लीमेंटेड है वो सही तरीके से इंप्लीमेंट हुई है या नहीं हुई है, वो सारी चीज़ें हमें इन्हांसमेंट्स वाले सेक्शन के अंदर दिखाई देती है। अब इसका नाम इन्हांसमेंट क्यों है आप खुद ही समझ जाओगे। देखो, जब हम स्कीमा डेटा अपनी Website में यूज़ करते हैं तो हमारा पर्पस क्या होता है कि हम सर्च रिजल्ट्स में जो हमारा प्रेजेंस है, जिस तरीके से हमारी Website सर्च रिजल्ट्स में दिख रही है, सर्च इंजन रिजल्ट पेज के ऊपर दिख रही है, टू बी वेरी प्रिसाइज, उसको हम थोड़ा सा इन्हांस करना चाहते हैं। हम चाहते हैं रिव्यूज़ भी उसमें दिखें, हम चाहते हैं वहाँ पर साइट लिंक का जो सर्च बॉक्स है वो भी वहाँ पर दिखे, हम चाहते हैं ब्रेड क्रम्स भी वहाँ पर दिखें। तो ऐसे जब डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज हम चाहते हैं तो उसके लिए हम स्कीमा डेटा लगाते हैं, राइट। तो बेसिकली हम कर क्या रहे हैं, हम इन्हांसमेंट्स कर रहे हैं। और यहाँ पर अगर आप देखो तो लोगोज आपको यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, लोगो इन्हांसमेंट में। अब अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है एरर कोई नहीं है, मतलब जिस भी स्कीमा डेटा के साथ मैंने लोगोस को यूज़ किया होगा वो सब कुछ ठीक है। अभी हम लोग देख भी लेंगे उसको। और उसके बाद अगर मैं वैलिड के ऊपर जाता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पर आपको कंप्लीट दिख रहा है, status is complete, type is complete items and everything is fine fine. तो जब मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, राइट, और यहाँ पर आप देखोगे तो किस पर्टिकुलर यूआरएल के ऊपर इस लोगो इन्हांसमेंट को इन्होंने फाइंड आउट किया और बोला है कि वो ठीक है, वो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। और कब डिटेक्टेड हुआ वो डेट भी आप देख सकते हो। तो अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया यहाँ पर सोर्स कोड ओपन हो गया और मुझे पता चल रहा है कि यहाँ पर लोगो कहाँ पर यूज़ किया गया है। जैसे आप देख सकते हो ना, ये देख रहे हो आप, यहाँ पर आपको लोगो यहाँ पर दिख रहा है। तो इसी टाइप से आप स्कीमा मार्कअप्स क्रिएट करते थे। ये बेसिकली स्कीमा मार्कअप ही है। अगर आप ऊपर आ जाओ यहाँ पर देखकर आपको समझ में आ जाएगा ये स्कीमा डेटा ही है। यहाँ पर देखो आप H T T P S schema dot O R G लिखा हुआ है। अगर मैं इसको आपको थोड़ा सा कॉपी करके भी दिखाना चाहूँ तो मैं दिखा सकता हूँ यहाँ से, ताकि आपको थोड़ी सी चीज़ें क्लियर होके यहाँ पर दिख जाएँ। मैं एक बार के लिए इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से एंड लेट्स ओपन नोटपैड, और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ये जो हमारी स्कीमा डेटा है वो ये रही, ठीक है। तो स्कीमा डेटा आप देख सकते हो यहाँ पर ये किस टाइप की है, ऑर्गेनाइजेशन स्कीमा है। अब ऑर्गेनाइजेशन स्कीमा में नेम, यूआरएल, लोगो, अब ये वाले लोगो वाला जो आप देख सकते हो यहाँ पर इंफॉर्मेशन है, इसकी वजह से आपको यहाँ पर इन्हांसमेंट वाले सेक्शन में लोगोस दिख रहा है। वहीं पर अगर कोई एरर होता तो फिर वो भी आपको पता चल जाता कि यहाँ पर आपको कोई एरर है या आपने कोई जो स्कीमा डेटा है उसमें कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर दी, जैसे आपने कॉमा लगाना छोड़ दिया या आपने ब्रैकेट्स लगाने छोड़ दिया, जो सिंटेक्स है उसको ध्यान से नहीं लिखा, तो उस पर्टिकुलर केस में वो डिटेक्ट तो कर लेगा कि स्कीमा डेटा है बट उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो यही सारी इन्फॉर्मेशन आपको इन्हांसमेंट्स के थ्रू मिलती है कि अगर आपकी स्कीमा डेटा में कोई प्रॉब्लम है या स्ट्रक्चर डेटा में कोई प्रॉब्लम है तो उसको आप यहाँ पर रिजॉल्व कर सकते हैं या सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बहुत सारे जो है इन्हांसमेंट्स के अंदर आपको रिपोर्ट्स दिख रही हैं। वहीं पर अगर मैं एरर की बात करूं तो देखो यहाँ पर एक ऐसा एरर मुझे दिख गया था जो आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो एरर दिख रहा है, यहाँ पर पार्सिंग एरर है, मिसिंग कॉमा या करली ब्रेसेस को हमने मिस किया। जब आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो यूआरएल आपको पता चल जाएगा कि किस यूआरएल के ऊपर ये प्रॉब्लम है। फिर जाकर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और देन उसके बाद ये जब आपके पेज वापस इंडेक्स होगा तो ये फिर प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी और यहाँ से जो एरर है वो आपका एरर यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो बहुत ही छोटा सा फीचर है और बहुत सारे लोग जो कंफ्यूज होते हैं इस वाले फीचर में वो इसीलिए होते हैं कि सर मेरे में नो इन्हांसमेंट रिपोर्ट ज़्यादा दिख रही हैं, आपके में कम दिख रही हैं, क्या ऐसा क्यों है, क्या मेरे Google Search Console में कोई गड़बड़ी नहीं? आपके Google Search Console में कोई गड़बड़ी नहीं है। Enhancement reports according to the website जो है वो जनरेट होती है।
तो गाइस हम लोग बात करेंगे कि ये जो हमें यहाँ पर सिक्योरिटी एंड मैनुअल एक्शन का ऑप्शन दिख रहा है, इसके अंदर जो हमें मैनुअल एक्शंस दिख रहे हैं, यहाँ पर तो जैसे आप देख सकते हो कि अभी इस पर्टिकुलर Website के ऊपर कोई भी मैनुअल एक्शन नहीं है या मैनुअल एक्शन से रिलेटेड कोई भी इशू जो है वो डिटेक्ट नहीं हुआ है। बट हम लोग यहाँ पर जो समझने वाले हैं वो ये समझने वाले हैं कि मैनुअल एक्शंस क्या होते हैं, क्यों गूगल मैनुअल एक्शंस हमारी Website के ऊपर लेता है, हम क्या कर सकते हैं मैनुअल एक्शंस ना हो हमारी Website के ऊपर या मैनुअल एक्शन इश्यूज से हम बच सकें, उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, और अगर गूगल हमारी Website के ऊपर मैनुअल एक्शंस लेता है उस पर्टिकुलर केस में हमें क्या नुकसान होने वाला है। इन सभी चीज़ों को हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं, चाहे वो मैनुअल एक्शन के रिस्पेक्ट में हो, चाहे वो सिक्योरिटी इश्यूज के रिस्पेक्ट में हो। अब सबसे पहले हम लोग ये समझते हैं कि मैनुअल एक्शंस का मतलब क्या होता है, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि अभी इस पर्टिकुलर Website के ऊपर कोई भी मैनुअल एक्शन जो है वो डिटेक्ट नहीं हुआ है। बट मैनुअल एक्शन का क्या मतलब होता है, इसको सबसे पहले हम लोग समझते हैं। देखो, हमारी Website के ऊपर गूगल दो तरीके से जो पेनल्टी है वो लगा सकता है। एक तो ये कि जो गूगल के बॉट्स हैं वो क्रॉल करते रहते हैं और अगर उन्हें कुछ भी सस्पिशियस लगता है, कोई ऐसी एक्टिविटी उनको देखने को मिलती है जो गूगल की पॉलिसीज़ के अगेंस्ट है, तो वहाँ पर हमारी Website की जो रैंकिंग है या हमारे जो Website का SEO है वो इफेक्ट में आ सकता है, क्योंकि गूगल को या गूगल के बॉट को वो गूगल की जो गाइडलाइंस है, वेबमास्टर गाइडलाइंस है, उनके वो अगेंस्ट लगता है। एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि गूगल के बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉयज़ हैं और ऐसे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जो मैनुअली आपकी Website को चेक करते हैं। अगर उन्हें आपकी Website में कोई प्रॉब्लम लग गई, अब इसकी बात हम लोग अलग करेंगे कि वो प्रॉब्लम क्या है, वो क्या रीजंस है जिनकी वजह से मैनुअल एक्शंस होते हैं। बट मैनुअल एक्शन जैसे नाम से ही पता चल रहा है, ये वो एक्शंस हैं जो गूगल के रिप्रेजेंटेटिव्स, रियल रिप्रेजेंटेटिव्स या ह्यूमंस आप उनको बोल लो, ह्यूमंस जो है वो आपकी Website के ऊपर लेते हैं। ऐसे एक्शंस ज़्यादा खतरनाक होते हैं क्योंकि इनको रिमूव कर पाना उतना ईजी नहीं होता है। बट हाँ, मैनुअल एक्शंस भी रिमूव किए जा सकते हैं। तो अगर आपकी Website के ऊपर कोई मैनुअल एक्शंस होंगे तो वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे कि आपकी Website के ऊपर ये मैनुअल एक्शन लिया गया और उसके पूरे आपको ड्रॉप डाउन यहाँ पर मिल जाएंगे कि इतने मैनुअल एक्शंस आपकी Website के ऊपर लिए गए और इस पर्टिकुलर एक्शन की वजह से जो प्रॉब्लम हुई है उसको रिजॉल्व करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स भी बताए जाएंगे कि आप अगर ये स्टेप्स करते हो तो आपकी ये प्रॉब्लम जो है वो रिजॉल्व हो जाएगी। तो ये तो बात हो गई मैनुअल एक्शंस की कि मैनुअल एक्शंस होते क्या हैं। अब जो दूसरी बात है समझने वाली वो ये है कि भाई मैनुअल एक्शंस अगर हमारी Website के ऊपर हुए तो हमें नुकसान क्या होगा। देखो, अगर आपकी Website के ऊपर मैनुअल एक्शंस होते हैं तो सबसे पहली चीज तो ये कि आपकी Website के कुछ यूआरएल्स या कुछ पेजेस आप उसको कह लो वो सर्च से गायब हो सकते हैं, मतलब वो सर्च में दिखाई नहीं देंगे। This is actually the penalty कि आपकी Website के ऊपर एक पेनल्टी आई हुई है कि अब आपकी Website के कुछ जो यूआरएल्स है, पेजेस जो है वो सर्च इंजन में नहीं दिखाई देंगे या सर्च में नहीं शो करेंगे, मतलब उनकी रैंकिंग जो है वो अब कभी नहीं होगी। ये कुछ यूआरएल्स के साथ भी हो सकता है और कभी-कभी जैसे मैंने आपको बताया कि मैनुअल एक्शंस काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं, तो कभी-कभी ये पूरी की पूरी Website के लिए भी हो सकता है कि आपकी Website जो है वो पेनलाइज हो जाए और फिर कभी गूगल के सर्च में वो अपीयर ना हो पाए। तो आपको इन मैनुअल एक्शन से बच के रहना है। अब क्या हम लोगों को तरीके अपनाने चाहिए या क्या गाइडलाइंस है मैनुअल एक्शंस के लिए, तो इसके लिए अगर हम लोग यहाँ पर जो मैनुअल एक्शन रिपोर्ट का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है गूगल कंसोल का, उसके ऊपर हम लोग आ जाते हैं।
तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो व्हाट इज मैनुअल एक्शन की एक बेसिक से डेफिनेशन भी लिखी हुई है। Google issues a manual action against a site when a human reviewer at Google has determined that pages on the site are not compliant with Google's webmaster guidelines. Fine. तो अगर हम लोग नीचे आए तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो लिस्ट ऑफ मैनुअल एक्शंस है, किस किस टाइप से जो मैनुअल एक्शंस है वो आपकी Website के ऊपर हो सकते हैं। जैसे site abused with third party spam, user generated अगर स्पैम आपकी Website के ऊपर है, ठीक है, बहुत सारे कमेंट स्पैम्स वगैरह आ रहे हैं, in that, in that particular case भी आपकी जो Website है मैनुअल एक्शंस के अंडर पेनलाइज हो सकती है। स्पैमी फ्री होस्ट होना चाहिए, स्ट्रक्चर डेटा में कोई इशू नहीं होना चाहिए, अननेचुरल लिंक्स आपकी Website को नहीं पॉइंट करना चाहिए, अननेचुरल लिंक्स आप अपनी Website से दूसरी Website को ना दें। तो ये सारे वो कॉजेज हैं, ये सारे वो रीजंस हैं जो आपकी Website के ऊपर मैनुअल एक्शंस को ट्रिगर कर सकते हैं। फाइन, बहुत सारे हैं यहाँ पर आप देख सकते हो, ये सारी लिस्ट है। आप एक बार इस चीज़ को फॉलो कर लेंगे, ठीक तरीके से समझ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है। बेसिकली आपको जो गूगल की वेबमास्टर पॉलिसीज़ हैं उन्हीं का ध्यान रखना है, जो मैं फेयर चीज़ें आपको हमेशा बताता रहता हूँ कि स्पैमिंग नहीं करनी, क्लॉकिंग नहीं करनी, आपको क्रॉलर को डिसीव करने की कोशिश नहीं करनी, आपको यूज़र को ध्यान में रख के आपको कॉन्टेंट लिखना है, आपको स्पैमी कॉन्टेंट नहीं लिखना है, आपको ये सारी जो चीज़ें हैं जो मैं आपको बताता रहता हूँ, बस वही सारी चीज़ें यहाँ पर भी लिखी हुई है। बट आप इस लिस्ट को एक बार मैं ज़रूर रिकमेंड करूँगा, गो थ्रू कर लीजिएगा, थोड़ी सी और आपको क्लैरिटी हो जाएगी। उसके बाद अगर मैं बात करता हूं यहां पर सिक्योरिटी इश्यूज की, अब सिक्योरिटी इश्यूज का क्या मतलब है? अगर मैं यहां पर क्लिक करता हूं तो सिक्योरिटी इश्यूज में भी अगर आप देखो तो अभी आपको यहां पर कोई भी इश्यूज नहीं दिखाई दे रहा है। बट सिक्योरिटी इशू का मतलब ये होता है कि जैसे आपकी Website के ऊपर कोई विजिटर आता है और गूगल को लगता है कि अगर कोई विजिटर आपकी Website के ऊपर आ रहा है और उसकी सिक्योरिटी हैम्पर हो रही है तो आपकी Website के ऊपर सिक्योरिटी इशू लग सकता है। मतलब अगर यूजर आपकी Website के ऊपर क्रेडिट कार्ड वगैरह की इंफॉर्मेशन डाल रहा है और गूगल को लग रहा है कि यार ये Website ना कुछ मैलिशियस टाइप की है, ये Website इसकी कार्ड की डिटेल्स को कुछ चुराने की कोशिश कर रही है, या कुछ भी उसको मैलिशियस एक्टिविटी लगती, या ऐसा लगता है कि आपकी Website ऑलरेडी हैक्ड है, आपकी Website के ऊपर कुछ हैक्ड कंटेंट है, आपकी Website के ऊपर कुछ हैक्ड स्क्रिप्ट है, ठीक है, तो जहां पर किसी भी Website के अंदर सिक्योरिटी से रिलेटेड लूप होल्स होंगे वहां पर वो Website सिक्योरिटीज इश्यूज को सफर करेगी। अब जो सिक्योरिटी इश्यूज हैं ये क्या होते हैं, किन चीजों का हमें ध्यान रखना है, वो आप यहां पर देख सकते हो। जैसे सिक्योरिटी इश्यूज रिपोर्ट में अगर हम लोग आए और यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे पेजेस और sites affected by a security issue can appear with a warning label in search results और an interstitial warning page in the browser when a user tries to visit them. तो आप कभी-कभी देखते होंगे कि आप कुछ वेबसाइट्स के ऊपर विजिट करने की कोशिश करते हो, जब आप उन वेबसाइट्स के ऊपर विजिट करते हैं तो देखते हैं ब्राउजर आपको कुछ नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट करता है, कुछ सिक्योरिटी नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट करता है कि भाई ये Website ठीक नहीं है, इस Website के ऊपर मत जाओ, यहाँ पर सिक्योरिटी को लेकर इश्यूज हैं, तो ऐसा कुछ प्रॉम्प्ट करता है। तो जिन भी Website के ऊपर सिक्योरिटी इश्यूज होते हैं वो इस टाइप की जो वार्निंग्स हैं वो फेस करते हैं ब्राउजर वगैरह के अंदर। फाइन।
तो अगर आप सिक्योरिटी इश्यूज की बात करें, क्या रीजंस है जिनकी वजह से सिक्योरिटी इश्यूज होते हैं, तो वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। मालवेयर कंटेंट अगर आपकी Website के अंदर मिलता है, मतलब हैक्ड मालवेयर कंटेंट, कोई कोड स्क्रिप्ट इंजेक्टेड मिलती है, कोई कंटेंट इंजेक्शन होता है, कोई यूआरएल इंजेक्शन होता है, डिसेप्टिव पेजेस हैं, ठीक है। उसके बाद डिसेप्टिव पेजेस का सीधा सा मतलब ये होता है कि आप ऐसे पेजेस, ऐसी Website बना रहे हो जो किसी दूसरे ट्रस्टेड Website की रेप्लिका होती है, जो देखने में तो बिल्कुल ट्रस्टेड वेबसाइट्स की तरीके से लगती हैं, बट वो ट्रस्टेड वेबसाइट्स होती नहीं है या, या ट्रस्टेड पेजेस होते नहीं। That is actually deceptive pages. Deceptive embedded resources, ठीक है, मिसगाइड करने वाली कोई रिसोर्सेज आपने अपनी Website के ऊपर एम्बेड कर रखा है। अगर आप इसको ओपन करोगे तो और भी बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी जो इस पर्टिकुलर रीजन से रिलेटेड है। फाइन, जैसे कुछ आप डाउनलोड करने के लिए लोगों को इनकरेज कर रहे हैं, कुछ अनवांटेड सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए लोगों को इनकरेज कर रहे हैं, अनवांटेड एक्सटेंशंस लोगों को डाउनलोड करने के लिए इनकरेज कर रहे हैं, ठीक है। तो इस टाइप की चीज़ें अगर आप करते हैं तो वो सारी चीज़ें किस में आएंगी, सिक्योरिटी इश्यूज में आएंगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें एक तरीके से सिक्योरिटी का इशू क्रिएट कर रही हैं उस विजिटर के लिए, और उसके लिए भी आपको पेनलाइज किया जा सकता है। तो आप ज़्यादातर केसेस में देखेंगे कि अगर आप कुछ गड़बड़ी नहीं कर रहे हैं, कुछ डिसीव करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, या कुछ स्पैमिंग करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, या क्रॉलर को आप डिसीव करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे केस में आपको यहाँ पर कोई इश्यूज जनरली दिखाई नहीं देंगे। आपको ज़्यादातर वेबसाइट्स आपको यहाँ पर क्लीन दिखाई देंगे, बट हमें पता होना चाहिए कि Google Search Console के अंदर इस वाले ऑप्शन का क्या मतलब है। फिर से आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग प्लीज़ जो है ना ये वाले जो दोनों डॉक्यूमेंटेशन है इनको ज़रूर आप पढ़ लीजिएगा। कोशिश करूंगा इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। गाइस चाहे तो हम लोग इसको लिंक्स रिपोर्ट्स बोल लें, चाहे तो हम लोग इसको बैकलिंक रिपोर्ट्स बोल लें, दोनों एक ही चीज़ें हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि Google Search Console के अंदर हमें ये रिपोर्ट्स कहाँ पर दिखती हैं और इन रिपोर्ट से हमें क्या इंसाइट्स मिल सकती हैं जिसके बेसिस पर हम किस टाइप के जो डिसीजंस हैं वो ले सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे मैं अपने Google Search Console के ऊपर आता हूँ, मैं अपनी किसी प्रॉपर्टी को सेलेक्ट करता हूँ, उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको ये वाला जो सेक्शन दिख रहा है, this is the link का सेक्शन, और इसके बाद आपको कुछ इस टाइप की जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर दिखती है। अब एक चीज जो मैं आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर कर देना चाहता हूं, बहुत सारे जो SEOs हैं ना वो इस रिपोर्ट को फॉलो नहीं करते, मतलब यहां से वो जो बैकलिंक की रिपोर्ट है उसकी बहुत ज्यादा एनालिसिस करते नहीं। आपको ऑप्शन जरूर Google Search Console के अंदर दिया हुआ है, बट जो SEOs हैं वो इस ऑप्शन को यूज नहीं करते हैं। अगर उन्हें अपनी Website की बैकलिंक रिपोर्ट की स्टडी करनी होती है, उसकी एनालिसिस करनी होती है, उसके बेसिस पर उन्हें कुछ डिसीजंस लेने होते हैं, तो उसके लिए जो बहुत सारे पेड टूल्स हैं, चाहे हम एचरेफ्स की बात कर लें, चाहे हम SEMrush की बात कर लें, ये जो टूल्स हैं ये आपकी Website की जो बैकलिंक प्रोफाइल है उसको बहुत डिटेल में आपको प्रोवाइड करके देते हैं। ये आपके कौन से बैकलिंक्स जो है वो ब्रोकन है, कितने नए बैकलिंक्स आपने एक्वायर किए हुए हैं, आपकी जो बैकलिंक की वेलोसिटी है वो क्या है, आप कितने backlinks on an average daily basis पर लूज कर रहे हैं। तो ऐसी बहुत सारी इंसाइट्स होती हैं जो आपको यहाँ पर नहीं मिलती, इसलिए SEOs ये प्रेफर करते हैं कि वो काफ़ी डिटेल्ड जो बैकलिंक्स की रिपोर्ट है उसकी एनालिसिस कर पाएँ।
और बहुत सारे लोग जो है ना वो कॉम्पिटिटर्स वगैरह की भी बैकलिंक्स के एनालिसिस करना चाहते हैं, जो कि आप यहाँ पर नहीं कर सकते। तो ये ऑप्शन एक्चुअली ज़रूर हमें यहाँ पर दिया हुआ है, बट बहुत सारे प्रो SEOs इसको यूज़ करते नहीं है। तो गाइस अगर मैं लिंक्स वाले सेक्शन के ऊपर आ जाता हूं तो एक बार हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि किस किस टाइप की रिपोर्ट्स या इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो जो सबसे पहली चीज आप देख सकते हो यहाँ पर एक्सटर्नल लिंक्स हैं। सीधा सा मतलब यह है कि दूसरे ऐसे कौन से वेबसाइट्स हैं, ऐसे वेब पेजेस हैं जो आपकी वेबसाइट के ऊपर पॉइंट कर रहे हैं या वहां पर आपका जो बैकलिंक है वो बना हुआ है। तो अगर मैं टॉप लिंक्ड पेजेस की बात करूं तो कौन से ऐसे हमारे पेजेस हैं जिनके सबसे ज्यादा बैकलिंक्स दूसरे वेब पेज के ऊपर बने हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सबसे पहले आपको होम पेज दिख रहा होगा और ये काफी कॉमन भी है। ज्यादातर केसेस में आप देखोगे भी कि बहुत सारे जो बैकलिंक्स होते हैं या मोस्ट ऑफ द जो बैकलिंक्स होते हैं वो हमारे होम पेज के ऊपर ही बनते हैं। फाइन। और यहाँ पर आप देख सकते हो फिर ये कॉन्टेक्ट अस का पेज है, यहाँ पर हमें एक्सटर्नल लिंक्स जो मिल रहे हैं वो कितने मिल रहे हैं, 14 एक्सटर्नल लिंक्स हमें यहाँ पर मिल रहे हैं। अब एक दो चीजें आपको यहाँ पर समझनी पड़ेगी जो मैं अभी आपको क्लियर बता देता हूं। यहाँ पर लेट से आपका जो डोमेन है, अगर मैं एग्जांपल मान के चलूं, आपका डोमेन है ए डॉट कॉम और यहां पर कुछ पेजेस हैं, जैसे A dot com slash A करके एक पेज है, एक पेज है A dot com slash B करके एक पेज है। फाइन। अब ए पेज को एक्सटर्नल लिंक्स मिले हैं यहां पर C dot com slash A से और C dot com slash B से। ये दो वेब पेजेस जो कि सेम वेबसाइट के वेब पेजेस हैं उनसे इसको एक्सटर्नल लिंक्स मिले हुए हैं। फाइन। तो यहां पर अगर इसे एक एक्सटर्नल लिंक यहां से मिला, मतलब इस पेज के ऊपर जो कंटेंट होगा उसके बीच में कहीं पर लिंक लगा होगा इसका, ठीक है। तो एक लिंक यहां से मिला और एक लिंक यहां से मिला, तो ये कितने एक्सटर्नल लिंक्स काउंट होंगे आपको पता है? ये दो एक्सटर्नल लिंक्स काउंट होंगे। बट वहीं पर अगर केवल इसी पर्टिकुलर पेज से, इसको मैं हटा देता हूं, केवल इसी पर्टिकुलर पेज से अगर दो लिंक्स मिले हुए हैं, इसको दो एक्सटर्नल लिंक्स मिले हुए हैं, कहने का मतलब ऐसा हो सकता है कि इस पेज के ऊपर ये कंटेंट है, एक यहां पर लिंक मिल जाए और एक यहां पर लिंक मिल जाए। तो अगर एक ही पेज से दो लिंक्स मिल रहे हैं हमारी वेबसाइट के किसी भी वेब पेज को, तो वहां पर उस पर्टिकुलर केस में जो एक्सटर्नल लिंक का नंबर है वो कितना काउंट होगा? केवल एक, वो दो नहीं काउंट होगा। दो कब काउंट होगा? जब एक ही डोमेन के डिफरेंट डिफरेंट पेजेस से हमें एक पर्टिकुलर पेज के ऊपर एक्सटर्नल लिंक मिल रहा है, तब दो बोलेंगे कि इसको दो एक्सटर्नल लिंक मिले। तो यहां पर जो आप रिपोर्ट देख रहे हो, अगर मैं इस रिपोर्ट की बात करूं the language council dot com के ऊपर 23 एक्सटर्नल लिंक्स हैं, तो हो सकता है इसके एक्सटर्नल लिंक्स ज्यादा बने हों, हो सकता है कि बहुत सारे पेजेस के ऊपर इस टाइप से एक्सटर्नल लिंक्स बने हो, जैसे एक पेज के ऊपर चार एक्सटर्नल लिंक्स बने जो इसी को पॉइंट कर रहे हैं, तो वहां से केवल एक ही एक्सटर्नल लिंक काउंट होगा। तो बहुत सारी रिपोर्ट को Google Search Console का लिंक वाले सेक्शन में कंबाइन कर दिया गया है। फाइन, इस टाइप से बहुत सारी डेटा को कंबाइन करके आपको दिखाया जाए, तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो अगर मैं जाता हूं, जैसे होम पेज के ऊपर जाता हूं, तो आप देख सकते हो टोटल एक्सटर्नल लिंक्स कितने हैं, 23 हैं, और टोटल साइट्स कितनी, 11। 11 साइट से हमें लिंक्स मिल रहा है। तो यहां पर अगर आप देखो तो येलो पेजेस से हमें 8 लिंक्स मिल रहे हैं। अगर मैं इसको भी ओपन करता हूं तो येलो पेजेस के किस पेज से हमें लिंक्स मिल रहे हैं, तो अगर आप ध्यान से देखोगे ना सारे पेजेस अलग हैं, जैसे स्लैश डी है बीच में, स्लैश ई एन है, स्लैश ई एस है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक ही पेज से अगर चार लिंक्स मिल रहे हैं तो ये नहीं दिखाएगा आपको कि एक ही पेज से आपको चार एक्सटर्नल लिंक मिल रहा है, फाइन, वो आपको दिखाएगा कि एक ही लिंक मिल रहा है। तो इस टाइप की कुछ चीजें हैं, बेसिक बेसिक सी चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर इंटरनल लिंक्स की रिपोर्ट है। अब इंटरनल लिंक्स का सीधा सा मतलब ये हुआ कि हमारी जो वेबसाइट के वेब पेजेस हैं उनको हमारी वेबसाइट के दूसरे पेजेस से जो लिंक्स मिल रहे हैं वो कितने लिंक्स मिल रहे हैं। ये थोड़ा सा हम लोग को इस टाइप की रिपोर्ट प्रोवाइड करता है ताकि हम समझ सकें कि हमारे इंटरनल लिंकिंग की जो स्ट्रैटेजी है वो ठीक है या नहीं है, जो हमारे मेन पेजेस होते हैं वो प्रॉपरली इंटरलिंक्ड है या नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वाले पेज की अगर हम बात करें तो इंटरनल लिंक्स इसको 11 मिले हुए हैं। उसके बाद हम यहाँ पर देखें टॉप लिंकिंग साइट्स, किस टाइप के डोमेन से, किस टाइप की वेबसाइट से हमें सबसे ज़्यादा लिंक्स मिले हुए हैं। तो यहाँ पर आपको एक्चुअली वेबसाइट कह लो या डोमेन कह लो वो आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि किन पेजेस के ऊपर हमें लिंक्स मिले हैं। तो अगर मैं इसको ओपन करता हूं तो कहां से लिंक मिले वो आपको यहां पर देखने को मिलता है। वही चीज एक तरीके से यहां पर भी शो हो रही है, देखो आप टॉप लिंकिंग साइट्स। तो यहां पर हमें डिफरेंट डिफरेंट वो वेबसाइट्स दिख रही हैं, वो डोमेन्स दिख रहे हैं जिनसे हमें लिंक्स मिले हुए हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर टॉप लिंकिंग टेक्स्ट है। टॉप लिंकिंग टेक्स्ट का सीधा सा मतलब ये होता है हमारी वेबसाइट को जो बैकलिंक मिल रहा है वो डेफिनेटली किसी ना किसी एंकर टेक्स्ट के ऊपर होगा। तो हम यहाँ पर ये चेक कर सकते हैं कि जो एंकर टेक्स्ट यहाँ पर यूज हुए हैं वो हमारी वेबसाइट के रेलेवेंट हैं या नहीं है। और यहाँ पर भी हम यही चीज़ चेक करते हैं कि हमारा जो टॉप लिंक्ड पेजेस है वो ये है और ये इन पर्टिकुलर वेबसाइट से लिंक्ड है, मतलब इन पर्टिकुलर वेबसाइट से लिंक मिला हुआ है यहाँ पर। तो हम ये चेक कर सकते हैं ये जो लिंक्स हैं जिस भी हमारे वेब पेज को पॉइंट कर रहा है वो इसके रिलेवेंट है भी या नहीं है। तो ये सारी चीजें हम लोग यहाँ की रिपोर्ट्स में चेक कर सकते हैं। बट अगेन जैसे मैंने आपको बताया बहुत सारे प्रो SEOs इस रिपोर्ट को यूज करते नहीं, वो बहुत ही ज्यादा डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलती नहीं, एक ओवरव्यू टाइप का आपको मिल जाता है एनालिसिस के पॉइंट ऑफ व्यू से। और बैकलिंक्स की जब एनालिसिस करी जाती है वहां पर जो हमारे कॉम्पिटिटर के बैकलिंक्स की एनालिसिस होती है वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो क्योंकि वो वाला पार्ट यहाँ पर हो नहीं पाता है तो फिर बहुत सारे लोग ना पेड टूल्स के अंदर जो बैकलिंक्स एनालिसिस के सब टूल्स होते हैं ना उनको ज़्यादा यूज़ करना प्रेफर करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो हम लोग ये देख लेते हैं कि Google Search Console में क्रॉल स्टैट्स रिपोर्ट्स हमें कहाँ पर दिखाई देती हैं। उसके बाद देखेंगे कि इन रिपोर्ट्स का मतलब क्या है। तो गाइस यहाँ पर जैसे हम लोग Google Search Console के ऊपर आते हैं, आप देखो यहाँ पर आपको जाना है सिंपली सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद आप यहाँ पर देखो क्रॉलिंग का सेक्शन दिख रहा है और ये वाली जो रिपोर्ट है this is actually crawl stat report. और यहाँ पर जो बाय डिफॉल्ट डेज सेलेक्टेड हैं वो लास्ट 90 डेज सेलेक्टेड है, इस चीज़ को अभी आप ध्यान रखिएगा। और इन 90 डेज में जो क्रॉल रिक्वेस्ट हुई हैं वो लगभग लगभग 1090 क्रॉल रिक्वेस्ट हुई, या हम लोग कह सकते हैं कि 1000 से थोड़ी ज़्यादा जो क्रॉल रिक्वेस्ट हैं वो ही हैं। अगर मैं इसको ओपन करूंगा तो मुझे यहाँ पर डिटेल्ड रिपोर्ट दिखाई देगी। अब सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि आखिर क्रॉल स्टार्ट रिपोर्ट का मतलब क्या है और मोटा माटी ये क्या इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करती है ये रिपोर्ट। तो गाइज हम लोग क्रॉलिंग और इंडेक्सिंग को तो समझते ही कि सबसे पहले हमारे वेब पेजेस की या हमारे जो पेजेस हैं उनकी क्रॉलिंग होती है और क्रॉलिंग होने के बाद हमारे वेब पेजेस जो हैं वो इंडेक्स होते हैं और उसके बाद गूगल के सर्च में हमारे वेब पेजेस दिखाई देते हैं। अगर इंडेक्सिंग ही ना हो तो आपको पता है कि हमारे वेब पेजेस जो हैं वो गूगल सर्च में नहीं दिखाई देंगे, वो एक तरीके से कभी गूगल को उन पेजेस के बारे में पता ही नहीं चला। बट अगर हम क्रॉलिंग से रिलेटेड स्टैट्स को समझना चाहें, स्टैट्स का मतलब होता है नंबर्स, कि कितने पेजेस की क्रॉलिंग हुई, कितनी क्रॉल रिक्वेस्ट जो है वो हमारी वेबसाइट की या डोमेन की जो है वो गूगल के क्रॉलर ने रेज करी, कितनी क्रॉलिंग रिक्वेस्ट आई, इन सारी चीज़ों को इन द फॉर्म ऑफ अगर हम नंबर्स स्टडी करना चाहते हैं तो हमें क्रॉल स्टैट रिपोर्ट की तरफ जाना पड़ता है। ये रिपोर्ट हमें ये भी समझने में हेल्प करती है कि हमारी वेबसाइट को क्रॉलर्स किस तरीके से देख रहे हैं। बहुत ही सिंपल सी बात है, जितनी ज़्यादा क्रॉलिंग रिक्वेस्ट उतनी अच्छी आपकी वेबसाइट, जितनी ज़्यादा वेबसाइट आपकी अपडेटेड रहेगी, जितनी ज़्यादा वेबसाइट आपकी ओपन टू क्रॉलिंग रहेगी, उतनी ज़्यादा क्रॉल रिक्वेस्ट जो है वो आपको आपकी वेबसाइट के ऊपर देखने को मिलेगी। अब पॉइंट यहाँ पर यह भी है कि कितनी जो क्रॉल रिक्वेस्ट हैं वो सक्सेसफुल हो रही हैं, क्योंकि अगर क्रॉलर आपकी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है और वेबसाइट के पेजेस को क्रॉल करने की कोशिश कर रहा है और मान लेते हैं कुछ पेजेस में कोई भी टेक्निकल इशू हो सकता है, कोई भी रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से वो क्रॉल नहीं कर पा रहा है, तो ये भी एक निगेटिव पॉइंट है। तो ये सारी चीज़ें अगर इन फॉर्म ऑफ नंबर्स हमें स्टडी करनी है तो हम सीधे पहुंच जाते हैं क्रॉल स्टार्ट रिपोर्ट्स के ऊपर। वही पॉइंट मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि it actually tells you about the crawling history of your website. आपकी पिछली जो क्रॉलिंग हिस्ट्री है उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आपको पता चलती है। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट गाइस, ये जो स्टार्ट की रिपोर्ट है ये छोटी वेबसाइट्स के लिए उतनी यूजफुल नहीं है। जो बड़ी वेबसाइट्स है जहां पर लाखों पेजेस होते हैं वहां पर आपको इस चीज़ के ऊपर नज़र रखनी होती है कि मेरे इतने सारे पेजेस हैं, अब इसके प्रपोर्शन में जो क्रॉलिंग रिक्वेस्ट जनरेट हो रही हैं वो कितनी जनरेट हो रही हैं, कितनी क्रॉलिंग रिक्वेस्ट फेल हो रही हैं, इन सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है। जो छोटी वेबसाइट्स होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती नहीं है, ना तो क्रॉल बजट का इशू होता है, वहाँ पर जो क्रॉल स्टैट्स हैं वो जनरली पॉजिटिव ही रहते हैं क्योंकि आपके सभी पेजेस ना ठीक तरीके से क्रॉल हो जाते हैं वहाँ पर। फाइन, तो अगर हम लोग क्रॉल स्टैट्स के ऊपर आ जाएं तो यहाँ पर आप देखो सबसे पहले जो 90 डेज का टाइम पीरियड था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर रिपोर्ट आपको देखने को मिल रही है और जो लास्ट अपडेटेड है वो एटीन्थ अप्रैल है। ठीक है, अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो आप देखो टोटल क्रॉल रिक्वेस्ट जो 90 डेज में गूगल क्रॉलर की जनरेट हुई है वो यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग लगभग 1000 क्रॉल रिक्वेस्ट यहाँ पर जनरेट हुई। फाइन, जब क्रॉल रिक्वेस्ट जनरेट होंगी तो जो पेज हमारा लोड होगा फाइन, उससे कुछ रिसोर्सेज वगैरह भी जो गूगल है वो डाउनलोड करेगा, तो इतने साइज़ की जो रिसोर्सेज हैं वो डाउनलोड हुई। जब हमारा पेज लोड होगा तो पेज लोड होने का जो एवरेज रिस्पॉन्स टाइम है वो कितना है वो यहाँ पर आपको दिख रहा है। ठीक है कि एवरेज रिस्पॉन्स टाइम हमारा कितना है। ये सारी चीज़ें अभी हम लोगों को यहाँ पर सारी चीज़ें जो है वो ठीक दिख रही हैं। अगर मैं नीचे आता हूँ यहाँ पर तो होस्ट स्टेटस आपको दिख रहा है। होस्ट स्टेटस में अगर यहाँ पर मेरा सब डोमेन वगैरह होता तो वो भी यहाँ पर हमें दिखता, बट होस्ट स्टेटस के हिसाब से क्या प्रॉब्लम आई। होस्ट स्टेटस का मतलब सीधा सा यहाँ पर आप समझो कि हमारी वेबसाइट पे क्रॉलिंग करते वक्त क्या इश्यूज आए पिछले 90 डेज में, उसकी रिपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी।
तो आप देख सकते हो यहाँ पर जैसे robots dot T X T file को फेच करने में इसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। यहाँ पर आप देख रहे हो ये टिक दिखा रहा है, ठीक है। तो अगर कुछ फेल हुआ भी है किसी कंडीशंस में तो आप यहाँ पर देख सकते हो ना, it's a acceptable fail rate. अगर फेल हुआ भी है तो वो एक्सेप्टेबल है, कोई दिक्कत की बात नहीं, तो ये वाली चीज़ ठीक है। उसके बाद डीएनएस रिजोल्यूशन में भी एक्सेप्टेबल फेल रेट है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, सब कुछ ठीक है। बट यहाँ पर आप देखो सर्वर कनेक्टिविटी, सर्वर कनेक्टिविटी जो है मतलब जब रिक्वेस्ट रेज होती है और आपकी होस्टिंग से जो रिस्पॉन्स आता है उसमें कुछ इश्यूज रहे हैं। और यहाँ पर आप देखो जो इश्यूज थे वो पास्ट में पहले काफ़ी हाई थे, बट अभी जो फेल रेट है वो एक्सेप्टेबल है। तो अगर मैं इस रिपोर्ट को ओपन करूंगा तो आप यहाँ पर देखोगे ये वाला जो आप देख रहे हो फेल रेट, ठीक है, यहाँ पर फेल्ड क्रॉल रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। बट अगर मैं यहाँ पर देखूँ जो अभी का टाइम है मार्च का और अप्रैल का जो टाइम है, उसमें अगर आप देखो तो फेल्ड क्रॉल रिक्वेस्ट जो है वो कम है। तो अगर आपकी जो क्रॉल रिक्वेस्ट, जो फेल्ड क्रॉल रिक्वेस्ट हैं, अगर वो आपकी रिक्वेस्ट इंक्रीज हो रही है फेल्ड क्रॉल रेट की, तो ये एक अच्छा सिग्नल नहीं है। मतलब क्रॉलर आपकी वेबसाइट को क्रॉल करना चाहता है और टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से या किसी भी इश्यूज़ की वजह से वो आपकी वेबसाइट को क्रॉल नहीं कर पाता है। तो धीरे धीरे क्या होगा, वो यहाँ पर जो आपके सामने टोटल क्रॉल रिक्वेस्ट दिख रही है ना, इनका नंबर्स वो धीरे धीरे कम करता जाएगा, क्योंकि उसे लगेगा कि आपकी वेबसाइट पे ना तो बहुत सारे चेंजेस होते हैं, आपकी वेबसाइट अपडेटेड नहीं रहती, आपकी वेबसाइट में टेक्निकल इश्यूज रहते हैं, तो वो धीरे धीरे आपकी जो क्रॉल रिक्वेस्ट है उसको कम करता है। वहीं पर अगर आपकी वेबसाइट अपडेटेड रहती है, उसमें टेक्निकल इशूज़ नहीं आते हैं, तो ये धीरे धीरे आपकी जो क्रॉल रिक्वेस्ट है इनके नंबर्स जो हैं वो बढ़ते जाएंगे। मतलब आपकी वेबसाइट जितना बेहतर रिस्पॉन्स देगी उतने बेहतर आपको यहाँ पर नंबर्स देखने को मिलेंगे। And higher the crawl request which means that कि आपकी वेबसाइट बेहतर है in terms of Google. Fine, अगर मैं यहाँ नीचे आ जाऊं तो बाय रिस्पॉन्स आप यहाँ देख सकते हो कि क्रॉल रिक्वेस्ट का जो ब्रेकडाउन है वो बाय रिस्पॉन्स आपको यहाँ पर दिख रहा है। ओके 200 का मतलब कि उन पेजेस की क्रॉल रिक्वेस्ट जिन जिन्होंने 200 मतलब ओके का जो रिस्पॉन्स है वो दिया। तो आप देखो 57% ऑफ द पेजेस थे जिनका जो रिस्पॉन्स है वो ओके आया, मतलब 200 स्टेटस कोड था। वहीं पर नॉट मॉडिफाइड, मूव परमानेंटली। अब देखो यहाँ पर ये वाली जो क्रॉल रिक्वेस्ट थी ये वेस्ट गई, क्योंकि आप नहीं चाहोगे कि 301 पेजेस के ऊपर जो है ना वो क्रॉलिंग हो या नॉट फाउंड वाले पेजेस के ऊपर जो क्रॉलिंग हो, तो बेसिकली आप क्रॉलर की जो रिसोर्सेज हैं उनको वेस्ट कर रहे हो। तो ये नंबर जितने कम होंगे, जो नॉन इंपॉर्टेंट पेजेस हैं जो 200 का रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हैं, उनके ऊपर जितनी भी क्रॉलिंग कम होगी उतना बेहतर है, उतने बेहतर तरीके से आपका जो क्रॉल बजट है वो ऑप्टिमाइज होता है और उतना बेहतर टेक्निकली गूगल की नज़र में आपकी वेबसाइट रहती है। उसी तरीके से बाय फाइल टाइप आपको यहाँ पर पता चल रहा है, crawl request by file type. तो H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट आपको सबसे ज़्यादा ही देखने को मिलेंगी। उसके बाद बाय पर्पस, पर्पस में अगर आप देखो तो पहला यहाँ पर refresh and then the second is discovery. देखो रिफ्रेश का मतलब होता है कि क्रॉल रिक्वेस्ट उन पेजेस के ऊपर आई जो पेजेस ऑलरेडी एग्जिस्ट करते थे। That is actually refresh crawl request, fine. जैसे मेरी Website के ऊपर एक पेज ऑलरेडी है, फाइन, और वो पहले से इंडेक्स हो चुका है, वो पहले से गूगल उसको क्रॉल कर चुका है, बट वो जब क्रॉलर जो है ना हमारी Website के ऊपर दोबारा आएगा तो फिर से उसको क्रॉल करेगा, तो that will come into refresh. तो अगर आप देखो तो हमारे जितने भी पेजेस के ऊपर क्रॉल रिक्वेस्ट जनरेट हुई है वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पेजेस ही थे, नए जो पेजेस थे वो बहुत कम थे। डिस्कवरी का मतलब नए पेजेस, ठीक है। और कौन से गूगल बॉट के थ्रू जो रिक्वेस्ट है, क्रॉलिंग की रिक्वेस्ट वो जनरेट हुई, वो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो बेसिकली आपकी क्रॉलिंग से रिलेटेड जो नंबर्स होते हैं कि क्रॉल रिक्वेस्ट वगैरह कितनी जनरेट हुई, वो धीरे-धीरे क्रॉल रिक्वेस्ट बढ़ रही हैं या घट रही हैं, ये सारे इंडिकेशंस आपको यहाँ से मिल जाते हैं। अगर घट रही है crawl request which is not a good signal, अगर बढ़ रही है crawl request which is a good signal. But जैसे मैंने आपको बताया कि ये इनसाइट्स अगर बहुत बड़ी Website है तब तो उसके लिए ज़रूरी है, अगर बहुत बड़ी Website नहीं है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से उतनी ज़रूरी इनसाइट्स ये है नहीं। अगर आप इसको इग्नोर कर दोगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बट नई चीज़ सीखने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.